हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। एक बार देख लेते हैं भाई चैट क्या चल रही है। जरूर जरूर भाई, पंकज सर आएंगे ऑर्गेनिक chemistry के लिए, ठीक है। ओके ओके, और बताइए क्या हाल चाल है सबको? भैया गुड मॉर्निंग। सारे लोग पहुंच गए हैं क्या यहाँ पे? बोलो भाई। हाँ भाई हाँ, पंकज सर आएंगे ऑर्गेनिक chemistry के लिए, don't worry, है ना। ओके ओके ओके, और कोई सवाल आपका? फिर आगे हम शुरू करें। Good morning good morning good morning good morning सभी को भाई। सुबह सुबह उठ गए क्या सब लोग? ठंडी थोड़ी सी बढ़ गई है, है ना? कोई बात नहीं, एनटीए ने वैसे ही दिमाग में थोड़ी सी गर्मी दे रखी है तो चलता है, ठीक है। शेड्यूल आपको हर दिन एक, एक दिन पहले तो मिल जाता है ना, पता चल जाता है कौन सी क्लास होने वाली है, है ना। पता ही है यार, दो क्लास होती है आपकी, एक सुबह होगी एक शाम को होगी। ओके, तो भैया निश्चिंत रहिए, ऑर्गेनिक chemistry के लिए पंकज सर आ रहे हैं, निश्चिंत रहो भाई, ठीक है। ओके, और कोई सवाल हो तो बताओ। हेलो हेलो हेलो, ओके चलो भैया शुरू करते हैं। आज हम शुरुआत करेंगे periodic table हमारा चैप्टर होगा, बेसिक चैप्टर है, छोटा चैप्टर है, बट क्वेश्चन आता है, ठीक है। आज हम इसको इस तरीके से पढ़ेंगे कि आज के बाद अब हमें दोहराने की जरूरत ना पड़े। इसी लाइव क्लास में हम इसको सीख लेंगे इस तरीके से कि फिर शायद ही दोहराने की इसको जरूरत पड़े। आप क्या करेंगे लास्ट में मैं बताऊंगा कि किस तरीके से इसको रिवाइज करना है आफ्टर क्लास, ठीक है। आपको जितना पढ़ाया जा रहा है सिर्फ उतना पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, इससे ज्यादा कुछ और पढ़ने की जरूरत periodic table में नहीं पड़ेगी। और एक बात मैं दावे के साथ कह सकता हूं, आज मैंने अपने एग्जाम्पल्स भी इसी तरीके से सेट किए हुए हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ट्रेंड रहे हैं, और आगे इन फ्यूचर भी वो आपको चीजें दिखाई दे सकती हैं आपके पेपर में, ठीक है। तो चिंता की कोई बात नहीं है। periodic table चैप्टर को आज अगले कुछ घंटों के अंदर ही हम सीखेंगे और इसके बाद शायद ही आपको दोबारा और ज्यादा पढ़ने की जरूरत होगी। वन शायद आपको एक से दो बार में ही हो जाएगा ना, एक बार रिवीजन कर लीजिएगा। और मेन मेन पॉइंट देखो भाई, मेन पॉइंट बताता हूं आपको। ये जो आपका लाइव क्लास चल रहा है ना, इसमें से देखो भाई, पढ़ तो आपने लिया था, इसमें से आपको जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो थोड़े थोड़े नोट करते हुए चलने हैं। जो आपको थोड़ा सा नया दिखे वो तुरंत नोट करते हुए चलना है। अब सब कुछ नया तो हो नहीं सकता क्योंकि आपने पढ़ा तो हुआ ही है इतना, ठीक है जी। तो बेसिक चैप्टर है, शुरुआती चैप्टर है, तो आपने पढ़ा ही होगा, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
ओके, नोट्स बनाने की कोई खास जरूरत नहीं, पूरा नोट्स नहीं बनाना है, ये चीज तो आपको मिलती ही है, ठीक है। लास्ट में मैं बताऊंगा कि इसको किस तरीके से रिवाइज करना है, और आपको बस एक पॉइंट जो कि नया पॉइंट दिखेगा वो नोट डाउन करना है, या आपको कुछ लग रहा है कि आपके सामने नोट्स है, कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं तो निश्चित रूप से ऐड करिए उसमें, ठीक है। बैठ करके एक एक पॉइंट लिखने का टाइम नहीं है अभी। अगले जो भी हम घंटे पढ़ने वाले हैं, दो तीन घंटे, उसमें हम पूरा periodic table ढंग से कायदे से सीखने वाले हैं। कौन कौन से टॉपिक कवर होंगे भैया? जेनेसिस ऑफ periodic table, इस पे थोड़ी सी ही चर्चा होगी लेकिन थोड़ा कर दिया जाएगा। इसके बाद इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के बारे में बताएंगे, फिर atomic size, ionization energy, electron affinity and electronegativity. Majority चीज तो यहीं से आती है, और यहीं पर मैं आपको इनर्ट पेयर इफेक्ट के बारे में भी समझाऊंगा और क्लास में ही याद कराने की पूरी कोशिश करूंगा कि ताकि बाद में याद करने की कोई झंझट आपके नाम पे ना आए, ठीक है। इसके बाद नेचर ऑफ ऑक्साइड्स, ये तो विद इन सेकंड आप कर ले जाएंगे, और ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं और इन फ्यूचर आते रहेंगे, तो निश्चिंत रहिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं। हमें पढ़ना क्या है भैया? periodic table किस तरीके से, मतलब उसकी हिस्ट्री क्या थी उसके बारे में पढ़ना है। बहुत ज्यादा इस पे डिस्कशन नहीं करेंगे, आप कमेंट के अंदर थोड़ा थोड़ा आप बताते चलेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए पहला क्या था, शुरुआती डोबेराइनर ट्रायड था, है ना, तीन एलिमेंट्स का पेयर बना करके इन्होंने क्या किया था भैया, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन करने की एक कोशिश की थी, और शुरुआती ये कोशिश भी बहुत बड़ी बात है। इसके बाद न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव है, ठीक है। इसके बाद आया मेंडलीव पीरियोडिक लॉ, और इसके बाद आया अपना प्यारा periodic table जो कि आज कल आपके चलन में है और आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बस आपके सामने मैं ये थोड़ी देर के लिए प्रस्तुत कर रहा हूं ताकि एक बार आपकी निगाह से ये चीज गुजर जाए, ठीक है। देख लीजिए भैया, इस ट्रायड के अंदर क्या देखने को मिलता है, इन्होंने कैसे अरेंज किया था, सिमिलर प्रॉपर्टीज को क्या किया था, एक ग्रुप में रखा था। कितने लोगों का ग्रुप था भैया, तीन लोगों का ग्रुप था, और उसका आधार क्या था, एटॉमिक मास, ठीक है। तो उन्होंने प्रॉपर्टीज को एटॉमिक मास के साथ क्या किया, अरेंज किया है, ठीक है। आगे लिखा है कि जो मिडल एलिमेंट्स है वो nearly the same the average atomic masses of the first and third element. आपके सामने लाके रख देता हूं, ये रहे भैया, पहला एग्जांपल देख लीजिए, लिथियम, सोडियम और यहाँ पे पोटेशियम लिख रखा है। इनके जो एटॉमिक वेट है, एटॉमिक मास है, इन दोनों को जोड़ करके आप आधा करोगे तो सोडियम का आपको मिल जाएगा। और ये कहना चाह रहे हैं कि ऐसे लोग जो मिल रहे हैं उनका क्या है, बिहेवियर सिमिलर है, ठीक है जी। ओके, अगला आ जाते हैं। अगला क्या है, न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव। सर ये तो कहानी कुछ सुनी सुनी सी लग रही है, वो म्यूजिकल नोड वाली कहानी कुछ थी। आठ लोगों को एक साथ हमने पेयर, आठ लोगों को एक साथ हमने अरेंज किया था, तो जो नौवां एलिमेंट है वो पहले वाले के साथ रिश्तेदारी में आ जाता था, उनके साथ सिमिलर प्रॉपर्टीज में हमें दिखाई देता था, ठीक है जी। यहां पे देख लीजिएगा, जैसे फ्लोरीन से चलते हुए आप कहां पे आ रहे हैं, सॉरी हाइड्रोजन से चलते हुए जा रहे हैं। इसके बाद आपने देखिए फ्लोरीन को साथ रखा है, फिर क्लोरीन को साथ रखा है। आप क्या बताना चाह रहे हो कि भैया जी जब नाइन्थ एलिमेंट यहां पे लौट के आएगा तो वहां पे सिमिलर प्रॉपर्टीज आ जाएंगे। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? आवाज में कोई दिक्कत तो नहीं है ना भाई किसी को? आवाज सुनाई पड़ रही है मेरी सबको?
ओके ओके ओके, आगे आ जाते हैं भाई। अगली चीज क्या है, मेंडलीफ periodic table. इन्होंने भी यही माना था कि एटॉमिक वेट, देख लीजिए एक बार पढ़ लीजिए, the properties of the elements are periodic function of their atomic weights, ठीक है। यहां तक की कहानी एटॉमिक वेट की है और ऐसा कुछ दिखता था मेंडलीफ बाबा का periodic table, ठीक है, जहां पे ये जीरो नंबर दे रखा किसके लिए, इस वाले ग्रुप के लिए, इनर्ट गैस के लिए, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए फर्स्ट दिया हुआ है, यहाँ पे एट के अंदर आयरन, कोबाल्ट और निकल दिया हुआ है। इतनी कहानी याद रखो, इसको मॉडर्न periodic table में ले चल के ढंग से लगाते हैं, वहीं पे अच्छे तरीके से इसको सीखते हैं, ठीक है। यहां तक की कहानी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन असली कहानी यहां शुरू होती है मॉडर्न periodic table में। मॉडर्न periodic table की संरचना तब सामने सही तरीके से आई, मतलब इसका ना एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन दिया था मोजले बाबा ने। मोजले बाबा ने क्या किया कि एलिमेंट्स का एक्सरे स्पेक्ट्रा लिया, जो फ्रीक्वेंसी थी उसके और एटॉम जो आपने एलिमेंट लिया था जिसका आपने स्पेक्ट्रा लिया, उसका उन्होंने क्या किया, एटॉमिक नंबर के साथ ग्राफ बनाया। जब उन्होंने ग्राफ बनाया तो उन्होंने ये देखा कि एटॉमिक नंबर और जो फ्रीक्वेंसी निकल रही है, यहां पे उन्होंने क्या रखा, अंडर रूट न्यू रखा, यहां पे फ्रीक्वेंसी रखा हुआ है, इतनी बात ठीक है। इनके बीच में जब उन्होंने ग्राफ बनाया तो उन्होंने देखा यार एक सीधी लाइन मिल रही है, एक स्ट्रेट लाइन मिल रही है, और स्ट्रेट लाइन मिलना क्या बताता है भाई ग्राफ में, वो ये बताता है कि देखो यार उस एलिमेंट का एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी निकल रही है, इसका मतलब क्या है, उस एलिमेंट के बिहेवियर को बताने के लिए वो फ्रीक्वेंसी जिम्मेदार है इस समय, ठीक है। और वो जो फ्रीक्वेंसी है वो एटॉमिक नंबर के कहीं ना कहीं प्रोपोर्शनल आ रही है। इतनी बात समझ में आ रही है? अच्छा, प्रोपोर्शनल आ रही है तो यहां से उन्होंने ये बताने की कोशिश करी कि भैया जो आपका एलिमेंट है अगर आप उसके बिहेवियर को समझना, पढ़ना, लिखना चाहते हो तो भैया कहां पे ध्यान दो, एटॉमिक नंबर पे ध्यान दो। फिर वही बात उन्होंने बताया कि एटॉमिक वेट को उन्होंने थोड़ा सा ये समझाने की कोशिश करी कि क्यों वो पीरियोडिक फंक्शन नहीं बन पाया। देख लीजिएगा यहां पर आप क्या बोलेंगे, यहां पर उन्होंने एटॉमिक वेट्स लिए, जब उन्होंने एलिमेंट्स के साथ किए तो ये कुछ टेढ़ी मेढ़ी लाइंस बनी यहां पे, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई है। तो सही बात क्या निकल के आई बाहर, देख लीजिएगा, लिखा है कि a plot under root nu against atomic number gave a straight line, not the plot under root nu and the atomic mass. तो यहाँ पे समझ, समझाने की उन्होंने कोशिश करी है कि जो एलिमेंट्स हैं उनका जो बिहेवियर है वो एटॉमिक वेट के प्रोपोर्शनल नहीं है बल्कि एटॉमिक नंबर के प्रोपोर्शनल है। अब चलते हैं भैया मेन पॉइंट पे, जो कि हमारा प्यारा periodic table. प्यारे periodic table की तरफ चलें उससे पहले मैं आपसे एक चीज पूछता हूं, आफबाउ रूल पढ़ा हुआ है क्या आपने? आप सभी ने आफबाउ रूल पढ़ा हुआ है क्या? शायद पढ़ा होगा, है ना। आफबाउ रूल में हम क्या पढ़ते हैं कि पहले इलेक्ट्रॉन वन एस में जाता है, फिर किस में जाता है भैया, टू एस में, इसके बाद कहां जाता है, टू पी में। आप फिर क्या पढ़ते हो भैया, थ्री एस पढ़ते हो, फिर क्या पढ़ते हो, थ्री पी में जाता है।
फिर जाता है फोर एस में। फोर एस के बाद क्या फोर पी में जाता है? नहीं सर, बीच में कौन आता है? थ्री डी सीरीज आती है। बीच में कौन आता है? थ्री डी आता है। इसके बाद फोर पी के बाद क्यों पढ़ा रहा हूं आपको समझ में आगे आ जाएगा, अभी बस ध्यान से सुनेंगे। फाइव एस है, फाइव एस के बाद आप यहां पे लिखेंगे फाइव पी, ठीक, और यहां पे थ्री डी था तो यही अगला हो जाएगा फोर डी। क्या हो जाता है अगला? फोर डी। अगला क्या होगा? सिक्स एस, इसके बाद होगा सिक्स पी, लेकिन बीच में कौन आएगा भैया? Five D and four F. लेकिन इलेक्ट्रॉन पहले किस में जाएगा? फोर एफ में, फिर फाइव डी में आएगा। यही पढ़ा हुआ है ना हमने, यस सर। अगला देख लीजिए सेवन एस और सेवन पी, अब इसके बाद बीच में कौन आएगा? आप लिखेंगे फाइव एफ और इसके बाद आएगा सिक्स डी। आप एक चीज जानते हैं, जब एन की वैल्यू जो आपका वैलेंस सेल है उसकी वैल्यू मान लीजिए सेवन है, तो वहां पे आप लिखेंगे सेवन एस सेवन पी, लेकिन जब आप डी लिखेंगे तो एन माइनस वन करके लिखेंगे तो यहाँ पे six D, N minus two करके लिखेंगे तो सेवन माइनस टू यहाँ पे आप क्या लिखेंगे? फाइव लिखेंगे। बस इतने की जरूरत है। और ये चीज आई कहाँ से थी? एटॉमिक स्ट्रक्चर पढ़ते वक्त आप बाउ रूल से आई थी। और इसी चीज को आप अभी periodic table में लगते हुए देखेंगे। ये क्या हमारा एस ब्लॉक ऐसा होता है, पी ब्लॉक हमारा ऐसा होता है, डी ब्लॉक हमारा ऐसा होता है और हमारा एफ ब्लॉक ऐसा होता है। इतनी बात ठीक है? हाँ, एस के अंदर आप, आप बताइए कि यहाँ पे दो बॉक्सेस ही क्यों बने हुए हैं, तो आप कहेंगे कि इनके अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जो रखे जा सकते हैं वो दो होते हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पर दो बॉक्सेस बनाए गए हैं। और पी के अंदर आप क्या बोलेंगे? छह रखे गए, तो ये यहाँ पे पी सिक्स हो जाएगा, है ना। आप क्या बताएंगे भैया, जो डी आपका डी सबसेल होता है वहां पे टोटल इलेक्ट्रॉन्स अगर बोला जाए जो कि रह सकते हैं वो दस होते हैं, इसलिए आपको यहाँ पे टेन बॉक्सेस देखने को मिलते हैं। इसी तरीके से आप एफ की बात करें तो एफ फोर्टीन होता है। एफ क्या होता है? फोर्टीन होता है। इतनी बात ठीक है क्या? इतनी बात ठीक। अच्छा, साइज में थोड़ा बड़ा लिखें, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। अब यहां पे देखें भैया, यहां पे है वन एस, यहां पे इस तरीके से देखना, यहां पे वन एस वन, यहीं पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी सीख लो। ये क्या है? वन एस वन, तो ये क्या हो जाता है? वन एस टू। अगला इसके बाद क्या आ जाएगा? Two S one, two S two. यहां पे क्या आएगा? टू पी वन, यहां पे क्या आएगा? Two P one, two P two, इसके बाद two P three, two P four, two P five, two P six. इसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अगर जनरल करने की बात की जाए तो यहां पर लास्ट में एन पी वन आएगा, यहां पे क्या आएगा? एन पी टू आएगा, यहां पे क्या आएगा भैया? एन पी थ्री आएगा, यहां पे क्या आएगा? एन पी फोर आएगा, इस वाले में एन पी फाइव आएगा और यहां पर एन पी सिक्स आएगा। क्या आएगा यहां पे? एन पी सिक्स आएगा। इसमें कोई समस्या तो है नहीं, है ना? ओके। अच्छा एक बात बताओ, यहां पे क्या हो जाएगा? ये टू पी हो गया, यहां पे, वहां टू पी, यहां टू एस, इसके बाद ये क्या होगा? थ्री एस, थ्री एस के बाद नीचे वाला ये सब क्या होगा? थ्री पी। और ये थ्री क्या है भैया? आप कहेंगे ये पीरियड नंबर है। पहले पीरियड में कौन कौन से लोग आ रहे हैं? यहां पर एक ब्लॉक ये आ रहा है, एक ब्लॉक वो आ रहा है। यहां पे कितने आ रहे हैं? दो वाले में आठ आ रहे हैं, दो ये आ रहे हैं, छह वो आ रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से थर्ड वाले में भी आएंगे। लेकिन मैं पूछूं फोर्थ पीरियड में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, तो आप क्या बताएंगे बताइए? दो यहां पे है, दस यहां पे है, छह यहां पे है, तो टोटल अट्ठारह होंगे। क्यों बता रहा हूं वो भी आगे समझ में आएगा, ठीक है। यहां से हो जाएगा अट्ठारह हो जाएगा। अच्छा जी, और देखिएगा भैया ध्यान से, ये वाला जो है ना, ये किसका इलाका है, फोर एस का, ये फोर एस है। और यहां पे कौन है भैया, ये फोर एस है और ये पूरा क्या है, फोर पी है, फोर पी है, ठीक है। तो फोर एस और फोर पी में कौन, बीच में कौन आता है भैया, आप कहेंगे थ्री डी आता है। तो यहां पे जो बीच वाली सीरीज है उसका नाम रखा गया थ्री डी सीरीज। बीच वाले का नाम क्या है, थ्री डी सीरीज, ये वाला थ्री डी सीरीज। इसके बाद नीचे वाला आएगा फोर डी सीरीज, इसके बाद नीचे वाला आएगा फाइव डी सीरीज, इसके नीचे आएगा सिक्स डी सीरीज। तो यहां पे जो दस लोग रखे गए वो सिक्स डी सीरीज के हैं, ऊपर वाले जो रखे गए वो थ्री डी सीरीज के हैं। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। अब यहां पर देखिए, यहां पे आपको क्या बताया गया था कि जो एफ होता है वो पहली बार फोर एफ, मतलब फोर एफ के नाम पे आता है, ठीक है जी। तो ये पहला जो सीरीज होगा, ये फर्स्ट जो सीरीज ऊपर की तरफ है, ये वाले फोर एफ सीरीज बोले जाएंगे, इसके नीचे वाला फाइव एफ सीरीज बोला जाएगा। फोर एफ सीरीज को लैंथेनाइड सीरीज कहते हैं, जबकि फाइव एफ सीरीज को एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। यहां पर क्या है, नीचे वाला क्या होगा एक्टिनाइड सीरीज, और ऊपर वाला क्या होगा लैंथेनाइड सीरीज। किसी को समस्या तो नहीं है। बस बेसिक चीजें यहां पे बता रहा हूं, periodic table पे आपको लेके चलूंगा। अभी आपको बस periodic table के अंदर क्या-क्या नाम हो सकते हैं वो थोड़ा सा हम यहाँ पे सीख लेते हैं, ठीक है, ओके। अब एक चीज सिखाने चल रहा हूं, वो है लैंथेनम एंड, ये शायद आपने सुना भी होगा। यहाँ पे देखिए जो फाइव डी सीरीज है वहां पे एल ए, इसके बाद यहाँ डायरेक्ट लिखा रहता है H F, L A H F, यहाँ पर होता है ए सी, और अगला क्या होता है भैया आर एफ। यहाँ पे सारे लोग ध्यान देंगे भाई, गलती आप यहीं पे करते हो, गलती आप यहीं पे करते हो, आपसे गलती यहीं पे हो जाती है। ध्यान देना भैया, एल ए और इसके बाद क्या है अगला एच एफ, और यहां पर होगा एक ए सी, और यहां पर होगा अगला आर एफ, ठीक। देख लीजिए याद कैसे करेंगे, आप कहेंगे देखो भैया हमारा जो एफ ब्लॉक है ना वो कहां पे आता है, जहां पे एफ और एफ है वहां के बीच में आएगा। तो एल ए और एच एफ के बीच में फोर एफ सीरीज आती है, ए सी और आर एफ के बीच में कौन आता है, फाइव एफ सीरीज आती है। तो जो आप यहां नीचे देख रहे हो ना, जिसको धक्के मार के भगाया गया है अपने periodic table से बाहर, वो जो फोर एफ सीरीज है वो कहां रहती है, एल ए और एच एफ के बीच में रहती है। और हमारा जो ये नीचे है ना फाइव एफ सीरीज, बताओ भाई जो यहां पे नीचे है फाइव एफ सीरीज वो कहां रहती है, ए सी और आर एफ के बीच में रहती है। एल ए क्या है, लैंथेनम, ये क्या है हाफनियम, इसका नाम क्या है एक्टिनियम, ठीक है जी। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है सर, समझ में भी आ रहा है। अब देखो इसको लैंथेनाइड क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके लीडर का नाम लैंथेनम है, इसके लीडर का नाम क्या है, लैंथेनम है। और जो ये पूरी फोर एफ सीरीज है वो लैंथेनम का ऐसे समझो कि पीछे रहती है, लैंथेनम आगे है, उनका लीडर है, उसके बाद ये पूरी फोर एफ सीरीज इसी लैंथेनम के पीछे रहती है। इसी में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? बोलो भाई।
ओके, मैथ्स का नोट्स अगर रॉन्ग अपलोड हुआ सही हो जाएगा, वो करवा देंगे हम, ठीक है। आगे अभी आप ये देख लीजिए जो समझना है अभी आपको। आप क्या बोलेंगे, एसी और आरएफ के बीच में क्या है, फोर एफ सीरीज है, सॉरी फाइव एफ सीरीज है। और इस फाइव एफ सीरीज को एक्टिनाइड क्यों बोला जाता है, क्योंकि इसके लीडर का नाम एक्टिनियम है। फिलहाल इतना ही जानना था यहां वाले periodic table से। देखिए यहां पर जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा गया। अगर मैं यहां के लिए जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो ये जो नीचे की तरफ आपको पहला ग्रुप दिख रहा है इसको क्या बोलते हैं, ग्रुप बोलते हैं। इसके लिए आप लिखते हो एन एस वन और इस दूसरे वाले के लिए क्या लिखते हो, एन एस टू। ये एन एस वन, ये एन एस टू, आगे लास्ट में ये दिखेगा आपको N P one, N P two से लेकर के एन पी सिक्स तक। कोई दिक्कत नहीं है? नहीं है सर। अब आगे आ जाते हैं भैया अपने periodic table पे, जिसको आपने देख रखा है आज तक। यह आपका फर्स्ट ग्रुप, इसको क्या बोलते हैं, फर्स्ट ग्रुप, सेकंड ग्रुप। इसके बाद देख लीजिए यहां पर पी ब्लॉक के अंदर आएंगे तो ये क्या हो जाता है, ग्रुप नंबर थर्टीन। आप सभी लोग बताओ इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं भाई, ग्रुप नंबर, ये वाला क्या है, ग्रुप नंबर थर्टीन, ये फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन और एटीन। एटीन को ही ग्रुप नंबर जीरो कहा गया था, कहां पर, मेंडलीव periodic table के अंदर, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है किसी को? नहीं सर, यही हमारा पी ब्लॉक है, याद भी होगा आपको। अब देखिए हमारा जो डी ब्लॉक होता है वो कहां होता है, कैल्शियम से लेकर के गैलियम के बीच में शुरू होता है पहली बार, जब हमारा पीरियड नंबर फोर होता है। पीरियड क्या होता है सर, पीरियड क्या होता है भाई, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल जो दिख रहे हैं जहां पे हाइड्रोजन और हीलियम एक पीरियड के अंदर हैं, लिथियम से लेकर के नियॉन तक के जितने भी एलिमेंट्स हैं इनको आप बोलते हो पीरियड नंबर टू के अंदर हैं। उसके नीचे पीरियड नंबर थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, तो सेवन पीरियड्स मौजूद होते हैं आपके periodic table के अंदर। अब यहां पे देखना, कैल्शियम से लेकर गैलियम के बीच में इसका नाम क्या बताया था अभी थोड़ी देर पहले मैंने, इसको मैंने बताया था कि ये थ्री डी सीरीज है। इसका नाम क्या है, थ्री डी सीरीज। इसके नीचे क्या है भैया, एक बार इसको फिल कर लेते हैं, एक बार इसको फिल कर लेते हैं। अब यहां पे देखना भाई, यहां पे यट्रियम से लेके कैडमियम तक ये सारे के सारे लोग किसके एलिमेंट्स बोले जाएंगे, ये बोले जाएंगे फोर डी सीरीज के एलिमेंट्स। इसके बाद लैंथनम से लेकर के एच जी तक के सारे एलिमेंट्स कहां के बोले जाएंगे बोलो, यहां तक कहां निपटा था थ्री डी, फोर डी, तो ये क्या हो जाएगा फाइव डी, और इसके बाद आएगा भैया सिक्स डी, ठीक है। तो यहां पे चीजें आपको याद होंगी, अब याद कराने का टाइम तो नहीं है आपको, आप याद निश्चित रूप से हो गया होगा अब तक, ठीक है। यहां पे देखिए हमने क्या बताया था, एल ए और एच एफ के बीच में कौन रहता है, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक रहता है। यहां पर नोट डाउन कर लेते हैं, मैंने क्या बताया था, एल ए और एच एफ के बीच में कौन रहता है भैया, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक लोग रहते हैं। ये देख लो भाई, सीरियम से लेकर ल्यूटेशियम तक, यही तो मैंने समझाया था कि एल ए और एच एफ के बीच में कौन रहता है भाई, या आप कहते हैं फोर एफ सीरीज रहता है। ये क्या है, फोर एफ सीरीज रहता है। इसी तरीके से जो अगला नीचे देख रहे हो, थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक, कहां तक, थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक आप क्या बोलोगे कि यहां पे एसी और आरएफ। अभी फिलहाल ये चीजें याद करनी क्योंकि आप गलती यहां कर देते हो, बस मैं याद कराने की कोशिश कर रहा हूं, समझने वाली चीज आगे अभी मिलेगी, ठीक है। अभी आप देख लीजिए यहां पे क्या हो जाएगा, थोरियम से लेकर के थोरियम से लेकर के कहां हो जाएगा? लॉरेंसियम तक। अभी फिलहाल इतनी बात याद हुई कि नहीं, एक छोटी सी बात याद कराने की कोशिश कर रहा हूं क्योंकि अक्सर इन पे पूछा जा रहा है और आपसे यही गलती हो जाती है, तो गलती ना हो इसलिए मैं इस चीज को चाहता हूं याद कर लें आप, ठीक है। शायद आपको याद हो गया होगा। अब आते हैं भैया अगले पॉइंट पे। अगला पॉइंट क्या है कि ग्रुप्स एंड पीरियड, आपको पता चल चुका होगा इसका नाम क्या है भैया, ग्रुप नंबर 1, ग्रुप नंबर 2, इसका नाम ग्रुप नंबर 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, यहां पे हो जाएगा 12। इसके बाद इसका नाम क्या है 13, 14, 15, 16, 17, 18, और जो ग्रुप 18 है उसका नाम क्या है, जीरो ग्रुप भी है, जिसको इनर्ट गैस का ग्रुप बोलते हैं। ग्रुप पता चल गया है, आपके पास 7 पीरियड है, ये भी बात पता चल गई है। तो बेसिक बातें हमने periodic table की सीखी हैं। अगली चीज देखते हैं एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर को किसका याद रखना होता है, हीलियम का, जो आपकी हीलियम की फैमिली है, मतलब कि जो आपको इनर्ट गैस की फैमिली है उसका आपको एटॉमिक नंबर याद होना बहुत जरूरी है। लो साउंड आ रहा है, देखता हूं, बता देता हूं, एक मिनट। ओके, तो एटॉमिक नंबर सब लोग बोलेंगे एक बार, एक बार बताने की कोशिश करो, सारे लोग ये बताने की कोशिश करो। कुछ कह रहे हैं कि सर ठीक आ रही है आवाज, ओके ओके क्लियर है, ओके ओके। चलिए यहां पे बताइए, सब लोग बताएंगे कि एक तरफ से पूरे जीरो ग्रुप का एटॉमिक नंबर बताएंगे। बताइए हीलियम का कितना होता है भैया, 2 होता है। अगले वाले में कितना जोड़ते थे सर, 8 जोड़ते थे। 8 क्यों जोड़ते थे देख लो भैया, 2 से लेके जब आप 10वें नंबर पे जाते हैं तो बीच में कितने लोग मिल रहे हैं, सॉरी ये 10 कब आएगा, यहां से जब आप 8 एलिमेंट पार करके आएंगे तभी आपको 10वां एलिमेंट यहां पे मिल रहा है जो कि है नियॉन। इस नियॉन के बाद आर्गन, यहां पे कितना जोड़ेंगे फिर से 8, तो 8 8 जोड़ना है। अगला कितना जोड़ते हैं भैया, 18 जोड़ते हैं। 18 क्यों जोड़ा गया, क्योंकि बीच में पहली बार डी सीरीज आ गई तो उसकी वजह से 10 एलिमेंट बढ़ जाएंगे। अगला क्या होगा, फिर से इसमें 18 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 54, और अगला इसमें जोड़ते वक्त आप कितना जोड़ेंगे बोलो, 32 जोड़ेंगे ना। देखो भैया 8 8, फिर क्या होगा 18 18, फिर 32 32, ठीक है जी। तो यहां पर कितना हो जाएगा, अगर आप 32 जोड़ेंगे तो 86 हो जाएगा, और अगला होगा 118। ये आपको क्यों याद करा रहा हूं, आगे आपको समझ में आएगा कि इससे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो रहे हैं, सिर्फ इन्हीं चीजों को याद करके। कैसी बात कर रहे हैं सर आप, देखिएगा निश्चित रूप से। आप अभी फिलहाल ये याद कर लीजिए, सर ये मुझे पहले से याद है, बहुत अच्छी बात है, मुबारकबाद। और एक चीज समझना ध्यान से, इस चीज को समझना, मैं अगर आपसे कह दूं, मैं अगर आपसे कह दूं कि एक एलिमेंट, कोई सा एक एलिमेंट मान लो एम है, कोई एलिमेंट एम है जिसका एटॉमिक नंबर, ध्यान से सुने, जिसका एटॉमिक नंबर 85 है, अगर आपको मैं बता दूं एटॉमिक नंबर 85 है तो ये किस ग्रुप में होगा, सब लोग कमेंट करके बताएंगे, सब लोग बताएंगे कि किस ग्रुप में होगा।
इसका ग्रुप नंबर क्या होगा, तो कैसे चेक करेंगे, उसका क्या तरीका है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में बहुत दिखाई दे रहे हैं, इन फ्यूचर आपको भी दिखाई देंगे। तो उसको देखने का सिंपल सा तरीका है हमारा, क्या सोचना है देखना भैया, जो भी नंबर आए उसको आप सोचो कि दो जो इनर्ट गैसेस हैं उनके किन एटॉमिक नंबर्स के बीच में वो नंबर आ रहा है। तो आपने क्या बताया 85, 85 किसके बीच में आएगा, 54 और 86 के बीच में आएगा, इसके बीच में आएगा, यस सर इसके बीच में आएगा। इसका मतलब आपको दिमाग भी इन दोनों के आसपास लगाना है। फिर क्या लिखा है 85, और आपको पता है इनर्ट गैस का कितना होता है भाई 86, तो 86 के जस्ट पहले कौन होगा 85, और 85 अगर पता चल गया इनर्ट गैस के जस्ट पहले है, तो इनर्ट गैस के जस्ट पहले कौन होता है भैया, ग्रुप नंबर 17 या हेलोजन फैमिली, या क्या होता है भैया हेलोजन फैमिली। ऐसे करके जवाब देना होता है। और आपका देखिए एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहां पे बन गया है, आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बन गया, आगे मैं करवाऊंगा, लेकिन फिलहाल ऐसे क्वेश्चन को करने का सिर्फ यही तरीका है, तुरंत करने का। अब इसका मत जाइए आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने, बहुत ज्यादा टाइम किल होगा, ये सब नहीं करना है। सिंपली आपको ये वाले एटॉमिक नंबर से तुरंत पता चल जाएगा कि वो कहां पर मौजूद है। और अगर ये पता चल गया, ध्यान से सुनिएगा, अगर ये पता चल गया कि ये भाई साहब कहां के ग्रुप 17 के, अब मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए। चलिए बताइए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो लिखने आपको सिखाए गए थे उसको कैसे सिखाए गए थे, पहले इनर्ट गैस लिखना होगा। तो 85 के पहले कौन सा इनर्ट गैस पड़ता है, जेनॉन पड़ता है, तो यहां पर लिख दीजिए जेनॉन। इनर्ट गैस लिख दिया जेनॉन। जेनॉन के बाद आपको पता है जेनॉन के बाद 86 तक आएंगे, तो देखिए भैया कहां से शुरुआत होगी, यहां सीजियम से लेकर के आरएन तक जाना पड़ेगा। तो उसके लिए कैसे लिखते हैं बताइए, कैसे लिखते हैं, कोई बता सकता है? तुरंत कैसे बता सकता है, तुरंत कैसे बता सकता है? लिखने को तो सारे लोग लिख ले जाएंगे, लेकिन ज्यादा टाइम नहीं लगाना होता इनऑर्गेनिक chemistry में। कम टाइम में जल्दी से जवाब निकालने का क्या तरीका है वो आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तुरंत आप उंगलियों पर गिनेंगे कि गिनेंगे भैया हीलियम पहले था तो ये 1 2 3 4 5, यहां तक क्या बोलोगे कि वैलेंस सेल हमारा 5 है, लेकिन यहां क्या बोलोगे कि वैलेंस सेल 6। वैलेंस सेल 6 होने का मतलब क्या हुआ, आप लिखेंगे सिक्स एस, और ये है कहां पे, पी ब्लॉक में, तो आप लिखोगे सिक्स पी। सिक्स एस और सिक्स पी डायरेक्ट लिख दिया। अरे भैया क्या, क्या बोला 6, अगर आपको यह पता चल गया कि वैलेंस सेल हमारा क्या है 6 है, तो वहां पर सिक्स एस होगा, और ये कहां का है आपका पी ब्लॉक का, तो सिक्स पी जरूर होगा। इतनी बात समझने में कोई दिक्कत तो किसी को नहीं है, नहीं है सर। अब देखो भैया यहां पे 2 इलेक्ट्रॉन, और आपने अभी देखा कि भैया 86 के एक पहले है, और 86 का आपको पता होता है inert gas configuration N S two N P कितना होता है भाई 6।
N S two N P six, किसी का भी निकाल के देखो हीलियम के अलावा, हीलियम के अलावा किसी का भी निकाल के देखोगे यही आएगा। अब अगर आपने ये बता ही दिया है कि n is equal to six है तो यहां पर आप सिक्स पुट कर दीजिए, ठीक, पुट कर दिया हमने सिक्स, ठीक है। तो यहां पर हम लिखेंगे सिक्स पी। क्या हमें सिक्स लिखना है? नहीं सर, एक पहले है। अगर एक पहले है तो आप क्या बोलेंगे, ये फाइव होगा। यहीं पे बना देता हूं मैं, ये क्या हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई? अच्छा सर समझ में आ गई। अब बताइए सिक्स एस और सिक्स पी के बीच में कौन से लोग आते हैं? सर फोर एफ आता है और फाइव डी आता है। इनको आपको पूरा पूरा भर देना है, इनको आपको पूरा पूरा भर देना है। तो इस तरीके से आप तुरंत ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल पाएंगे बहुत ही कम टाइम में। ये करने में हमने सिखाने में ज्यादा टाइम लगाया, इसको आप विद इन सेकंड कर पाएंगे। चलिए अगला सवाल आपसे पूछता हूं, सब लोग बताएंगे। चलो एक एलिमेंट है, एक एलिमेंट मान लो मैंने एक्स ले लिया, एक एलिमेंट मान लो कि हमने एक्स ले लिया और मैं कह दूं कि इसका जो एटॉमिक नंबर है वो मेरे भाई, अ, one zero, one zero nine ले लेता हूं, ठीक है जी, वन जीरो नाइन ले लेता हूं। बताइए वन जीरो नाइन थोड़ा सा दूर पड़ेगा, एक काम करते हैं थोड़ा सा छोटा बनाते हैं, ठीक है, चलो एक सौ चौदह बना देता हूं। आप बताओ, चलो बताओ सबके सब लोग, ये किस ग्रुप में होगा, बस इतना जानना है मुझे, ये किस ग्रुप नंबर के अंदर है, कहां देखने को मिलेगा। तो आप क्या करेंगे, आपको दिख गया तुरंत बताएं, सबके सब लोग इसका बताएं जवाब। ये क्या है भैया, वन वन फोर, इसका मतलब है कि एक सौ अट्ठारह से पहले आएगा और वो छियासी से लेकर के एक सौ अठारह के बीच में आएगा, इतने में कोई दिक्कत नहीं है। सर चार पीछे कर दे तो नाम काम बन जाएगा। देखिए वन वन ये क्या हो जाएगा एट, तो ये क्या हो जाएगा मेरे भाई अगला वन वन सेवन, इसके बाद अगला क्या होगा वन वन सिक्स, ये क्या हो जाएगा भैया एक सौ पंद्रह, तो देख लें भैया ये हो जाएगा एक सौ चौदह। तो इस तरीके से आपको दिमाग में तुरंत सोचना है, कैसे सोचना है वो बता देता हूं। आपको पता चल गया कि यार वन वन एट है और ये हमने इनर्ट गैस में देखा था, तो इनर्ट गैस के कौन से नंबर पे, उंगलियों पर गिनो, इसके बाद गिनोगे कि एक दो तीन चार पांच छह सात, सातवें नंबर पर है वो, मतलब कि इस तरीके से पीरियड नंबर सेवन पर वो आएगा। इतनी बात तो क्लियर हो चुकी है। तो अगर कोई पूछे इसका पीरियड नंबर भी बता दीजिए तो आप क्या बताएंगे, इसका पीरियड नंबर सेवन है। अब पूछ वो क्या रहे थे, ग्रुप, तो बताइए ग्रुप क्या होगा। तो ग्रुप आकर के यहां से क्या करिए, चार पीछे चल लीजिए, तो आप कहां पे लैंड हो रहे हैं, कार्बन फैमिली में लैंड हो रहे हैं। तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये भैया जी ग्रुप नंबर कौन सा है, फोर्टीन है ना, थर्टीन फोर्टीन होता है ना, तो फोर्टीन के अंदर कितना आसान है ये सब जवाब विद इन सेकंड देने होते। अब पूछता हूं मैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए। चलिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए सब लोग। किसी ने बहुत अच्छा जवाब दे दिया है, लेकिन बाकी लोग जवाब दीजिए, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तुरंत बताइए कृपया इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए। आप क्या लिखेंगे, वन वन फोर के जस्ट पहले कौन आता है, इनर्ट गैस। बताइए इनर्ट गैस कौन आता है, सर उसके पहले आर एन आता है, तो आप लिखेंगे आर एन। ठीक है, कैसे सोचेंगे कि वन वन फोर के पहले क्या था, छियासी, छियासी किसका होता है, आर एन का होता है। सर लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको पता सेवन का है तो सेवन का है तो इसका मतलब सेवन एस लिखना पड़ेगा और यहां पे सेवन पी लिखना पड़ेगा।
सेवन एस लिखना पड़ेगा और क्या लिखना पड़ेगा, सेवन पी लिखना पड़ेगा। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं है। आपको पता चला था ग्रुप नंबर 14 का है, 14 में आपको क्या पता है कि ये पी वन होता तो ये पी टू, अरे N P one N P two, तो लास्ट में क्या लिख दोगे, पी टू, यहां पर तो दो रहेगा। अब बताइए सेवन एस और सेवन पी के बीच में कौन कौन से लोग भरे जाते हैं, तो आप कहेंगे, आप कहेंगे यहां पर कि भैया यहां से क्या करिएगा, डी के लिए एक घटा दीजिए तो हो जाएगा सिक्स डी, ये पूरा भर दीजिए सिक्स डी। इसके बाद सेवन में से दो घटाइएगा तो आपको एफ मिल जाएगा, तो फाइव एफ फोर्टीन। ये तुरंत जवाब निकलने, निकालने का एक नायाब तरीका है भाई, गलतियां नहीं होती इसमें। देख लीजिए आपको तुरंत इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी मिल गया और इससे ज्यादा चीजें आपको नहीं पूछी जाएंगी। तो ये क्यों दिखाया गया, क्यों बताया गया, शायद आपको समझ में आ चुका होगा। अब आइए एक चीज और पढ़ाता हूं, वो क्या है भैया, वो देख लीजिए। यहां पे सब लोग यहां पे ध्यान देंगे। यहां पे कितना आया था भैया, 54, जेनॉन का 54 है, ध्यान देना। 54 के बाद ये क्या आएगा, 55, 56, तो इसका कितना हो जाएगा 57, इसका कितना हो जाएगा 57। 57 अगर ये है तो 32 जोड़ करके यहां पे कितना आएगा 89। कितना आएगा भैया 89। क्यों बता रहा हूं बताऊंगा, अभी आपको फिलहाल ये समझना है कि इसमें इतना जोड़ना है। अब देखिए मैंने क्या बताया, एल ए से एच एफ के बीच में जाओगे तो कौन आएगा, सीरियम से ल्यूटेशियम तक। और ये कितने लोग हैं, 14 लोग हैं, तो 14 जोड़ दो किसमें, इसमें जोड़ दो 14, कितने मिल जाएंगे मेरे भाई, बोलो भाई 1, यहां पे कितना हो जाएगा 104, यहां पे हो जाएगा 104, एक मिनट 104 कैसे, 72 कितना हो जाएगा, यहां पे हो जाएगा 72, ठीक है, ये कितना हो जाएगा 72, यहां पर आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 104। क्लियर मामला? आपको ये चीज समझ में आएगा कि कैसे आया है। सर आप बार-बार यहां क्यों ध्यान दिला रहे हैं, इसलिए दिला रहा हूं क्योंकि आप यहीं पर गलती कर बैठते हैं। ठीक है जी, ठीक है, रिपीट कर देता हूं, समझा देता हूं क्या बताया मैंने। देखो भाई जेनॉन के बाद क्या आ रहा है यहाँ पे, जेनॉन के बाद सीजियम आ रहा है, तो यहाँ पर क्या है 55, 55, 56, 57, 57 के बाद आपको 14 जोड़ करके एचएफ का मिलेगा। इसके बाद देखिए नीचे आएंगे तो 32 जोड़ना पड़ेगा, इसमें भी नीचे जाने के लिए 32 जोड़ना पड़ेगा। और यहां पर कौन है, यहां पर थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक है, इनके बीच में थोरियम से लेकर के लॉरेंसियम तक है। तो आपको ये एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए, क्योंकि अगर पेपर में वो इनके बीच का कोई नंबर देगा तो शायद आप गलती कर बैठे। तो यहां पर मैं क्या बताना चाह रहा हूं, सीरियम का कितना होगा बताइए भाई, सीरियम का कितना होगा सर, 58 होगा, क्योंकि इसके पहले क्या था, लैंथेनाइड का लीडर 57 पे था। इसके बाद ये कितना होगा, ये 90 पर होगा, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। यहां पर आएंगे तो ये कितना होगा, 71 होगा, ठीक है, ल्यूटेशियम का। लेकिन लॉरेंसियम का कितना होगा, 103 होगा। कितना होगा, 103 होगा। अब मैं अगर आपसे सवाल पूछ दूं कि एक एलिमेंट है, ध्यान से सुनना, ध्यान सुनना, अगर एक एलिमेंट है जिसके लिए आप बोलेंगे कि 102 एटॉमिक नंबर है, तो ये कहां पर पाया जाएगा, चलिए बताइए ये कहां पर पाया जाएगा। एटॉमिक नंबर कितना है, 102, कहां पर पाया जाएगा, किस सीरीज में पाया जाएगा, ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं, ठीक है जी। तो ये 102 क्या है सर? हमको पता है कि 90 से लेकर के 103 तक को तो हम एक्टिनाइड सीरीज कहते हैं, इसका मतलब इसी बीच में आएगा कहीं ना कहीं, तो इसका ख्याल रखना पड़ेगा। तो आप बोलोगे ये एक्टिनाइड सीरीज का एक एलिमेंट होगा। अब सवाल बनता है कि बताइए ये किस ग्रुप के मेंबर हैं। अब कहां जवाब देंगे सर, इनके लिए कोई ग्रुप आपने डिफाइन नहीं किया। तो मैंने आपको बताया था ना कि एल एल जो आपका लैंथेनम है, जो आपका लीडर है, किसका, अरे इस पूरे लैंथेनाइड सीरीज का, उसके पीछे सारे के सारे लोग छुपे हुए हैं। तो एल ए से लेकर के एल ए, सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक, ये सबके सब लोग कहां हैं, थर्ड ग्रुप में है। 1 2 3, थर्ड ग्रुप के अंदर पूरी एक्टिनाइड सीरीज होगी, थर्ड ग्रुप के अंदर ही पूरी की पूरी एक्टिनाइड सीरीज भी होगी। तो लैंथेनाइड एंड एक्टिनाइड दोनों सीरीज कहां होती है, दोनों सीरीज कहां होती है मेरे भाई? Lanthanide, lanthanide and actinide series दोनों कहां होती है भैया? थर्ड ग्रुप में होती है। ध्यान देंगे भाई, क्या होती है? थर्ड ग्रुप में होती है, ठीक है जी। ग्रुप की स्पेलिंग ठीक कर लेंगे, ठीक है भाई, कोई दिक्कत तो नहीं है। थर्ड ग्रुप में होती है, इसका मतलब एटॉमिक नंबर जिसका 103 था, आपने बताया ये एक्टिनाइड सीरीज के अंदर है, और ये भाई साहब कहां प्रेजेंट हैं? थर्ड ग्रुप के अंदर प्रेजेंट है। मेरी समझ से किसी को कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर मैं आपसे पूछूं इनके लिए पीरियड नंबर क्या बताओगे, पीरियड नंबर क्या बताओगे, तो वही वाला बताना जो आपने लैंथेनम की कहानी सुनाई थी। अच्छा 102 के लिए बोला जाए तो वो एक्टिनाइड वाली बताओगे। समझ में बात आ गई है क्या? समझ में बात आ गई है क्या? यस सर, ओके, आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्या है? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ये आपको अब सिखा दिया मैंने, ठीक है। इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप तुरंत ही प्रैक्टिस कर लेंगे कि क्या आएगा। जिस किसी का भी लिखना है, मान लो बेरिलियम का लिखना है, आपको इनर्ट गैस पहले लिखना पड़ेगा। इनर्ट गैस इसके जस्ट पहले कौन आता है आपको पता होगा, हीलियम आता है। इसके बाद आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे यहाँ पे टू एस टू, बस दैट्स इट। इसी तरीके से लिखेंगे। अब इसके बाद देखिए बोरॉन फैमिली का भी लिख ले जाएंगे, कार्बन फैमिली का, nitrogen family, oxygen family, flow, फिर इसके बाद पूरा फैमिली का लिख ले जाइएगा। पुरानी कहानियां लगानी है। चलिए मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, बोलो भाई अगला क्या होगा यहां पे? ओके ओके, यहां पर आ जाएं एक बार। अगर गैलियम की बात करें, अगर मैं बोलूं गैलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए, कौन बताएगा भाई? गैलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए, गैलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सारे लोग। गैलियम का कैसे लिखोगे भाई? आप बोलोगे गैलियम के जस्ट पहले कौन आया था? आर्गन आया था as a inert gas, as a inert gas. तो आप लिखोगे इनर्ट गैस यहां पर आर्गन।
क्या लिख दोगे भैया? इनर्ट गैस, यहां पर आर्गन लिख दोगे, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है सर, ठीक है, ओके। इसके बाद क्या लिखोगे? देखो आर्गन के बाद आपको ये समझ में आ रहा है कि ये कहां पे प्रेजेंट है, बोरॉन की फैमिली में। अगर बोरॉन की आपको ये पता होना चाहिए ना एलिमेंट कहां पे है, ये तो आपको याद रहता है, तो आपको पता है कि देखो यह पीरियड नंबर टू का है, थ्री का है, फोर का है। फोर है मतलब क्या लिखना है भैया, फोर एस और फोर पी तुरंत लिखना है, है ना भाई, फोर एस और फोर पी तुरंत लिखना है। अब ये दोनों भरा होगा तभी तो वो पी ब्लॉक आएगा। अच्छा पी ब्लॉक में पहला है, इसका मतलब पी वन आएगा, कितना आसान है। और आपको एक चीज बताएगी, फोर एस और फोर पी के बीच में कौन आता है, थ्री डी टेन आता है। तो ये तुरंत ही periodic table के हिसाब से आप जवाब बना सकते हैं। बोलो भाई क्या कोई दिक्कत तो नहीं है? बोलो भाई कोई दिक्कत तो नहीं है? अच्छा एक बार कह रहे हैं कि सर पीछे देख लीजिएगा एक बार, सेवेंटी, ओके एच एफ हो जाएगा, ठीक है, एट्टी नाइन, ठीक तो है, वन जीरो, हाँ ये वन जीरो थ्री ही होगा और ये वन जीरो फोर होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये, ये जो होगा ल्यूटेशियम का कितना होगा, सेवेंटी वन, ल्यूटेशियम सेवेंटी वन है मेरे भाई, है ना, ओके ओके। इनर्ट गैस को किसी का भी आप कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। अब मैं आगे बढ़ जाता हूं, अब ये क्वेश्चन करके बताइए, चलिए सब लोग क्वेश्चन करेंगे। अब ये क्वेश्चन पढ़िए तुरंत, सब लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे। पढ़िए क्या लिखा है, द एलिमेंट। अच्छा ये मैंने थोड़ा सा करवा भी दिया है, लेकिन इसके बारे में और कुछ पूछा जा रहा है भैया। क्या लिखा है, हैज बीन डिस्कवर्ड रिसेंटली। ये सवाल, ऐसे सवाल बन रहे हैं, सोचो जेड के दे देगा आपको और वो पूछेगा वो किस फैमिली के हैं, किस ग्रुप के हैं, और अगला वो पूछ सकता है वो किस पीरियड के हैं, वो किस पीरियड के हैं। तो जवाब दो तुरंत इसका। वैसे तो हमने बता दिया था अभी थोड़ी देर पहले ही क्या होगा, कार्बन फैमिली, लेकिन आपको ये निकालना आना चाहिए, ये आपको निकालना आना चाहिए भैया कि किस तरीके से ये निकलता है। तो जवाब तो आपको मिल चुका है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। सी कैसे होगा भाई? अरे नाइट्रोजन फैमिली में कैसे जाएगा, वन वन फोर, अभी तो समझाया था थोड़ी देर पहले, कार्बन फैमिली में जाएगा। समझ में आ गया है, क्वेश्चन हो गया, ठीक। अगला क्वेश्चन करो, चलो सब लोग ये क्वेश्चन करेंगे भाई, टाइम लगेगा लेकिन इसको करते हैं। क्या है भैया, one one, one one seven, one one nine, one two zero nine one. Question देखो कैसे पूछेगा, वो वही कह देगा कि भैया अभी ये रिसेंटली, अब ये बोला जाएगा कि देखो यार ये ना, ये जो दोनों लोग हैं ये अभी डिस्कवर नहीं किए गए हैं, लेकिन अगर ये डिस्कवर किए जाते तो बताइए उनको कहां रखा जाता। चलिए बताइए उनको कहां रखा जाता, ये कहां के एलिमेंट्स बोले जाते, एल्कलाइन अर्थ मेटल होंगे, एल्कली मेटल्स होंगे, या पी ब्लॉक के अंदर होंगे, और इनके पीरियड नंबर्स क्या होंगे, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। चलिए बताइए सब लोग, पहला बताइए वन वन सेवन कहां का होगा? सर ऐसे डायरेक्टली कैसे बताऊंगा? अरे मेरे भैया आपको आप क्या सिखाया गया था, वन वन एट सिखाया गया, जो कि कहां का था भैया, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन रखने वाला था, सबसे लास्ट सेवेंथ पीरियड का।
सेवेंथ पीरियड का शख्स था, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं ना किसी को। ये कहाँ का भैया? पीरियड नंबर सेवन के अंदर है। ये कहाँ पे है? पीरियड नंबर सेवन के अंदर है। अगर ये वन वन एट है तो इसका जस्ट पड़ोसी ही तो होगा वन वन सेवन मेरे भाई। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो वन वन सेवन है ये हैलोजन फैमिली का है। ये कहाँ का है मेरे भाई? हैलोजन फैमिली का है। तुरंत बताइएगा, हैलोजन फैमिली का है। इसके बाद वन वन नाइन, अब देखो एक सौ अठारह के बाद अगर एक सौ उन्नीसवां डिस्कवर हुआ तो कहां जाएगा? अरे ये खत्म होने के बाद तुरंत एस ब्लॉक में आओगे। एस ब्लॉक का जो पहला ग्रुप है आप वहां पे रखोगे। अब एस ब्लॉक के पहले ग्रुप में ध्यान देना, यहां पे मैं लिख देता हूं एस ब्लॉक। एस ब्लॉक का जो पहला ग्रुप होगा वहां मान लो हमने यहां पे लिख दिया है वन वन नाइन। एक सौ अठारह के बाद एक सौ उन्नीस, इसके बाद यहीं पे आएगा एक सौ बीस, ऐसा ही तो होगा ना? यस सर। तो एक सौ उन्नीस वाला कहां पे है सर? वो एल्कली मेटल होगा सर, वो एल्कली मेटल होगा। पहला वाला ग्रुप क्या बोला जाता है? एल्कली मेटल। दूसरा वाला एल्कलाइन अर्थ मेटल्स। तो एक सौ बीस वाला कहां पे हो जाएगा? एल्कलाइन अर्थ मेटल्स। और ऐसी चीज पेपर में पूछी जा रही है मेरे भाई, तो आपको समझ में आ गया? यस सर, ये दोनों निकल गए। अब बताइए इक्यानवे कहां पे होगा? बताइए इक्यानवे कहां पे होगा? इक्यानवे, सारे लोग बताइए इक्यानवे कहां पे होगा? सर इक्यानवे वाला नब्बे से लेके एक सौ तीन तक कौन था? एक्टिनाइड सीरीज था सर, ये एक्टिनाइड होगा। ये एक्टिनाइड के अंदर प्रेजेंट एक मेटल है भैया, मतलब कि ये एक्टिनाइड है। तो आप देख लीजिए कहां पे लिखा है हैलोजन, एल्कली, एल्कलाइन, इसके बाद एक्टिनाइड। ये देखिएगा सी ऑप्शन सही है। बोलो भाई, इतनी बात समझ में आई है क्या? ऐसे क्वेश्चन आएंगे पेपर में आपके, कर ले जाएंगे अब, कोई दिक्कत नहीं है ना किसी को? नहीं होनी चाहिए। एक बार देख लीजिए कृपया। ओके, तो सबको समझ में आ गया कि सी ऑप्शन क्यों सही है और कैसे सही है और कैसे निकाला जा रहा है, समझ में आ गया? यस। तो कितना आसान था, हमने सिर्फ याद किया किसका एटॉमिक नंबर, हैलोजन फैमिली के पड़ोसी भाई साहब जीरो वालों का, उनका याद करके हम पूरी फैमिली के बारे में, पूरे periodic table के बारे में गेस कर पा रहे हैं और बाद में भैया उसको कंफर्मेशन भी कर ले रहे हैं। ठीक है जी, आगे आ जाते हैं, अगला देख लेते हैं। हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी क्या हुआ है कि नीट के एग्जाम में देखो भैया आपका पेपर भी एनटीए ले रहा है और एनटीए का भैया कोई दीन ईमान धर्म नहीं है। अब वो ये देख रहे हैं कि सारे क्वेश्चन ठीक ठाक पूछे जा चुके हैं जेई में, तो वो क्या कर रहे हैं, एनसीईआरटी की हर एक लाइन पकड़ के सवाल लेकर रख के आ रहे हैं। तो वो क्वेश्चन यहां से बनाएंगे। सर ये मेरे को तो आता है, सिर्फ यहीं तक नहीं, क्या आपको 101 से लेकर के 118 तक के एलिमेंट्स याद है? ज्यादातर लोगों को याद नहीं होते, जिनको याद नहीं है उनको मैं अभी याद करा दूंगा कुछ ही सेकंड में। ठीक है, आगे देख लेते हैं भैया। अगर ध्यान देना, पहले पहले मैं आईयूपीएसी नाम लिखना सिखाता हूं कि एक सौ एक से लेकर के एक सौ अठारहवें एलिमेंट का अगर मेरे को आईयूपीएसी नाम लिखना है तो उसका क्या तरीका है। तो उन्होंने बताया कि पहले जीरो के लिए नाम दिया गया नील और उसके लिए एब्रीविएशन यूज किया जाएगा एन।
वन के लिए अन लिखा जाएगा, एब्रीविएशन होगा यू। अगला देखिए बाई मतलब दो होता ही है, है ना जी, यस सर। ट्राई मतलब क्या हो जाएगा सर, अब तो आसान लग रहा है। फोर मतलब क्वाड है ना, क्वार्टर से रिलेटेड है। अच्छा जी, अगला क्या, पेंट, तो यहाँ पर पी हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा अगला पी हो जाएगा। इसको याद करते चलिए। सिक्स क्या होगा, हेक्स। सर ये तो कुछ सुना सुना सा लग रहा है ऑर्गेनिक chemistry में, है ना, हेक्स। इसके बाद सेप्ट, अगला क्या होगा, ऑक्ट। अगला नहीं सुना होगा आपने, नाइन के लिए, नाइन के लिए यहाँ पे क्या हो जाएगा भैया, ई डबल एन, तो यहाँ के लिए लिखा जाएगा ई। एब्रीविएशन तुरंत ही याद हो जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इनके नाम पता हूँ, जीरो है, अन है, bi, tri, quad, pent, hex, sept, oct and E double N. यहां तक की बात याद है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। चलिए निकाल के बताइए, इसका आप कृपया नाम लिखें। नाम लिखिए, कैसे लिखते हैं आप कहेंगे भैया पहले इनको लिख लीजिए, लास्ट में एज ए सफिक्स क्या लगाइएगा, एज ए सफिक्स क्या लगाएंगे, आई यू एम. क्या लगाएंगे as a suffix, I U M. बताइए क्या नाम लिखेंगे, सब के सब लोग बताएंगे। बताओ वन जीरो वन में आप क्या बोलोगे, वन लिखा है तो आप लिखेंगे अन, जीरो लिखा है तो आप क्या लिखेंगे, निल, अनिल, ठीक है। अनिल के बाद वन के लिए फिर से अन लिख दीजिए और इसके बाद क्या होगा, आई यू एम लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए, सफिक्स आई यू एम लगा दीजिए। तो पहले इन डिजिट्स के लिए नाम लिखिए, नाम लिखने के बाद लास्ट में आई यू एम लगा दीजिए। और जैसे ही ये आया, आपसे मैं पूछूं कि मेरे भाई इसका सिंबल क्या होगा, तो आप बोलेंगे वन के लिए तो भैया क्या लिखेंगे, अन के लिए देखो भैया, अन के लिए यू, इसका मतलब यू, जीरो के लिए नील था तो एन, वन के लिए क्या था भैया अन, है ना, यू एंड यू. देख रहे हो तुम, तुम एक वादा कर रहे हो, तुम्हारी जिंदगी में सिर्फ वही है, यू एंड यू, कोई और नहीं है। तो ये हो गया वन जीरो वन के लिए, कोई दिक्कत नहीं है ना यहाँ पे। वन जीरो टू का निकाल के बताइए तुरंत, वेरी गुड, सब लोग सही बता रहे हैं। वन जीरो टू बताइएगा, one zero two, one zero two, one zero two में क्या लिखेंगे, पहले लिखेंगे अन, फिर लिखेंगे नील। टू के लिए क्या लिखते हैं भाई, टू के लिए बाई, है ना, टू के लिए क्या लिखते हैं बाई, तो लिखा जाएगा बाई, ठीक है भाई। अरे बोलो भाई, टू के लिए लिखेंगे बाई, फिर आई यू एम लगा लेंगे, सर कर ले जाएंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद आप क्या लिखेंगे, सिंबल, बताइए क्या होगा इसके लिए, बताइए सिंबल क्या होगा। आप कहेंगे भैया ये हो जाएगा यू, फिर होगा एन, इसके बाद बी, यू एन बी, ठीक है, यू एन बी. इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, समझ में आ रहा है? अब बताइए एक सवाल, देखो मैं हर बार इनको क्यों लेकर के आ रहा हूं, हर बार मैं एक सौ उन्नीस, एक सौ बीस इनको क्यों लेकर के आ रहा हूं, क्योंकि वो बार बार पूछ रहे हैं, उनकी टेंडेंसी आ गई है अब, तो हो सकता है आपके पेपर में भी दिखाई दे। तो वो क्या लिखेंगे, एक एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर एक सौ उन्नीस है, अभी वो डिस्कवर नहीं हुआ है, बताइए उसका आईयूपीएसी नाम क्या हो सकता है, तो बताइए इसका क्या होगा।
क्या हो गया भैया, तुरंत बोलिए। वन वन नाइन, वन के लिए सर, वन के लिए तो सर आपको यू लिखना पड़ेगा, आप लिख ले जाएंगे अन अन, है ना, फिर इसके बाद ई डबल एन लिख ले जाएंगे। लेकिन सिंबल बताइए, सिंबल मैं पूछूं तो क्या बोलोगे? यू, यू सही लिख रहा हूं क्या मैं? अरे भाई ठीक है ना, अन लिखेंगे ना, अन अन, फिर इसके बाद ई डबल एन, तो यू यू ई हो जाएगा। इतनी बात ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है? यू यू ई हो जाएगा, क्लियर है सर? हमें समझ में आ गया है, हम निकाल ले जाएंगे। एक सौ बीस का तुरंत बताइए, एक सौ बीस अगर डिस्कवर हो चुका होता तो उसका क्या नाम रख देते आप? आप कहते कि ये जो है भैया क्या हो जाएगा, यू, इसके बाद क्या लिखेंगे बी, इसके बाद एन, यू बी एन, है ना, यू बी एन होगा कि नहीं होगा वन टू जीरो के लिए? एकदम होगा सर। तो देख रहे हो हमने बहुत सारी चीजें सीखी, हमने ये सीखी कि भैया एक सौ बीस अगर डिस्कवर होगा तो ये एल्केलाइन अर्थ मेटल होगा, ये एल्कलाइन अर्थ मेटल होगा, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी हम लिख सकते हैं। लास्ट में क्या लिख देंगे, N S two. N S two में क्या होगा, एट, है ना, एट एस टू आ जाएगा इसके लास्ट में। अगर मैं पूछूं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता तो आप लिख देते कि भैया यहां पर हम लिख देंगे एक सौ अट्ठारह के लिए, है ना, वन वन एट के लिए यहां पर इनर्ट गैस हो जाएगा, इसके बाद हम लिख देंगे एट एस टू। तो बहुत सारी चीजें हमने सीख ली है ना, ओके। इसी तरीके से एक सौ उन्नीस के बारे में भी आपको बताया जा चुका है, कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। अब भैया इनके नाम कैसे याद करें, ये बड़ा सरदर्द होता है बच्चे को, इनके नाम याद नहीं होते क्योंकि बड़े अजीब से नाम हैं और इनको सर ट्रिक में सिखाया भी नहीं जाता, सब लोग इसको छोड़ देते हैं। बात तो सही है आपकी। चलिए इस दुख दर्द को थोड़ा सा दूर करते हैं। तो चलो भैया देखो वन जीरो वन को कैसे याद करेंगे, ध्यान सुनना, इसको याद करो मेंडलीफ। आप जो है कमेंट में इस चीज को लिखिए, तुरंत लिखिए, याद कैसे होगा, आप तुरंत लिखते रहेंगे तो याद होगा। लिखिए मेंडलीफ को मिला नोबेल इन लॉरेंस, मेंडलीफ को मिला नोबेल इन लॉरेंस। अभी लिखिए, बाद में बताता हूं क्यों याद करा रहा हूं, अभी याद करिए क्या लिखा है, मेंडलीफ को मिला नोबेल इन लॉरेंस। अगला क्या है, रदरफोर्ड डूबे सी में बोर हंस मत। हुआ कुछ ऐसा कि रदरफोर्ड बाबा डूब रहे थे समुद्र के अंदर और बोर बाबा वहां खड़े होकर के क्या कर रहे थे, हंस रहे थे, लेकिन डर से रोए कॉपर। कॉपर एक साइंटिस्ट का नाम है, स्पेलिंग देख लीजिए सी ओ पी ई आर, है ना। तो एक साइंटिस्ट है, दो मतलब समझिए तीन साइंटिस्ट थे, वो गए हुए थे समुद्र के किनारे विचरण करने, घूमने। तो कॉपर थे वहां पे, बोर थे और रदरफोर्ड। रदरफोर्ड बाबा डूबने लग गए, रदरफोर्ड बाबा डूबने लग गए तो हुआ क्या कि रदरफोर्ड डूबे सी में, बोर हंस रहा था। तो कॉपर ने क्या बोला कि भैया मेरे को डर लग रहा है और तू हंस रहा है। तो लाइन क्या है, रदरफोर्ड डूबे सी में बोर हंस मत, डर से रोए कॉपर, डर से रोए कॉपर। सारे के सारे लोग ये चीज लिखेंगे, लिखो अभी, ये बहुत काम की चीज है क्योंकि इन पर जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो शायद आपसे ना बने क्योंकि आपने ये नाम ही याद नहीं किए हुए हैं और एनटीए का भला हो वो ऐसे सवाल ही पूछ रहा है। ठीक है, आगे आ जाते हैं।
अगला क्या है, Neha fly to Moscow to live ten again. Ten again एक जगह का नाम है रसिया में, ठीक है जी, वैसे ये रसिया के साइंटिस्ट थे। तो टेन जैसे गली मोहल्ले का नाम बताते हैं ना, तो टेन ओगेन एक गली का नाम है। निहो को आप समझिए कि नेहा बोला गया है, Neha fly to Moscow, Neha fly to Moscow to live in ten again, ठीक है। अब समझो याद क्यों किया, देखो भैया जो 101वां एलिमेंट है ना भाई, उसके नाम में मेंडलीव आएगा, मेंडलीवियम उसका नाम है, ठीक है। और जो 102 है वो क्या होगा भैया, नोबेल नाम आएगा उसमें, उसमें नोबेलियम उसका नाम होगा, तो यहाँ पे 102। थर्ड कौन है भैया, लॉरेंसियम। थर्ड वाले का नाम क्या होता है, लॉरेंसियम, तो ये 103। अगला हो जाएगा 104, ये 105, ये 106, और फिर होगा 107, 108, अगला हो जाएगा 109, और इसके बाद है 110, और इसके बाद हो जाएगा 111, 112, ठीक है। तो इसको इस तरीके से सीक्वेंस में याद करेंगे और तुरंत पेपर में आप एक बार बोल लेंगे तो आपको आराम से ये मिल जाएगा। 112 के बाद ये हो जाएगा 113, 114, इसके बाद क्या हो जाएगा 115, 116, 117, और ये हो जाएगा 118। तो इस तरीके से आपको एलिमेंट्स के नाम याद होते हैं। चलिए आपके सामने प्रस्तुत करता हूं, ये नाम एग्जैक्टली याद ना हो रहा हो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको केवल क्या करना है, ऑप्शन छांटना, वो मिल जाएगा आपको। 101 देखो मैच कर रहा है, 102, इसके बाद 103, 104, 105, 106 में देख लीजिए सी आ रहा है ना। इसके बाद देखिए बोर आएगा, देखिए बोरियम आ गया क्या, 107, इसके बाद 108, 109, 1010, 111, इसके बाद 112। यहां तक की बात अभी याद हुई। अब अगली चीज यहां पे एक बार देख लीजिए इस चीज को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। अब आते हैं भैया, ये चीज आपको निश्चित रूप से याद होनी चाहिए। अभी मैं एक क्वेश्चन दूंगा और मैं पूछूंगा कि क्या आपको ये क्वेश्चन आपसे बन रहा है, तो देखते हैं भैया आप नंबर पाते हो कि नहीं। चलो आ जाओ, देखो भैया क्या है, Neha fly to Moscow to live in ten again. यहां से आपको क्या याद कराया गया था भैया, देख लीजिए ये याद कराया गया 113 से, तो 113, 114, 115, 116, 117 और 118, तो ये नाम आएंगे, ठीक है। अब शायद आप इनके सिंबल भी पहचान ले जाएंगे क्योंकि आपको ये चीजें याद हो चुकी हैं। आपके सामने एक क्वेश्चन प्रस्तुत है, ये क्वेश्चन वैसे नीट में पूछा गया था। सर ये नीट में पूछा गया, आप मेरे को क्यों पढ़ा रहे हो? इसलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि एनटीए ही एग्जाम करा रहा है, उसका कुछ भरोसा नहीं है, कोई दीन ईमान धर्म नहीं है भाई, है ना। अभी देखो तुम्हारे मत्थे एक चीज मढ़ा है उसने, कोई बात नहीं। ये बताइए क्या ऑप्शन सही है। उसने क्या पूछा, identify the incorrect match. Incorrect match इनमें से कौन सा है? अब कैसे पहचानोगे? जब तक आपको इनके नाम याद नहीं होंगे, जब तक इनके आपको नाम याद नहीं होंगे, आप कभी भी इनको मैच नहीं करा सकते। तो यही एक इकलौता तरीका है। चलिए बताइए, सब के सब लोग बताइए। जय ज्वाला भाई साहब, जय ज्वाला वाले भी हैं क्या कुछ?
अच्छा, तो यहां पर देखेंगे भाई, निकालना सिखाएं हम तुरंत, आप बताएंगे मैं बता दूं? सर आप ही बताओ, सारा कार्यक्रम आप किया करो। अच्छा जी, अन नील अन, अन नील अन का मतलब क्या हुआ? अन मतलब वन, नील मतलब जीरो, फिर से अन हुआ तो वन जीरो वन। क्या वन जीरो वन का नाम मेंडलीफ था क्या? यस सर, मेंडलीफ को मिला Nobel in Lawrence, Nobel in Lawrence. अच्छा, यहां पे क्या होगा? अन नील ट्राई, अन नील ट्राई मतलब वन जीरो थ्री, और थर्ड नंबर पे लॉरेंस आता है मतलब लॉरेंसियम। देख लो भैया, ये इसका मतलब ये करेक्ट मैच है। ओहो, मामला ठीक लग रहा है। अगला क्या है? अन नील हेक्स। अन नील हेक्स का मतलब क्या हुआ? अन हो गया वन, नील मतलब जीरो, हेक्स मतलब सिक्स, है ना। आप जाके चेक करेंगे तो आपको सिक्स्थ नंबर पे क्या मिलेगा? सी, है ना। रदरफोर्ड डूबे सी में, तो रदरफोर्ड फिर डूबे फिर सी, सिक्स्थ नंबर हो जाता है, तो ये भी सही है। अगला देखिए, अन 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 का मतलब एक सौ ग्यारह, एक सौ ग्यारह पे ये था क्या? नहीं था। ये डर वाला कहां पे आता? दसवें नंबर पर आता है मेरे भाई, ठीक है। तो इसका मतलब इनकरेक्ट मैच ये भैया डी और फोर का है, डी और फोर का है। तो इनकरेक्ट मैच कहां पे देखने को मिल रहा है? डी और फोर के बीच में देखने को मिल रहा है। ये क्वेश्चन आप नहीं कर सकते जब तक आपको उनके नाम याद ना हो। तो I hope अब आपको चीजें याद हो गई होंगी। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इतने में कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज पे। नाम में लिखा हुआ है इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है। अब कुछ कहानी ऐसी है कि आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे हमारा ये न्यूक्लियस है, थोड़ा सा बड़ा बनाया गया है, ये हमारा न्यूक्लियस है और ये हमारा फर्स्ट सेल है जो इसके जस्ट बगल में है। तो एक इलेक्ट्रॉन यहां बैठा था, तो इस इलेक्ट्रॉन को और इसके बीच में कोई और मौजूद नहीं है, तो जितना भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ये न्यूक्लियस दे सकता था, लगा सकता था इस इलेक्ट्रॉन पर, इस पर लग रहा होता है। लेकिन जब ये इलेक्ट्रॉन कहां हो? फर्स्ट सेल में। लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉन आउटर किसी और सेल में हो तब क्या होगा वो देखते हैं, और उन्हीं पे हमें इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज समझना है। तो हमने क्या किया, मल्टीपल सेल्स यहाँ पे लगा दिए। ये देखिए भैया हमारा वैलेंस सेल है, ये उसके अंदर का, ये उसके अंदर का सेल है, ठीक है जी। हमने एक इलेक्ट्रॉन लिया जिसको हम बोलते हैं टेस्ट इलेक्ट्रॉन, और इसी पे हम पढ़ाई करने वाले हैं, ठीक है। एक हमारा टेस्ट इलेक्ट्रॉन जो कि हमारे वैलेंस सेल पे बैठा हुआ है, अंदर के दो इलेक्ट्रॉन मैं और दिखा दे रहा हूं। अब देखना, ये जो हमारा न्यूक्लियस है वो इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, अपने, अपनी तरफ अपने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींचेगा, है ना। अंदर की तरफ क्या लग रहा है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है। लेकिन ये इलेक्ट्रॉन्स जो कि इनर सेल के अंदर मौजूद हैं वो इसको क्या करेंगे, ढकेलने की कोशिश करेंगे, रिपेल करने की। रिपल्सन क्यों हो रहा है, क्योंकि दोनों पर क्या है, सेम चार्जेस मौजूद हैं। तो यहां पर भी रिपल्सन होगा और यहां पर भी रिपल्सन होगा। अच्छा जी, इसकी वजह से क्या बोलोगे आप, इसकी वजह से आप बोलोगे जो ये इनर सेल हैं वो क्या कर रहे हैं, वो विरोध कर रहे हैं, किसका, इस जेड प्रोटॉन्स का। जेड क्या है, जेड क्या बताता है, एटॉमिक नंबर, और जो एटॉमिक नंबर है वही उतने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स वहां पर मौजूद होते हैं। तो मैं अगर पूछूं इस इलेक्ट्रॉन को कितने प्रोटॉन का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन फील हो रहा होगा, तो आप कहेंगे कि पहले ये निपटाओ कि यहां पर ये लोग कितने चार्ज रोक रहे हैं। तो उसके लिए मैंने एक टर्म दिया सिग्मा, इसको बोलते हैं सील्डिंग कांस्टेंट या स्क्रीनिंग कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, सील्डिंग कांस्टेंट या स्क्रीनिंग कांस्टेंट। सील्ड क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन तक इसका पूरा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पहुंचने नहीं दिया जा रहा है, बीच में सील्ड किया जा रहा है, रोका जा रहा है, बीच में स्क्रीन किया जा रहा है force of attraction of nucleus को। तो इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए क्या हो जाएगा, जेड माइनस सिग्मा। यहां ये तो जेड है, ये सिग्मा इन्होंने रोक लिया तो जेड माइनस सिग्मा, तो जो इसको फील होगा वो जेड इफेक्टिव होगा। मतलब क्या है कि रिजल्टेंट चार्ज कितना फील हो रहा है वो क्या है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज है, रिजल्टेंट न्यूक्लियर चार्ज, ठीक है। रिजल्टेंट क्या है, जेड माइनस सिग्मा, यही हो जाएगा जेड इफेक्टिव। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसको एक एनालॉजी से समझ लीजिए। ये मान लीजिए कि हमारे पास क्या है, प्रोटॉन है, जहां पे आपका न्यूक्लियस है, वो न्यूक्लियस एक बल्ब से बताया जा रहा है, और आपके जो ये इनर सेल्स हैं वो क्या है भैया, इनर सेल के अंदर कौन प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, वो एक पर्दे से समझाया जा रहा है और आप यहां किताब लेकर के पढ़ रहे हैं। तो बीच में क्या हो गया भैया, पर्दा अगर गिरा दिया गया तो आप तक क्या पूरी लाइट पहुंचेगी? नहीं सर, कुछ लाइट रुक जाएगी। कितनी रुक जाएगी? जितना इस पर्दे की क्षमता है रोकने की। तो उसी तरीके से यहां पर क्या बोलते हैं, इन इलेक्ट्रॉन्स की जितनी क्षमता है उतना क्या करेगा, वो रोक सकता है। तो यहां पर जो इसको फील होगा वो जेड माइनस सिग्मा फील होगा, और इस सिग्मा के लिए शब्द यूज किया जाएगा सील्डिंग कांस्टेंट। इतनी बात दिक्कत नहीं है ना, इतनी बात में कोई समस्या तो नहीं है। ये इसको क्या फील होगा, जेड माइनस सिग्मा। क्लियर है? ओके, तो क्या बोलते हैं इसी को, इसी को बोलते हैं screening effect. There is a reduction in nuclear charge due to presence of screen between test electron and the nucleus. के बीच में कौन प्रेजेंट है, स्क्रीन्स प्रेजेंट हैं, इसी वजह से इसको स्क्रीनिंग इफेक्ट या सील्डिंग इफेक्ट बोला जाता है। मामला क्लियर है, आगे बढ़ जाता हूं। अगला है पेनिट्रेशन इफेक्ट। पेनिट्रेशन इफेक्ट समझना, ये ऑर्बिटल्स के लिए आपको समझना होता है, S orbital, P orbital, D and F orbital. तो जो एस ऑर्बिटल होता है वो स्फेरिकल होता है, ध्यान दीजिएगा, जो एस ऑर्बिटल है वो कैसा होता है, स्फेरिकल होता है, लेकिन पी ऑर्बिटल हमारा इस तरीके का डंबल होता है। अब सोचो अगर वो स्फेरिकल है, हर तरफ उसका इलेक्ट्रॉन फैला हुआ है, तो जो बीच में बैठा हुआ न्यूक्लियस है उस स्फेयर के सारे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को वो अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा। अगर अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा तो जो ये एस ऑर्बिटल है वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा छोटा हो जाएगा। पहले ऐसा था कि एस और पी ऑर्बिटल एक ही जगह पर थे, थोड़ा ये बड़ा था, लेकिन न्यूक्लियस ने उसको अपनी तरफ खींचा। क्यों खींचा? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उसके चारों तरफ फैली थी, तो चारों तरफ से अच्छा खासा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा था। इतनी बात समझ में आई क्या? और अच्छा खासा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा तो वो क्या करेंगे, अरे वो अंदर की तरफ चले जाएंगे, वो पेनिट्रेट कर जाएंगे, टुवर्ड्स न्यूक्लियस घुस जाएंगे। पहले वो यहां पे हुआ करते थे, लेकिन खींचा जा रहा है तो वो अंदर की तरफ जा रहे हैं, तो वो पेनिट्रेट कर रहे हैं टुवर्ड्स न्यूक्लियस, इसलिए बोला जाएगा कि एस ऑर्बिटल का पेनिट्रेशन पावर ज्यादा है। और पेनिट्रेशन पावर क्यों ज्यादा है? क्योंकि उसकी शेप एंड साइज ही इस तरीके की है कि वो स्फेरिकल है, तो वो बहुत ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन फील कर पा रहा है। लेकिन जो हमारा पी ऑर्बिटल है उसकी मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां होती है, डंबल के इस किनारे होती है, यहां पे भी इस किनारे होती है। तो ये क्या हो जाएंगे भैया, इस पर ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा? नहीं लगेगा। विद रिस्पेक्ट टू एस कम लगेगा, इसलिए वो ज्यादा अंदर की तरफ नहीं जा सकता। तो एस सबसे करीबी होगा, फिर पी होगा, इसी तरीके से डी होगा, इसी तरीके से फिर एफ होगा। तो आप क्या बोलेंगे कि पेनिट्रेशन पावर किसकी अच्छी है, अंदर घर में घुसने की ताकत किसकी है न्यूक्लियस की तरफ, तो एस की, फिर पी की, फिर डी की, फिर एफ की। ठीक है, अब इस तरीके से आपको क्या समझ में आया कि एस जो है न्यूक्लियस के करीब रहता है। अब जो न्यूक्लियस के करीब रहता है वो क्या करेगा, वो सील्ड करने का काम करेगा। अभी थोड़ी देर पहले बताया ना कि जो इनर सेल के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या करते हैं, सील्ड करते हैं, स्क्रीन का काम करते हैं। तो उसी तरीके से जो आपके न्यूक्लियस के बगल वाले एटॉमिक ऑर्बिटल्स होंगे उनकी सील्डिंग पावर ज्यादा होगी। तो सील्डिंग इफेक्ट ज्यादा कहां देखने को मिलेगा, एस, पी, फिर डी, फिर एफ। इसको भी इस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि देखो भैया जो एस ऑर्बिटल है वो एक सॉलिड पर्दा है, वो क्या एक सॉलिड पर्दा है, एक शानदार पर्दा है, मोटा पर्दा है। तो बल्ब जलेगा तो तुम्हें क्या होगा, जो आपका टेस्ट इलेक्ट्रॉन होगा, मान लो जो, मान लो ये एस ऑर्बिटल है, इसके बाहर कोई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो एस ऑर्बिटल क्या करेगा, अब maximum maximum force of attraction को रोकने की कोशिश करेगा। तो बल्ब के, बल्ब मतलब क्या है यहाँ पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जो लाइट निकल रही है वो इस भाई साहब को नहीं मिल पाएगी, या मिलेगी तो कम मिलेगी ना। ठीक है, इतनी बात ठीक है। इसके बाद अगला क्या होगा, ये वाला भैया पी, ये सॉलिड था, सॉलिड मतलब एस है ना, सॉलिड पर्दा, इससे थोड़ा सा फटा पुराना पर्दा है, इससे और फटा पुराना पर्दा कौन सा है, डी। लेकिन एफ क्या है, एफ का मतलब ये फटा पुराना पर्दा है ना, इसमें तो भैया बहुत सारे छेद हैं। एफ ऑर्बिटल भैया कतई मेहनत नहीं करता फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रोकने का, इसको कहते हैं पुअर सील्डिंग होना। इसको क्या कहते हैं कि ये पुअर सील्डिंग शो करता है। आप कहेंगे पुअर सील्डिंग का क्या मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन न्यूक्लियस बाहर के वैलेंस सेल पे लगाना चाहता है, एफ कहता है भैया तुम लगा लो, हम तुम्हें रोक नहीं सकते क्योंकि हमारे अंदर सील्डिंग करने की पावर नहीं है। अब आगे बढ़ जाते हैं भाई, क्वेश्चन करेंगे भैया क्या लिखा है, पढ़िए लिखा है screening effect is not observed in, इनमें से कहां पर स्क्रीनिंग इफेक्ट नहीं दिखाई देता। स्क्रीनिंग इफेक्ट कहां दिखाई नहीं देगा, जब हमारे न्यूक्लियस के जस्ट पड़ोसी बगल वाले पर, बगल वाले सेल पर इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हो तब दिखाई नहीं देगा। और यहां पे मेरी समझ से हर जगह आपको दिख रहा है, हीलियम प्लस मतलब एक इलेक्ट्रॉन इनके पास भी है, लिथियम टू प्लस में भी एक ही इलेक्ट्रॉन है, बेरिलियम थ्री प्लस का मतलब इनके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, तो यहां पर स्क्रीनिंग होने का कोई चांस ही नहीं बनता है ना। एक ही इलेक्ट्रॉन इनर सेल तो है ही नहीं, अगर इनर सेल ही मौजूद नहीं है तो स्क्रीनिंग इफेक्ट होने का कोई चांस नहीं है। सब लोग बताएंगे इतनी बात ठीक है क्या, यहां तक की कहानी समझ में आई है क्या? यस सर आ चुकी है। आगे बढ़ जाते हैं, next one is atomic radius. शायद आप सोच रहे होंगे यही टॉपिक क्यों नहीं आ रहा है, इतने देर से रुका हुआ क्यों है। चलिए देख लेते हैं भाई। एटॉमिक रेडियस में देखो भैया, एटॉमिक रेडियस में तीन inter nuclear distance divide by two. अगर मैं मेटालिक की बात करूं तो एक मेटल दूसरे मेटल के साथ सिर्फ सरफेस को टच करके रहता है इस तरीके से, तो दोनों के बीच की दूरी मान लो ये हो गया डी टू। अब मैं पूछूं यहां पर रेडियस क्या होगा, तो आप बोलेंगे metallic radius, metallic radius is equal to D two by two हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोलो, कितना हो जाएगा, डी टू बाई टू हो जाएगा। क्या आपको इतनी बात समझ में आई है?
क्या आपको इतनी बात समझ में आई है क्या? लैग हो रहा है? ओके, देखते हैं भाई, बोल दिया है, सामने ही थे। ठीक है जी, आगे देख लेते हैं। ये मेटालिक रेडियस में क्या बोलोगे आप? मेटालिक रेडियस में दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है उसका डिवाइड बाई टू कर देंगे। अब बात करते हैं वंडरवॉल रेडियस की। देखो भैया, वंडरवॉल रेडियस वहां देखने को मिलती है, जैसे मान लीजिए ही, हीलियम है, तो दो हीलियम के बीच में आप क्या निकालते हो? वंडरवॉल रेडियस निकालते हो। और दोनों हीलियम क्या करते हैं, ना तो सरफेस टच करके रहते हैं, ना तो इस तरीके से ओवरलैपिंग करते हैं। भैया वो तो इनर्ट गैस हैं, वो एक दूसरे के साथ बॉन्ड बनाते ही नहीं है, तो वो क्या रहते हैं, अलग अलग रहते हैं इस तरीके से। ठीक है, अलग अलग रहते हैं। तो इनके बीच के डिस्टेंस मान लेता हूं मैं डी थ्री है, तो van der Waals radius, van der Waals जो रेडियस होगी वो D three divide by two होगी। अब मैं आपसे पूछता हूं, बताओ सबसे बड़ी रेडियस कौन सी है? सर सिंपल सी बात है, यहां पर देखो दोनों न्यूक्लियाई के बीच में गैप ज्यादा है, गैप ज्यादा है तो ये रेडियस जो निकलेगी वो ज्यादा आएगी। मेटालिक में कम से कम सरफेस टच हुआ है, लेकिन यहां पर एरिया शेयर हो रहा है एक दूसरे के साथ, तो आप बोलेंगे सबसे बड़ी रेडियस किसकी होगी? वंडरवॉल रेडियस होगी। क्लियर मामला? सर क्या हमेशा हम हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन के अंदर ही वंडरवॉल देखेंगे? नहीं, दो मॉलिक्यूल्स के बीच में भी देखे जा सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप यहां पे ले लीजिए, जैसे मान लीजिए हमने एच टू मॉलिक्यूल लिया, ये क्या है? एच टू मॉलिक्यूल, एक हाइड्रोजन है, ये भी हाइड्रोजन है, ये एच टू मॉलिक्यूल है, एक दूसरा एच टू मॉलिक्यूल है, है ना। हमारे पास दो एच टू मॉलिक्यूल्स हैं, तो दो एच टू मॉलिक्यूल्स के बीच में भी क्या हो सकता है? वंडरवॉल, क्योंकि यहां के बीच में कोई और बॉन्ड बनता नहीं है, है ना, कोवलेंट नहीं होगा, मेटालिक नहीं होगा। तो आप क्या बोलते हो, इनके न्यूक्लियस और इसके न्यूक्लियस के बीच की दूरी, इसके न्यूक्लियस और इसके न्यूक्लियस के बीच की जो दूरी होगी, वो दूरी का अगर आप आधा कर देंगे तो एच टू मॉलिक्यूल के लिए वंडरवॉल रेडियस निकल जाएगा। क्या होगा? निकल, वंडरवॉल रेडियस निकल जाएगा। मैं दोबारा बोल देता हूं, रिपीट क्वेश्चन आया है। आ, तो यहां पे देखें भैया, मैं यहाँ पे बता रहा था कि वंडरवॉल रेडियस में क्या होगा, दोनों एक दूसरे के साथ ओवरलैप करेंगे तो ये छोटी जगह हो जाएगी, मतलब कि छोटी लेंथ होगी, है ना, तो उसका आधा करेंगे तो निश्चित रूप से ये छोटा आएगा। मेटालिक की बात करें तो दोनों सरफेस क्या कर रहे हैं, टच कर रहे हैं। अगर दोनों सरफेस टच कर रहे हैं तो ये डिस्टेंस थोड़ी सी बड़ी होगी विद रिस्पेक्ट टू दिस, तो ये इसका आधा करेंगे तो ये थोड़ा सा बड़ा आएगा। अगली बात हो रही है वंडरवॉल रेडियस की, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon ले लो, तो वहां पर एक दूसरे के साथ, मान लो ये भी हीलियम है, ये भी हीलियम है, एक दूसरे के साथ कोई बॉन्ड नहीं बनाते, सरफेस को टच नहीं करते, दूर रहते हैं एक दूसरे से, तो इनके बीच की जो दूरी है मान लो डी थ्री है, तो उसका आधा करोगे तो वंडरवॉल रेडियस आएगा, और ये वाला सबसे बड़ा आएगा क्योंकि यहाँ पे बीच में भी गैप है। ये बात समझ में आ गई। अब बात आती है कि एच टू मॉलिक्यूल्स के लिए क्या हम वंडरवॉल रेडियस किसी मॉलिक्यूल के लिए हम डिफाइन कर सकते हैं? यस, तो ये एच टू मॉलिक्यूल है, ये भी एच टू मॉलिक्यूल है, तो लेकिन इस हाइड्रोजन और इस हाइड्रोजन के बीच में कोई बॉन्ड नहीं है, है ना, लेकिन अगर इनके बीच की दूरी लिया जाए, उसका आधा कर दिया जाए, तो एच टू मॉलिक्यूल के लिए यहां पर क्या मिल जाएगा, रेडियस मिल जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है? नहीं है सर। आगे बढ़ते हैं, एटॉमिक रेडियस की बात करें, अब आप बताइए, इतना आपने पढ़ लिया, वेरिएशन इन ग्रुप, किसी ग्रुप में आप चलेंगे, ग्रुप में चलेंगे कहां पे, टॉप से बॉटम की तरफ, किसी ग्रुप में आप चलेंगे टॉप से बॉटम की तरफ तो क्या होगा बताइए, किसी ग्रुप में आप चलेंगे टॉप से बॉटम की तरफ तो बताइए क्या होगा सर? ऊपर से नीचे जाएंगे, लगातार नए नए सेल जुड़ते जाएंगे। नए नए सेल जुड़ते जाने का मतलब हुआ कि आप न्यूक्लियस से लगातार दूर जाते जा रहे हैं, दूर जाते जा रहे हैं तो न्यूक्लियस और वैलेंस सेल के बीच की दूरी बढ़ गई और इसी को एटॉमिक रेडियस कहते हैं। मतलब कि एटॉमिक रेडियस क्या होगी? बड़ी होगी। ऊपर से नीचे जाएंगे टॉप टू बॉटम तो एटॉमिक रेडियस बढ़ेगी। रीजन क्या है? नए नए सेल का जुड़ना होता है। आइए अगला देख लेते हैं भैया, एग्जाम्पल के तौर पे यहां पे मान लीजिए ये हीलियम है, मैं मान लेता हूं ये क्या है, हीलियम है, और ये मान रहा हूं मैं कि ये नियॉन है, हीलियम है और ये नियॉन है, ठीक है जी। तो हीलियम में आपने क्या देखा कि बाहर जो हमारा सेल बैठा हुआ है वैलेंस सेल वो टू है, लेकिन इनका सेल भैया सॉरी यहां पे वन है और यहां पे टू है, तो वन वाला ऑब्वियसली छोटा होगा ना भाई। तो जैसे भी एक पीरियड नीचे आप आए, आपको क्या दिखा, एक नया सेल जुड़ गया, सेल नंबर टू यहां पे ऐड हुआ, तो न्यूक्लियस और वैलेंस सेल के बीच की दूरी बढ़ गई, तो एटॉमिक रेडियस बढ़ गया। साइज में भी आपको समझ में आ रहा है। तो वेरिएशन इन द ग्रुप सबको समझ में आया। यस, अगला देख लेते हैं, वेरिएशन इन द पीरियड का जवाब बताएंगे। चलिए चलिए, पीरियड में क्या करेंगे भैया? पीरियड का मतलब क्या है, आप लेफ्ट से राइट जा रहे हो। आप कहां जा रहे हो भैया? आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हो। लेफ्ट टू राइट जाते हो तो क्या होता है, पीरियड को याद करो क्या होता है, जैसे जैसे मान लीजिए बोरॉन कार्बन नाइट्रोजन इस तरीके से आप आगे बढ़ रहे हो तो आप क्या बोलते हो कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा। क्या बढ़ेगा? इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा। क्यों पता है? क्योंकि एटॉमिक नंबर्स बढ़ रहे हैं लेकिन सेल नंबर सेम है, है ना। जैसे एग्जांपल के तौर पे आप यहां पे ले लीजिए, जैसे यहां पे मैं ले लेता हूं, मान लो मैंने ये लिया बोरॉन और ये लिया मैंने कार्बन, ये मैंने लिया बोरॉन एंड कार्बन। देखो बोरॉन एंड कार्बन दोनों में ही जो वैलेंस सेल है वो सेल नंबर टू है। सेल नहीं बदलता ना भाई किसी पीरियड के अंदर, किसी पीरियड के अंदर सेल नहीं बदलता कभी। अच्छा जी, सेल नहीं बदला, लेकिन देखो इसके अंदर कितने प्रोटॉन थे सर? पांच प्रोटॉन थे। इसके अंदर कितने प्रोटॉन है? कार्बन के अंदर सिक्स प्रोटॉन्स हैं। इसका मतलब क्या है कि यहां जो सेकंड सेल में बैठा हुआ इलेक्ट्रॉन होगा उसको ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से न्यूक्लियस खींचेगा। इसी को, इसी को तो कहते हैं कि जेड इफेक्टिव ज्यादा लग रहा है। अगर जेड इफेक्टिव ज्यादा है कहीं पर तो आप क्या बोलेंगे, एटॉमिक रेडियस क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जब आप लेफ्ट से राइट जाएंगे तो आप क्या बोलेंगे कि रेडियस कम हो जाती है। तो लेफ्ट से राइट आप गए तो रेडियस क्या हो गई, कार्बन की कम हो जाती है। कोई दिक्कत नहीं है, आप एक साथ देख लेते हैं। अच्छा, अब एक क्वेश्चन आता है, है ना, ये बताइए, इस क्वेश्चन का जवाब आपको बताना है। क्या बताइए कि इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है, या हम इसको कैसे निकालेंगे। ऐसे क्वेश्चन को करने का क्या तरीका है, ऐसे क्वेश्चन को करने का क्या तरीका है बताइए। जय ज्वाला, जय ज्वाला जी। ओके, इस क्वेश्चन को करने का क्या तरीका है, सिंपल सा तरीका बताता हूं। अरे भाई पंकज सर ऑर्गेनिक chemistry के लिए आ रहे हैं, है ना, ओके जी, ओके, आगे देख लेते हैं। यहां पे देखो भाई बोरॉन है, तो बोरॉन के लिए आप क्या बोलोगे, कौन से सेल का है। हमेशा दिमाग पहले सेल पे जाना चाहिए। जब भी क्वेश्चन आपसे रेडियस का पूछे तो पहले सेल नंबर चेक कर लो। अगर सेल नंबर डिफरेंट है और वहां पे जिसका सेल नंबर ज्यादा है उसको बोलना कि उसकी एटॉमिक साइज ज्यादा होगी। तो पहली चीज हमें क्या देखनी होती है, हमें देखना होता है सेल नंबर। कौन सा सेल भैया, valence cell. Valence cell number देखना है। अगर वो ज्यादा है तो निश्चित रूप से एटॉमिक रेडियस भी ज्यादा होगी। एटॉमिक रेडियस भी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो पहले दिमाग जाना चाहिए सेल नंबर पे। चलिए बताइए, यहां बोरॉन के केस में क्या होगा, वैलेंस सेल 2 है, है ना। फास्फोरस, सल्फर और यहां पे आपको दिखेगा क्लोरीन, इन तीनों के लिए ये आपको क्या दिख रहा है, ये थर्ड सेल में इसका थर्ड वैलेंस सेल है, क्योंकि ये सब पीरियड नंबर 3 के हैं। वैलेंस सेल नंबर का मतलब क्या होता है, आपको पीरियड नंबर देखना है। सिंपली बोलूं तो पीरियड नंबर देखना है, तो पीरियड नंबर ज्यादा तो एटॉमिक रेडियस भी ज्यादा आएगी। तो पीरियड नंबर 3 का है, और ये कहां का भैया, ये पीरियड नंबर 4 का है। जवाब आपको मिल चुका होगा। तो पहले आपको सेल नंबर देख करके जवाब मारना है। ऐसे क्वेश्चंस में बच्चे फंस जाते हैं भाई, ऐसे क्वेश्चन में बच्चे फंस जाते हैं, वो कंपैरिजन नहीं कर पाते। तो पहले सेल नंबर के हिसाब से पता चल गया, पहले सिर्फ सेल नंबर के हिसाब से लगाइए। यस सर, पहले हमने दिमाग लगा दिया कि पीरियड नंबर अगर अलग अलग है तो हम इस तरीके से लगाएंगे। अब हम चेक करेंगे इनके बीच में फास्फोरस, सल्फर एंड क्लोरीन। तो अब बताइए यहां आप क्या कर रहे हो, लेफ्ट से राइट जा रहे हो। लेफ्ट से राइट जाने पर क्या होता है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है। अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ रहा है तो रेडियस क्या हो जाएगी, यहां पर क्या हो जाएगी भाई, यहां पर देखो फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन, यहां पर रेडियस छोटी हो जाएगी, यही होगा ना, तो ये ऑर्डर हो जाएगा, ये ऑर्डर हो जाएगा। ठीक है, अगर इसको सही तरीके से ऑर्डर बनाएं तो ये ब्रोमीन क्या होगा सबसे बड़ा, ये ब्रोमीन क्या होगा सबसे बड़ा, फिर फास्फोरस, फिर सल्फर, फिर क्लोरीन, और इसके बाद आ जाएगा आपका बोरॉन। ठीक है, ये लेकिन जो मैंने बनाया हुआ है ये आसपास को देख करके हमने बना दिया है, इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक कर ले जाएंगे। ऐसे सवाल अब आपसे हो जाएंगे सर, हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगले में आ जाते हैं। अगला आप क्वेश्चन आप खुद से अटेम्प्ट करें, इसमें आप खुद से कर लें, बहुत आसान है। कार्बन कहाँ है, सेकंड पीरियड एलिमेंट है। सल्फर और एल्यूमिनियम कहाँ, थर्ड पीरियड एलिमेंट है। और सीजियम आप खुद बताएंगे किस, अ, पीरियड के अंदर आता है, आप गिन लीजिएगा, ही, हीना नीना सॉरी, अ, हलीना की रब से फरियाद से, तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं। ठीक है, समझ में आ गया है? यस सर, आगे बढ़ जाता हूं। अगला क्या है, अगला है देख ले भैया, यहां पे आपको बताइए ऊपर से नीचे चल रहे हैं। अब मैं पूरा periodic table एक बार दिखा देता हूं। एस ब्लॉक के अंदर आप ऊपर से नीचे जाएंगे तो साइज क्या होगी, बढ़ेगी। ऊपर से नीचे जाएंगे तो साइज बढ़ेगी। तो चलो भैया तुरंत लगा लेते हैं कि यहाँ पे एस ब्लॉक के अंदर निश्चित रूप से इस तरीके से साइज बढ़ती है, कोई दिक्कत नहीं है, साइज बढ़ रही है। यहां पर आइए भैया, ध्यान दीजिएगा, जब कभी भी बोरॉन फैमिली आ जाए तो सावधानी, अगर यहाँ पे सावधानी हटी दुर्घटना घटी वाली कहानी है, ये पूरे periodic table के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको क्या देखना है, पहले सिंपली आपको लगा देना। आप क्या सोच रहे होंगे कि ऊपर से नीचे जाएँगे तो बढ़ेगा, आप निश्चित रूप से ऐसा सोचने के हकदार हैं, सही भी सोच रहे हैं। लेकिन एक यहाँ पे उल्टा कार्यक्रम क्या होता है, गैलियम और एल्युमिनियम में, गैलियम और एल्युमिनियम में किसका ज्यादा है भैया, एल्युमिनियम का ज्यादा होता है, ठीक है जी। इनमें दोनों में किसका ज्यादा है, एल्युमिनियम का ज्यादा होता है साइज। तो ये बात हमेशा दिमाग में होनी चाहिए, इसमें कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है किसी को। अब इसका रीजन आपके दिमाग में आएगा, भैया रीजन क्या है, तो वो समझ लीजिए। गैलियम और कैल्शियम के बीच में पहली बार एंट्री कौन मारता है, three D series, three D series entry मारता है। या आप क्या करिए, गैलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए तो वहां पर मिलेगा थ्री डी टेन, और जो आपके ये दस इलेक्ट्रॉन है वो डी सबसेल के अंदर चले गए, और ये डी सबसेल के अंदर के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये मेरे भाई नहीं करते अच्छी सील्डिंग, इस वजह से आउटर सेल पर बैठा जो इलेक्ट्रॉन है वो उनको खींच करके अंदर ला देता है न्यूक्लियस ऑफ गैलियम। समझ में आ गया? इसलिए इसकी साइज क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है। इसको क्या बोलते हैं भैया, इसको बोलते हैं कि यहां पर डी ऑर्बिटल क्या, डी ऑर्बिटल की पुअर सील्डिंग की वजह से ये कहानी हो रही है, है ना। इसको डी कॉन्ट्रैक्शन नहीं बोलते, ये लाइन कहीं भी मेंशन नहीं किसी भी बुक में ऐसे, अ, क्योंकि लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन पढ़ते हैं तो इस हिसाब से लोगों ने डी कॉन्ट्रैक्शन बना लिया, ऐसा कोई शब्द नहीं है। सिंपली आपको बोलना है थ्री डी के अंदर जो प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन है उनके अंदर पुअर सील्डिंग है और पुअर सील्डिंग की वजह से ये साइज छोटी दिखती है। दैट्स इट, इतनी ही बात जाननी है हमें, ठीक है। ओके, अब अगला देख लेते हैं भाई, यहाँ पे अगली चीज देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है भाई, कार्बन, यहाँ पे नॉर्मल चीज है, नीचे जाने पर साइज बढ़ेगी, नीचे जाने पर साइज बढ़ेगी, यहाँ पर भी क्या है, नीचे जाने पर साइज बढ़ेगी, और कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। तो आपको दिख गया होगा, आपको अब समझ में आ गया होगा कि भैया एटॉमिक रेडियस में हमें क्या करना है, ऊपर से नीचे जाने पर बढ़ाना है इस तरीके से। बस एक ही जगह सावधानी बरतनी है, वो कहाँ पे, यहाँ पे बरतनी है। तो मैंने शायद समझा दिया है, अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ओके, अब आगे आ जाते हैं, next one is lanthanide contraction. Lanthanide contraction नाम से मतलब निकालिए, क्या लिखा है, लैंथेनाइड के अंदर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, साइज घट रही है। लैंथेनाइड क्या होता है बताइए, आपसे पूछता हूं, लैंथेनाइड क्या होता है? सर सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक जाना लैंथेनाइड होता है। सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक जाना क्या है भैया, ये लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन है। और यहां पे आप क्या चल रहे हो, आप लेफ्ट से राइट चल रहे हो। लेफ्ट से राइट चलने पर निश्चित रूप से साइज घटेगी, ये तो सिंपल सा प्रोसेस है, लेकिन ना साइज बहुत जल्दी जल्दी घटती है। मतलब, अ, कि आप ऐसे समझिए कि हंड्रेड है तो दूसरा बगल वाला नाइन्टी फाइव हो जाता है, अगला नाइन्टी हो जाता है। तो ये जो रैपिड घटना है उसका रीजन होता है एफ ऑर्बिटल की पुअर सील्डिंग। क्या होता है भैया, इसका रीजन क्या है, poor shielding of, poor S H I E L D I N G, poor shielding of F orbital, एफ ऑर्बिटल के पुअर शील्डिंग की वजह से ये लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन हमें देखने को मिलता है। इतनी बात समझ में आ गई? यस, अगला देख लेते हैं। हाँ, अगला एक चीज है कि लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन को पढ़ें उससे पहले आपको ये जानना है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ इनका क्या होगा। बताइए, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन समझने के लिए भैया पहले हमें क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चाहिए। तो एल ए एच एफ, ठीक है, अगला क्या है, एक ले लेता हूं मैं ए सी, अगला ले लेता हूं मैं आर एफ। यही होता है क्या? यही होता क्या मेरे भाई? यहां पे क्या हो जाएगा? एच एफ। बीच में कौन आता है? बीच में यहां पे क्या आता है भैया? सीरियम से ल्यूटेशियम, और यहां पर कौन आता है भैया? यहां पर आता है थोरियम से लॉरेंसियम। तो इनका आपको क्या पता होना चाहिए भैया? Electronic configuration, basic electronic configuration आपको इनका आना चाहिए। क्या निकाल ले जाएंगे? जो आपको मेथड सिखाए गए हैं क्या आप उनका इससे निकाल ले जाएंगे? इन सबके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लिए, चलिए ठीक है, ओके सर निकाल ले जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसका आप निकाल ले जाइएगा जो मेथड मैंने आपको सिखाया हुआ है। अगर आप इसकी बात करें तो आपको पता होना चाहिए लैंथेनम कब आता है। लैंथेनम आपको दिखता है कि जेनो, जेनॉन के जस्ट बाद आ रहा होता है ना, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। जेनॉन के बाद ही आएगा ना, जेनॉन का कितना होता है 54, इसके बाद इसका कितना होता है 57। निकाल ले जाएंगे सर, निकाल तो ले जाना चाहिए। अच्छा जी आ जाइए, देख के बता देता हूँ एक, आप लिख लीजिए जेनॉन, इसके बाद बताइए क्या होगा। इसके बाद होगा यहाँ पर फाइव एस, फाइव एस होगा क्या, क्या सिक्स एस होगा? बताइए कौन से में होगा ये, कहां पर पाया जाएगा? सर ये सिक्स एस होता है। अच्छा जी, तो ये हो जाएगा सिक्स एस, ठीक है, सिक्स एस टू हो जाएगा। इसके बाद लैंथेनम की शुरुआत होती है तो वहां पर हो जाएगा फाइव डी वन, है ना, इसमें तो सिक्स डी, ये हो जाएगा five D one, six S two five D one. इतनी बात ठीक है क्या? Six S two five D one, ठीक है। हाँ पंकज सर पढ़ाएंगे ऑर्गेनिक chemistry, सही बात बोल रहे हो, ठीक है। तो इसका लिख ले जाइएगा, मैं आपके लिए लिख करके लाया था कि ये काम आपके लिए है, ठीक है, ओके। आप देखिए फोर एफ सीरीज यहाँ से यहाँ तक होती है, आप लेफ्ट से राइट जाते हो तो आपको क्या देखने को मिलता है, आपको ये देखने को मिलता है कि भैया यहाँ पे साइज लगातार घट रही है और इसी घटने को लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कह रहे हैं। और ज़्यादातर मतलब ये जो साइज होती है वो जल्दी जल्दी घटने लग जाती है, रैपिडली घटती है। उसका रीजन होता है कि इनका जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि यहाँ पे फोर एफ ऑर्बिटल इन्वॉल्व है। फोर एफ ऑर्बिटल अगर इन्वॉल्व है तो निश्चित रूप से वहां पे पुअर शील्डिंग हो रही है। अगर पुअर शील्डिंग हो रही है तो न्यूक्लियस आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन को अंदर की तरफ खींच के रखेगा, अगर रखेगा तो साइज छोटी हो जाएगी और इसी को लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। सिंपल बात जाननी है। अब आ जाइए डी ब्लॉक में, हम एक बार साइज देख लेते हैं। देखो ऊपर से नीचे जाएंगे तो क्या होता है बताइए, स्कैंडियम, यट्रियम एंड लैंथेनम में नीचे जाने पर साइज, नीचे जाने पर साइज क्या होती है, बढ़ती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिक्कत शुरू हो जाती है यहाँ पे टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम में। एक, एक चीज चेक करना, देखो ये कितना है 39, ये कितना है, ये कितना है भाई 57। तो यहाँ पे आपने 18 जोड़ा, लेकिन आपने यहाँ पे कितना जोड़ा हुआ है 32 जोड़ा हुआ है। 32 क्यों जोड़ा हुआ है, क्योंकि बीच में सीरियम से लेकर के ल्यूटेशियम तक लोग प्रेजेंट थे। अब एक चीज का ख्याल रखना, अब लैंथेनाइड की कॉन्ट्रैक्शन का इफेक्ट जो है यहां पर दिखाई देगा। लैंथेनाइड के एंट्री की वजह से यहां पर इनकी साइज करीब करीब सेम हो जाती है। लैंथेनाइड के एंट्री की वजह से क्यों हुआ अब मैं समझाता हूं। मान लो इसकी 100 साइज थी, मान लो 100 साइज थी, अब फिर हुआ क्या, इसकी कितनी होगी, मान लो 99, लेकिन ये 99 के बाद 14 टाइम कम होता जाएगा, क्योंकि आप लेफ्ट से राइट जा रहे हो, 14 एलिमेंट्स बीच में मिलेंगे, तो अगर वो लगातार कम होता जाएगा तो ये साइज इतनी कम हो जाती है कि वो ऊपर वाले के बराबर हो जाती है। तो इस वाले के लिए रीजन क्या है, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। और लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का क्या रीजन है, poor shielding of F orbital. तो यहां पर दोनों की साइज क्या होगी, बराबर। लेकिन इन दोनों की अगर हम बात करें तो नॉर्मल ट्रेंड लगाना, क्योंकि यहां पर और किसी की एंट्री तो हो नहीं रही है, तो ऊपर से नीचे जाएंगे तो बड़ा होगा। तो यही चीज हमें देखने को मिलती है। यहां पे तो आप सिंपल सी कहानियां बताएंगे, ठीक है जी, यहां पर तो आप सिंपल सी कहानियां बताएंगे कि ये होगा। बाकी में जो नीचे है, नीचे की साइज करीब करीब सेम होती है। मैं आपको बता दूं बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इन पर, बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इवन JEE Advanced ने एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि एजी और एयू का जो साइज है, एटॉमिक साइज, वो करीब करीब सेम है, क्यों? उसका रीजन वहां पे था कि वहां पे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, वहां पे पुअर एफ ऑर्बिटल की सील्डिंग हो रही है, एफ ऑर्बिटल की पुअर सील्डिंग हो रही है, इस वजह से ऐसा देखने को मिलता है। तो क्या आपके दिमाग में ये पूरा का पूरा डी ऑर्बिटल एक बार में छप चुका है? क्योंकि देखो यार, सब कुछ पढ़ लोगे तो पेपर में ज्यादा से ज्यादा कहां से पूछेगा, इन्हीं में से कोई ऑर्डर पूछ लेगा, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और अक्सर पेपर में ये भी दिखाई देता है Z R and H F, Z R and H F का साइज सेम क्यों है, इन पर क्वेश्चंस आते हैं। आ जाइए अगला देख लेते हैं, आयनिक रेडियस की बात कर लेते हैं। अब आयनिक रेडियस में आयंस दो तरीके के होते हैं, एक है कैटायन, एक है एनायन, है ना। कैटायन कैसे बनता है? कैटायन ऐसे बनता है कि भैया एक एटम है न्यूट्रल, उससे उसके ऊपर आपने एनर्जी डाली, उससे इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, तो वो क्या हो जाएगा, कैटायन बन जाएगा, खोपड़ी पे अपने पॉजिटिव चार्ज ले लेगा, ठीक है जी। एग्जाम्पल के तौर पे आप ले लीजिए बेरिलियम। बेरिलियम से आप क्या करिए, एनर्जी डालिए, एक इलेक्ट्रॉन निकाल दीजिए, बेरिलियम प्लस बन जाएगा। बेरिलियम प्लस से एक इलेक्ट्रॉन और निकाल दीजिए तो बेरिलियम टू प्लस बन जाएगा। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है ना किसी को। अच्छा एक चीज और भी बताइए, आपसे पूछता हूं, अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है तो वहां पर एटॉमिक साइज या यहां पर बोलोगे आयनिक साइज, यहां पे क्या बोलोगे, आयनिक साइज बढ़ेगा या घटेगा? आयनिक रेडियस जो होगा वो बढ़ेगा या घटेगा? तो आप कहेंगे आयनिक रेडियस भैया जी घट जाएगा, है ना। अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो आयनिक रेडियस घट जाएगा। और इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को इस तरीके से आप लिख सकते हैं भाई, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज को आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि आपका जो प्रोटॉन नंबर है divide by number of electron, इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी से कैलकुलेट नहीं होता, ये क्या है, ये समझिए ये करीब करीब इक्विवेलेंट है, ठीक है, समझाने के लिए। अब बताइए बेरिलियम के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने, बेरिलियम के पास टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं भैया? चार, चार इलेक्ट्रॉन चार प्रोटॉन, तो फोर बाई फोर, यहाँ पे तो वन आ गया। यहाँ पे आप बोलेंगे फोर होगा इसका जेड, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक घट गया तो क्या हो जाएगा तीन, क्योंकि आपने एक इलेक्ट्रॉन निकाल लिया। यहाँ पे फोर, फोर बाई कितना हो जाएगा टू, यहाँ पे कितना हो जाएगा फोर बाई टू। तो आप क्या देख रहे हो, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज घट रहा है। अगर इधर से इधर जाने पर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज घट रहा है तो atomic size, sorry ionic radius जो होगी वो क्या हो जाएगी, घटती हुई नजर आएगी। तो सबसे कम किसका होगा, बेरिलियम टू प्लस का, फिर किसका होगा, बेरिलियम प्लस का, फिर किसका होगा, बेरिलियम का। ये बात समझ में आ गई है क्या? यस सर। अगला देख लेते हैं, एनायन की बात कर लें। एनायन क्या होता है भैया, आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन देना है किसी न्यूट्रल एटम को, वो रिसीव करेगा अपनी खोपड़ी पर नेगेटिव चार्ज लेकर के आएगा। एग्जांपल के तौर पे ऑक्सीजन ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन रिसीव किया, वो बन गया ओ नेगेटिव, और एक इलेक्ट्रॉन इन्होंने रिसीव किया तो वो बन गया ओ टू नेगेटिव। मामला क्लियर है? यस सर। यहां पर भी आप चाहें तो इसी तरीके से जेड इफेक्टिव निकाल के देख सकते हैं। यहां पर आठ प्रोटॉन आठ इलेक्ट्रॉन का कहानी है। यहां पे आठ प्रोटॉन तो है लेकिन एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होने की वजह से नाइन हो जाएगा, ये एट डिवाइड बाई टेन हो जाएगा। तो बताइए यहां से यहां जा रहे हैं तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या हो रहा है, यहां से यहां जाने पर कम हो रहा है। अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज कम हो रहा है तो उसका आयनिक रेडियस आपको ज्यादा देखने को मिलेगा, तो ओ टू नेगेटिव ज्यादा होगा with respect to O negative and O. तो हम ये कह सकते हैं कि जो न्यूट्रल एटम होता है वो अपने एनायन से कम साइज का होता है और जो आपका, अ, न्यूट्रल एटम है वो अपने कैटायन से बड़े साइज का होता है। इतनी बात ठीक है? बोलो भाई, इतनी बात ठीक है? इतनी कहानी दिख रही है क्या? ओके, साइज थोड़ा बड़ा करते हैं लिखने की, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर मामला ये दिख रहा है यहां तक, कोई दिक्कत तो किसी को नहीं है? नहीं है सर। अगला देख लेते हैं। एक चीज होती है आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज, आप शायद जानते होंगे। आइसो शब्द लगाते हैं मतलब सेम, इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉन, तो सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जब स्पीसीज के अंदर होंगे तो उसको बोला जाएगा आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने ये प्रस्तुत किए गए हैं इतने लोग, इनमें आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालना। बताइए, न्यूट्रल नाइट्रोजन के अंदर सात इलेक्ट्रॉन, तीन और पा गए तो कितने हो गए भैया, दस इलेक्ट्रॉन। ठीक है, यहां पर क्या लिखोगे, ऑक्सीजन के पास, यहां पे जो ऑक्सीजन है उसके पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऑक्सीजन के पास होते हैं आठ इलेक्ट्रॉन, और दो और पा गए तो ये हो जाएंगे दस इलेक्ट्रॉन। फास्फोरस की बात करें तो नाइन और एक और पा जाएंगे तो ये भी दस इलेक्ट्रॉन। सोडियम के पास ग्यारह थे, एक निकाल दिया तो दस इलेक्ट्रॉन। यहां पर क्या है, बारह थे, दो निकाल दिया तो दस इलेक्ट्रॉन। एल्युमिनियम के पास तेरह थे, तीन निकाल दिए तो दस इलेक्ट्रॉन। सब में दस दस इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं। ये आपने क्या लिखा है, ये आपने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लिखे हैं। ये आपने क्या लिखा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लिखा है। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? किसी को दिक्कत तो नहीं है? नहीं है सर। अब प्रोटॉन्स की बात करें तो बताइए प्रोटॉन्स कहां पे ज्यादा है? सर प्रोटॉन एल्युमिनियम में ज्यादा है। तो आप बताइए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम है, लेकिन यहां पे अगर प्रोटॉन ज्यादा है तो क्या होगा, साइज छोटी होगी। साइज क्या होगी, छोटी होगी। तो साइज का ये ऑर्डर देखने को मिलता है, साइज का ये ऑर्डर देखने को मिलता है। तो अब आपको कोई बोले कि साइज का ऑर्डर बताइए तो आप इस तरीके से बताएंगे। तो जब कभी भी आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज आपके सामने दिया जाए तो उस समय आपको सिर्फ क्या देखना है, एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर देख लीजिए, जेड जहां पे ज्यादा होगा क्योंकि इलेक्ट्रॉन नंबर तो अब सेम हो चुके हैं, तो निश्चित रूप से वहां पे साइज छोटी हो जाएगी।
इतनी बात ठीक है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को, नहीं होनी चाहिए। अगला देखते हैं, ये क्वेश्चन आप तुरंत बताएंगे, सारे के सारे लोग इस क्वेश्चन का जवाब तुरंत बताएंगे। क्या लिखा है, नाइट्रोजन पर थ्री नेगेटिव, ओ नेगेटिव, ओ पर टू नेगेटिव, एफ नेगेटिव। अभी बता दिया मैंने इस चीज को वैसे तो। चलिए बताइए, ये थ्री नेगेटिव, ऑक्सीजन पे नेगेटिव, दिस वन इज, अभी पढ़ा था हमने कि ये क्या है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक, और इनके अंदर क्या होते हैं मेरे भाई, दस इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर दस इलेक्ट्रॉन हैं तो अब, अब आपको सिर्फ जेड चेक करना है। जेड चेक करिए कहां पे होगा, जेड ज्यादा कहां पर होगा। जेड मतलब एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन यहाँ पे नाइन है, यहाँ पर एट है और यहाँ पर सेवन है, जबकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो सेम थे। इसका मतलब यहाँ के केस में इसकी साइज क्या आएगी, छोटी आएगी, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा प्रोटॉन है तो वो बाहर के इलेक्ट्रॉन को खींच के अंदर ले आएगा, और अगर अंदर ले आएगा मेरे भाई तो साइज छोटा होना ही है, है ना। यहां पर ऐसा मत सोचना, कई बच्चे ऐसा सोचना डर जाते हैं, अरे भाई यहाँ पे नंबर्स लिखे हुए हैं, मुझे थोड़ी ना याद है कि किसका क्या होता है। अरे भाई वो ऐसा पूछ ही नहीं रहा है, आपको ये ट्रेंड देखना है, सबसे ज्यादा फिर उससे कम, उससे कम, ये रहा। कितनी आसान सी बात है, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया था, बहुत अच्छी बात है। आगे देख लेते हैं ये क्या लिखा है, जल्दी जवाब दीजिए। Z R N H F have almost equal atomic and ionic radii. The reason is, the reason is this one. ऐसा आपको ए जी ए यू जो कुछ भी कहानी लिखी हो कि लिखा हो कि ऐसा इन दोनों के बीच में सेम है, तो आप हमेशा चेक कर लो। जब कभी भी आपको four D and five D series के साइज के बारे में बोला जाए और उनके क्या बोला जाए कि उनकी साइज सेम है, तो निश्चित रूप से वहां पे लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन ही होगा, है ना भाई। लेकिन, लेकिन ध्यान कहां रखेंगे, सकीला में याद रखेंगे, सकीला, है ना, ये रहा सकीला। सकीला कहां रहती है, एसी में, इसीलिए इसके नीचे एसी आता है। अच्छा जी देखिएगा सकीला में क्या है, नॉर्मल ट्रेंड। सर यहां पे नॉर्मल ट्रेंड क्यों आया, आप तो कह रहे थे कि ये लगाना है। अरे मेरे भाई इसके पहले देखो लैंथेनम के बाद ही तो लैंथेनाइड आता है। अरे लैंथेनम के बाद लैंथेनाइड आता तो सारा खेल किधर, अरे भैया लैंथेनाइड के एंट्री के बाद हुआ है, उसके पहले तो जो टेंडेंसी जो ट्रेंड चलते रहे हैं वही ट्रेंड हमें फॉलो करनी है। अरे बोलो यार मामला क्लियर है कि नहीं है? एकदम क्लियर है। मैं आपको बता दूं कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपने इस तरीके से पढ़ा है तो, ठीक है। आइए ओके ओके अगला देख लेते हैं। ये क्वेश्चन करिए ग्रुप नंबर थर्टीन। मैंने बताया था कि यहां पे थोड़ा सा सीरियस होने की बात है, है ना। आपको क्या बताया था गया था सर, आपने कुछ ऐसा बताया था कि बैगन, आलू और गाजर को क्या करना है, इंटरमिक्स करना है भाई। गाल, अ, गाजर और आलू को इंटरमिक्स करना है, तो पहले ला दो गाजर फिर आएगा आलू, ठीक है। बैगन आलू गाजर इन थैला, इन थैला, ऊपर से नीचे आएंगे तो बढ़ेगा साइज, तो this is the atomic radius, ठीक है। उसका रीजन क्या बताया था, थ्री डी के अंदर प्रेजेंट दस इलेक्ट्रॉन, वहां पर हो रहा है पुअर डी सील्डिंग, डी कॉन्ट्रैक्शन जैसा कोई चीज दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता। अगर आपने पढ़ा है तो उसको छोड़ दीजिए, वो पेपर में वो चीजें नहीं आती, ठीक है। सिर्फ ये बोलना है पुअर सील्डिंग हो रही है, दैट्स इट।
ओके, अच्छा अब आगे आते हैं आयनाइजेशन एनर्जी पे। बताइए क्या होती है आयनाइजेशन एनर्जी। कोई एटम है, न्यूट्रल है, अकेला है, घूम रहा है कहां पे, गैसियस फेज में, है ना, एक विचरण कर रहा है, बाबा आदमी, है ना। हुआ क्या है कि उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन आ, सॉरी एनर्जी आकर के गिरी, और एनर्जी गिरने के बाद उसके आउटर सेल से इलेक्ट्रॉन जंप करके इनफाइनाइट की तरफ चला गया, ठीक है। तो बोला जाएगा कि ये जो काम हुआ है ना, इसको बोलते हैं आयनाइजेशन होना। और जो एनर्जी लगी है उस इलेक्ट्रॉन को हटाने में, वो आयनाइजेशन एनर्जी बोली जाएगी, लेकिन तब बोली जाएगी जब वो मिनिमम एनर्जी हो। उससे कम एनर्जी देकर के अगर आउटर सेल से इलेक्ट्रॉन नहीं हट रहा तो वो एनर्जी आयनाइजेशन एनर्जी बोली जाएगी। तो मतलब कि minimum energy required to remove an electron from an isolated gaseous atom, अकेला विचरण करने वाला, घूमने वाले एटम से आप निकालेंगे। और ऐसा क्यों लिखा जाता है? क्योंकि आपको डेफिनेशन आइडियल बनानी पड़ती है, है ना। गैस में ही तो जो हमारे एटम्स होते हैं वो दूर दूर होते हैं, तो उनके अलग होने का, आइसोलेट होने का चांस ही वहीं पे बनता है। कहानी क्लियर है? यस सर क्लियर है। चलिए बताइए। अच्छा एक बार आप बताइए कि अगर मान लीजिए आप लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं भाई, है ना, तो बताइए क्या होगा? जेड इफेक्टिव बढ़ता है क्या? Yes sir, effective nuclear charge बढ़ता है। अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ता है और सेल नंबर तो सेम है, तो आप क्या बोलोगे कि जो न्यूक्लियस है वो आउटर सेल पर बैठे इलेक्ट्रॉन को ना बहुत तगड़े तरीके से अंदर खींच रहा है। इसका मतलब force of attraction valence shell पर प्रेजेंट इलेक्ट्रॉन के साथ ज्यादा है। और अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वहां पे ज्यादा है, ध्यान देने कृपया, अगर वहां पे ज्यादा है तो आप क्या बोलेंगे, बाहर से हमें बहुत ज्यादा एनर्जी लगा करके वो इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, मतलब कि आयनाइजेशन एनर्जी वहां पर ज्यादा होगी। तो लेफ्ट टू राइट जाने से आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, ज्यादा होती है। क्यों होती है, रीजन समझ में आया। अच्छा जी एक चीज और है, लेफ्ट टू राइट गए अभी, अभी टॉप से बॉटम की तरफ भी तो जाना है, अभी टॉप से बॉटम की तरफ भी तो जाना है। जब आप टॉप से बॉटम की तरफ जाते हैं, नए नए सेल जुड़ते जाते हैं, एटॉमिक साइज बढ़ती जाती है। एटॉमिक साइज बढ़ती गई मतलब आपके न्यूक्लियस और वैलेंस सेल के बीच की दूरी बढ़ गई। अगर दूरी बढ़ गई तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन घट गया। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन घट गया किसके बीच में? अरे न्यूक्लियस और वैलेंस सेल पर बैठे हुए इलेक्ट्रॉन के बीच में। और अगर घट गया तो बाहर से कम एनर्जी देकर भी उसको आप निकाल सकते हैं। मतलब यह है कि टॉप टू बॉटम जाते हैं, एटॉमिक जो रेडियस है वो बढ़ती जाती है, इसलिए हम क्या बोलते हैं, आयनाइजेशन एनर्जी यहां पे घटती जाती है। इसमें कोई शक, किसी को संदेह तो नहीं है, नहीं होना चाहिए। चलिए periodic table में हम देखते हैं, ऊपर से नीचे जाएंगे तो क्या होगा, आयनिक साइज बढ़ेगी तो क्या हो जाएगा, आयनाइजेशन एनर्जी कम हो जाएगा। तो यहां पर आपको सबसे कम आयनाइजेशन एनर्जी किसकी मिलती है, सीजियम की मिलती है। और इसीलिए सीजियम को किसमें लगाया जाता है, सोलर पैनल्स में लगाया जाता है, ताकि वहां पर कौन सा इफेक्ट हो सके वो आप लिख के बताएंगे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट अच्छे से हो सके, ताकि इलेक्ट्रॉन जल्दी इजेक्ट हो सके। अच्छा जी अगला देखते हैं, यहां पर भी वही सेम कहानी है, वही सेम कहानी लगानी है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, बताइए बेरिलियम और लिथियम में ज्यादा किसका होगा? बेरिलियम और लिथियम में ज्यादा किसका होगा?
बताइए बेरिलियम और लिथियम में ज्यादा किसका होगा? तो आप कहेंगे भैया बेरिलियम में जब देखो भैया लास्ट में सल्फर, सॉरी जो आपका एस ऑर्बिटल उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, यहां पर एस में एक इलेक्ट्रॉन है, तो आप ये कहेंगे कि भैया यहां पे पूरा भरा हुआ है, तो यहां से निकालना बड़ा कठिन काम है। कठिन काम मतलब आयनाइजेशन एनर्जी का ये ऑर्डर आएगा, मतलब कि आयनाइजेशन एनर्जी का ये ऑर्डर आएगा। तो इस तरीके से आप क्या बोलते हैं, ग्रुप वन और ग्रुप टू में ग्रुप टू को भैया परेशान करना कठिन काम है, क्योंकि उनका इलेक्ट्रॉन तो भैया खुश प्रसन्न बैठा हुआ है एस ऑर्बिटल के अंदर। समझ में बात आ गई है? तो उसका इलेक्ट्रॉन निकालना आपके लिए कठिन होगा। यस सर, समझ में तो आई है कुछ, सब फील्स आ रहा है। अच्छा जी, अब अगला देखें, मैंने बोला था जब जब आपको बोरॉन दिखे आपको सावधान रहना, कहां कहां पे, एटॉमिक रेडियस और आयनाइजेशन एनर्जी के केस में। तो यहां पर सावधानी अगर हटी तो दुर्घटना तुरंत घटी मेरे भाई, ठीक है। यहां पर कैसे याद करेंगे, याद करा देता हूं अभी, ठीक है, तुरंत याद करें इसके आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर कैसे याद करेंगे, अप, क्या याद करेंगे, अप फिर डाउन फिर अप फिर डाउन, क्या है ये, up down up down up down. तो आप बोलेंगे कि अगर हम ये कब की बात कर रहा हूं, अगर दो लोगों के बीच में देखा जा रहा है, इस तरीके से दो दो लोगों के बीच में देखा जा रहा है, तो इस तरीके से आप बोलेंगे कि बोरॉन का ज्यादा होता है with respect to aluminium, aluminium और गैलियम में ज्यादा होता है गैलियम का। सवाल आता क्यों ज्यादा है भैया, इनमें बताइए, एल्युमिनियम और गैलियम में गैलियम का ज्यादा क्यों है? आप कहेंगे, आप सोच के देखो मेरे भैया, गैलियम के अंदर 31 प्रोटॉन, यहां पे 13 प्रोटॉन, और साइज वाइज आप देखो तो गैलियम छोटा। अरे साइज वाइज गैलियम छोटा और प्रोटॉन नंबर ज्यादा, तो यार आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होने का अरे पूरा पूरा चांस है। बोलो मामला ठीक है क्या? अरे बोलो भाई मामला ठीक है क्या? यस सर, मामला ठीक लग रहा है यहाँ पे, क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत किसी को नहीं होनी चाहिए मेरे भाई, ठीक है। ओके, अब अगले पे चलते हैं। अच्छा, यहाँ पे, यहाँ पे हमने क्या बताया था, क्या होता है मेरे भाई, ये मैं हटा दे रहा हूं, ठीक है। यहां पे मैंने क्या बताया था कि यहां पे देखो भैया गैलियम और कैल्शियम के बीच में पहली बार थ्री डी सीरीज एंट्री मारती है, पहली बार थ्री डी सीरीज एंट्री मारती है, तो ये करिश्मा देखने को मिलता है। और यहां पर देखें, यहां दोनों में देखें भैया बेरियम और टीएल के बीच में पहली बार फोर एफ सीरीज एंट्री मारती है। क्या? फोर एफ सीरीज। जब पहली पहली बार एंट्री होती है ना, तो भैया जी क्या है, क्या है पहली पहली बार, जब पहली पहली बार तैयारी कर रहे थे आप किस चीज़ की, आईआईटी की, तो सोचिए अपने जोश, जुनून और जज्बे को, तो वही वाली कहानी है, पूरा उथल पुथल मचाने की आपकी औकात थी, क्षमता थी, है ना, आज भी है। हालांकि यहाँ पर क्या है, पहली बार एंट्री लिया है किसी एफ ऑर्बिटल ने, तो क्या हुआ भैया, ये उथल पुथल मचा है, यहाँ पर भी उथल पुथल मचा है, तो आप क्या बोलेंगे, यहाँ पर तो रीजन है कि डी ऑर्बिटल के, डी ऑर्बिटल की पुअर शील्डिंग की वजह से, यहाँ पर क्या है रीजन दोगे कि टीएल का ज़्यादा क्यों हो गया, तो आप कहेंगे फोर एफ के अंदर फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स मौजूद थे, मतलब कि वहां पर क्या हो सकता है, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन होने का चांस है, पुअर शील्डिंग होने का चांस है, इस वजह से ये वाली चीज उल्टी मिलती है। क्लियर है कहानी? क्लियर है कहानी? कोई दिक्कत तो नहीं है?
आइए यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पर क्या है भैया, यहाँ पर आप बात करें तो नॉर्मल चलेंगे, ऊपर से नीचे जाएंगे कम होगा, कम होगा, कम होगा, लेकिन यहाँ पर क्रांति है, ये दो जगह, ठीक है। अब मैं इसको यहीं पे याद करा देता हूं। देखो यहां पे तो स्विच किया डी ऑर्बिटल की वजह से, यहां देखोगे ना आपको दो जगह करना पड़ेगा, पूरे पी ऑर्बिटल में आपको दो जगह करना पड़ेगा। देखो नॉर्मल पहले आपको बना के दिखा देता हूं, बाकी आपको नॉर्मल बनाना है भाई। नीचे जाने पर कम होगा, नीचे जाने पर कम होगा, कोई शक नहीं है भाई इस बात पे, कोई शक नहीं है इस बात पे। ऊपर से नीचे जाएंगे तो कम ही होगा, लेकिन दो जगह ये चीज देखने को क्यों मिलती है तो आप कहना इसका रीजन है, अरे ये क्यों दो जगह देखने को मिलती है, और जबकि यहां डी वाले केस में एक ही जगह देखने को मिलती है, इसका रीजन है कि जो एफ ऑर्बिटल है ना उसकी पुअरेस्ट शील्डिंग है, मान लो, है ना, पुअरर शील्डिंग है विद रिस्पेक्ट टू डी, इस वजह से इसका इफेक्ट दो जगह दिखाई देता है, लेकिन डी वाले का इफेक्ट सिर्फ एक जगह दिखाई देता है। तो तुरंत इस चीज को याद कर लें, तुरंत इस चीज को याद कर लें, अभी तुरंत इस चीज को याद कर लें भाई। क्लियर है मामला? यस सर। तो ये आपको पूरा आना चाहिए आयोनाइजेशन एनर्जी। वैसे एक डब्लू ग्राफ पढ़ते हैं, वो भी मैं आपको यहीं पे सिखा देता हूं, है ना। क्या अगर मान लो पूरे फैमिली के लिए पूछ दिया गया तब क्या करोगे? तब आपको डब्लू बनाना होगा। क्या करना होगा? डब्लू बनाना होगा। यहां पे आपको डब्लू बनाना होगा। सर ये डब्लू क्यों बनवा रहे हो, किसके लिए बनवा रहे हो? अरे भैया इस बोरॉन की फैमिली के लिए बनवा रहा हूं। ध्यान देंगे सब लोग, डब्लू में क्या है? टिल्टेड डब्लू है। ये डब्लू किसी मूवी में दिखा था, मूवी का नाम आप ले सकते हैं, ठीक है जी। यहां पर क्या है? बोरॉन। ये कौन है? बोरॉन के बाद एल्युमिनियम, फिर है गैलियम, फिर है इंडियम और फिर आता है थैलियम, ठीक है जी। ये है करेक्ट ऑर्डर। यहां पर देखिए, यहां पर मैंने लिख रखा है आयनाइजेशन एनर्जी और यहां पर आपके एलिमेंट्स लिखे जा रहे हैं, ठीक है। यहां पर आपके एलिमेंट्स लिखे जा रहे हैं, यहां पे आपके एलिमेंट्स लिखे जा रहे हैं, ठीक है। तो इसको इस तरीके से याद करेंगे। यहां पर बताइए कृपया, यहां पे देखिए ये बोरॉन, इसके बाद कौन आएगा? यहां पर लिखिए पहले बोरॉन आएगा, फिर टी एल आएगा। देखिए बोरॉन के बाद टी एल, इसके बाद जी ए, इसके बाद जी ए, जी ए के बाद कौन आएगा? ए एल, ए एल। और इसको याद करने का ये बेहतरीन तरीका है, इससे आप गलती नहीं करते हैं, इससे आप गलती नहीं करते हैं मेरे भाई, अदरवाइज गलतियां हो जाती हैं, अदरवाइज गलतियां हो जाती हैं। तो डब्लू ग्राफ याद करके आप ये बोल सकते हो कि ये ऑर्डर जो दिख रहा है यही आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर है बोरॉन फैमिली के लिए। सर तो आपने ये क्या बताया था अप डाउन वाला? अरे वो दो लोगों के बीच में देखने का तरीका है कि किसका ज्यादा है किसका कम है। इतनी बात क्लियर है? बोलो भाई, इतनी बात क्लियर लग रही है? डब्लू ग्राफ याद हो गया? यस सर याद हो गया। आगे चलते हैं। अरे इतना बड़ा चैप्टर नहीं है ये कि हम ब्रेक लें इसमें यार, ब्रेक की खास जरूरत इसमें नहीं है, ठीक है। अभी तो क्या ही टाइम हुआ है, चलते हैं देख लेते हैं भाई। अब बताइए, चलिए आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताइए, सब लोग बताइए इसमें आयनाइजेशन एनर्जी का कृपया ऑर्डर बताएं। यहां पर आयनाइजेशन एनर्जी का क्या ऑर्डर होगा भाई बताइए, आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बताइए।
मिस्टेक, कुछ मिस्टेक हुआ क्या, एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे क्या हो जाएगा, अच्छा टी एल लास्ट में लिख दिया गया, यहाँ पे टी एल लिख चुका हूँ, यहाँ पे क्या है ये, ओके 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 जी, क्या हो जाएगा, ए एल के बाद आई एन, एकदम सही बताया आपने, एकदम सही बताया आपने, ठीक है। अभी ठीक है, अभी मामला ठीक है क्या एकदम? यस सर, क्लियर है सर, आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा एक चीज बताइएगा, इन सब में हाईएस्ट आयनाइजेशन एनर्जी किसकी नजर आ रही है, सबसे ज्यादा आयनाइजेशन एनर्जी किसकी नजर आ रही है? अरे भैया जब लेफ्ट से राइट आएंगे तो इस वाले फैमिली की सबसे ज्यादा आएगी, और इसमें सबसे ज्यादा किसकी है? अरे भैया किसकी है बोलो भैया, हीलियम की, इसलिए यहां पे हीलियम लिख दीजिए। हाईएस्ट आयनाइजेशन एनर्जी हीलियम की। अच्छा लोएस्ट आयनाइजेशन एनर्जी जब आप यहां की तरफ हो, इस तरफ कहां पे लेफ्ट साइड ऊपर से नीचे जाते हो तो सबसे कम किसकी मिलती है सर? सीजियम की मिलती है। सर फ्रांसियम भी तो है, फ्रांसियम वैसे रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, उसके बारे में पहली बात तो चर्चा ही नहीं होती। दूसरी चीज फ्रांसियम का इसके रिस्पेक्ट में थोड़ा सा ज्यादा ही आता है, ये देखने को मिलता है, ठीक है। फिलहाल आपको जो लिखा गया है उतना ही आना चाहिए, मैंने बताया ना जितना पढ़ा रहा हूं सिर्फ उतने से काम आपका हो जाएगा, ठीक है। तो देखो भैया ये जो पूरी फैमिली है ना, ये इलेक्ट्रॉन देना नहीं चाहती, वो इनर्ट बिहेवियर शो करती है, वो पार्टिसिपेट नहीं करती है भैया किसी रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन देने या लेने में भी। क्लियर है जी? यस सर। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा इसका है और सबसे कम किसका है? सीजियम का है। इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है? यस सर नहीं है। अब आपसे ये एक सवाल पूछा गया था कि लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, ये इनके अंदर ऑर्डर बता दीजिए। चलिए बताइए, इनको याद किया ही होगा आपने। कैसे याद करते हैं कि भैया जहां पे मिल जाए आपको फुली फिल्ड या हाफ फिल्ड, यहाँ पे मिलेगा एस टू, है ना, बाकी में आप लिख लीजिएगा। यहाँ पे क्या मिलेगा? पी थ्री, तो ये हो गया हाफ फिल्ड। यहाँ पे क्या मिलेगा? S two, S two P three, S two P three. यहाँ पे क्या मिलेगा? एस टू, यहाँ टू रहेगा बस, मतलब लिख नहीं रहा हूँ उस चीज़ को, है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा? एस टू पी थ्री, है ना, एस टू पी थ्री। बताइए जहां पे स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, जहां पे स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, क्या वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान है? अरे भैया कोई एटम अपने आप में ही खुद से प्रसन्न है तो उसको इलेक्ट्रॉन वो नहीं चाहता भैया देना, वो खुश है कि भैया हमें इलेक्ट्रॉन देना ही नहीं है, मैं अपने इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करके बैठूंगा, स्टेबल हूं भैया मैं, ठीक है जी। और स्टेबिलिटी क्यों आती है? एक्सचेंज एनर्जी की वजह से। एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपने पढ़ा हुआ ये कहानियां। तो ये तीन जगह देखने को ये चीज मिलती है, है ना। यहाँ पे इनके आयनाइजेशन एनर्जी जितना हम सोचते हैं उससे थोड़ा सा ज्यादा आता ही है, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हम जंप कराएंगे, क्या कराएंगे? जंप। हमें पता है कि लेफ्ट से राइट जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है, लेकिन आपको क्या देखने को मिलता है भैया, ये जो बेरिलियम है वो बोरॉन और कार्बन के बीच में आके लैंड करता है जब हम आयनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर बनाते हैं। तो इसी तरीके से नाइट्रोजन क्या है, हाफ फिल्ड। अगर नाइट्रोजन ऑक्सीजन में पूछा जाए तो आप क्या कहेंगे, नाइट्रोजन कैसा था, हाफ फिल्ड, और ये हाफ फिल्ड नहीं है ना तो फुली फिल्ड है, तो इसका वाले का क्या होगा, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन, इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन मतलब ज्यादा एनर्जी देकर के इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ेगा, इसका मतलब है वहां पे आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा है, ज्यादा है तो ऑक्सीजन से ज्यादा आएगा। किससे ज्यादा आएगा, ऑक्सीजन से ज्यादा आएगा। यहां पर कभी-कभी आपके मन में सवाल गूंज सकता है कि भैया इसको जंप क्यों दिया, यहां की बात तो समझ आ गई, हाफ फील्ड था ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट में, आप इसको आपने आगे कर दिया, आपने इसको बोरॉन से आगे क्यों किया? तो यहां पे समझ लीजिए, यहां पर है भैया S two P one, electron बताइए कहां से निकलेगा? अरे भैया पी वन से निकलेगा। इलेक्ट्रॉन कहां से निकलेगा? पी वन से निकलेगा। आप सोच के देखो, यहां से इलेक्ट्रॉन पी वन से निकलेगा और यहां से इलेक्ट्रॉन एस ऑर्बिटल से निकलेगा, यहां पी ऑर्बिटल से, यहां एस ऑर्बिटल से, और आपको पता है न्यूक्लियस के सबसे करीबी कौन है, एस ऑर्बिटल। तो एस ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन होगा, इसका मतलब उसकी आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होगी विद रिस्पेक्ट टू किसके, जहां पर पी ऑर्बिटल से निकल रहा है। इसको कहते हैं कि इसको हमने सॉल्व किया है पेनिट्रेशन इफेक्ट को लगा करके। तो यहां पर पेनिट्रेशन इफेक्ट की वजह से ये जंप ले रहा है और यहां पे हाफ फिल्ड की वजह से ले रहा है, क्योंकि इसका स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है हमारे नाइट्रोजन का। मामला क्लियर है क्या? सब लोग बताएंगे, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? ये चीज यहां पे जंप कर जाएगी, वो चीज आगे जंप कर जाएगी, ये इन दोनों के बीच में पाया जाएगा, ठीक है। और यहां पर तो आपको पता ही है यार, इसका ज्यादा होता ही है, तो थोड़ा सा और बना दो किस तरीके से ज्यादा होगा, ठीक है। बाकी ऑर्डर आप लिख ले जाएंगे, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। नाइट्रोजन वाला उठ के कहां जाएगा, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के बीच में जाएगा, ये इनके आगे लैंड हो जाएगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना भाई? नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से अगला भी है, अगला भी इसी तरीके से करना है। इसको आप यहां पे लैंड कराएंगे, सेम रीजन देंगे, इसके लिए भी आप क्या करेंगे, सेम रीजन देंगे, ठीक है, इस तरीके से। और क्लोरीन और इनमें पता ही है ज्यादा किसका है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। आप बना ले जाएंगे ना कि हमें बन, ये भी बताना पड़ेगा क्या? ओ भाई साहब, यहां पर हो जाएगा नियॉन, इसके बाद फ्लोरीन, फ्लोरीन के बाद कौन आएगा, नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के बाद आएगा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के बाद कौन आएगा बताओ, कार्बन, और कार्बन के जस्ट बाद कौन आएगा, बेरिलियम, है ना। बेरिलियम के जस्ट बाद कौन आएगा भैया, बेरिलियम के बाद आएगा बोरोन, और बोरोन के बाद आएगा लिथियम। मामला क्लियर है? इसी तरीके से आप नीचे वाला भी बना ले जाएंगे। वेरी गुड, jee 2023 ने सही लिखा है, नाम भी jee 2023 लिख दिया है, वेरी गुड। ओके, अगला देख लेते हैं मेरे भाई, अगला क्या है। अगला मैं आपको डी ब्लॉक की तरफ लेके जाऊंगा। यहां पे आप देखिए, ऊपर से नीचे जाते थे तो क्या पढ़ा था हमने, साइज क्या होती है, बढ़ती है। ऊपर से नीचे जाते हैं तो साइज अगर बढ़ती है तो आप निश्चित रूप से ये कह सकते हैं कि आयनाइजेशन एनर्जी क्या होगी, घटेगी। ऊपर से नीचे जाएंगे तो आयनाइजेशन एनर्जी का क्या ऑर्डर आएगा भैया, आयनाइजेशन एनर्जी घटेगी।
है ना। यहाँ पे तो नॉर्मल टेंडेंसी चलानी है, यहाँ पे कोई दिक-, दुख दर्द परेशानी नहीं है, दुख दर्द परेशानी यहाँ पे आती है इन केसेस में। अब देखो इनके बीच में साइज का नॉर्मल सा ट्रेंड, अ, ट्रेंड था, तो आपने क्या देखा कि यहाँ और यहाँ पे साइज किसका ज्यादा होता है, सर इसका ज्यादा होता है, इसका मतलब इसका आयोनाइजेशन एनर्जी कम आएगा, इसका आयोनाइजेशन एनर्जी कम आएगा। लेकिन इन दोनों में साइज बराबर हो चुका है, ध्यान दीजिएगा, जेड आर और एच एफ का, जेड आर और एच एफ का साइज क्या है, मिस्टेक कहां पे है भाई इसमें सीक्वेंस में, अरे जो बताया हुआ है वो जंप करा के लिख लेना, ठीक है जी। यहां पे देखो यार, जेड आर और एच एफ की बात करें तो दोनों की एटॉमिक साइज सेम है। अगर साइज सेम है तो नंबर ऑफ प्रोटॉन देखेंगे, नंबर ऑफ प्रोटॉन किसके पास ज्यादा है, एच एफ के पास 72 प्रोटॉन्स हैं, तो ये अपने आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन को होल्ड करके बैठेगा, तो यहां से इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन है। मतलब कि आयोनाइजेशन एनर्जी की बात करें तो नीचे आयोनाइजेशन एनर्जी आपको ज्यादा देखने को मिलती है। इतनी बात समझ में आई क्या? इसका भी वही रीजन है भाई, इसका भी वही रीजन है, लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन। ये रीजन दिया जाए लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन बोला जाएगा। लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन क्यों होता है? Due to poor F shielding. इसमें किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है, कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। अगला देखते हैं। अक्सर आप ना यहां गलती कर बैठते हैं, मैं जानता हूं कि आप कर ले जाएंगे बहुत सारे लोग, लेकिन कुछ लोग गलतियां कर बैठते हैं, इसलिए मैं बार-बार इस चीज को लेकर के आऊं। बेरिलियम और बोरोन में बेरिलियम का ज्यादा, मैग्नीशियम एल्यूमिनियम में मैग्नीशियम का ज्यादा, कैल्शियम गैलियम में कैल्शियम का ज्यादा। हमेशा इस बात का ख्याल रखेंगे, इसमें कोई परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। मामला क्लियर है? इसमें भैया देख लो, इसमें यही चीज आएगी, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, आप अक्सर ये चीज गलत कर देते हैं। ओके, अब आ जाते हैं अगले पर। इसमें किसी को दिक्कत तो नहीं है, सब कुछ याद हुआ आयोनाइजेशन एनर्जी का? सर याद तो हुआ है। अब ये क्वेश्चन करिए, ये क्वेश्चन लगाइए तुरंत, मेरे को आंसर बताइए क्या लिखा है। इन्होंने क्या किया है, ए और बी दो एलिमेंट्स लिए और दोनों के एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज रख दिए हैं, और उसके बाद ये जानना चाह रहे हैं कि ए और बी बताइए ग्रुप वन के हैं या ग्रुप टू के। अब इन्होंने खुद बता दिया कि ग्रुप वन या ग्रुप टू में से ही आपको ढूंढना है। फिर आपको ये भी ढूंढना है कि कौन ऊपर है ग्रुप में, कौन नीचे है। इसका अंदाजा कैसे लगाएंगे सर? ऊपर से नीचे जाएंगे, आयोनाइजेशन एनर्जी क्या हो जाती है बताइए सर? आयोनाइजेशन एनर्जी हो जाती है नीचे की तरफ जाने पे कम, तो ऊपर जो होगा उसका ज्यादा होना चाहिए। तो देखो भैया, जो फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी है उसमें ज्यादा किसका दिख रहा है? ए का। इसका मतलब अगर कोई ग्रुप होगा, अगर मान लो कि कोई एक ही ग्रुप के होंगे तो ए ऊपर होगा, बी एलिमेंट उसके नीचे होगा, तभी ऊपर से नीचे जाते वक्त आपको दिख रहा है कि आयोनाइजेशन एनर्जी कम हो रही है। ओके, इतनी बात ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है सर? नहीं है। अब आगे आ जाते हैं, आपको ये पता करना किस ग्रुप के हैं ये लोग। अब देखो यार, ग्रुप पता करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि कहां पे ज्यादा एनर्जी का चेंज दिख रहा है। मतलब कि ये फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी है। फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब क्या होता है कि आपके पास एक एलिमेंट है जो कि न्यूट्रल था, उससे पहला इलेक्ट्रॉन आपने निकाला तो इतनी एनर्जी आपको देनी पड़ी। चलिए मैं आपको बना के दिखाता हूं। ए को जब आपने 899 किलो जूल दिया तब उसने ए प्लस बनाया, मतलब पहला इलेक्ट्रॉन निकाला, और टू प्लस वो तब बना जब आपने 1757 किलो जूल पर, अ, मोल का इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दिया, सॉरी एनर्जी दी आपको।
ठीक है जी, यहाँ पे क्या हो जाएगा one four one four eight four seven, ठीक है जी, यहाँ पे क्या हो जाएगा ए थ्री प्लस, क्या हो जाएगा ए थ्री प्लस, तब बनेगा। ठीक है जी, इसी तरीके से बी को भी लिख लेते हैं, पहले लिख लीजिए तब आपको आराम से समझ में आएगा। इसको बोलते हैं सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी, है ना। बी से क्या बनेगा बी प्लस, यहाँ पे क्या हो जाएगा बी टू प्लस, अगला हो जाएगा बी थ्री प्लस। यहाँ की कंडीशन क्या है भैया, यहाँ के बोला गया कि जब मैं सेवन सेवन थ्री सेवन दूंगा, है ना, तब ये निकल पाएगा पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा निकलेगा वन फोर फाइव जीरो में, अगला निकलेगा seven seven three one kilo joule पर मोल में। बोलो भाई इतनी बात ठीक है, जल्द ही हो जाएगा, डोंट वरी, टॉपिक की चिंता मत करो, टॉपिक हो जाएगा टाइम पे, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया, यस सर ये बात तो समझ में आ गई आराम से, ठीक है। अब एक चीज क्या देखनी होती है, हमेशा दिमाग ऐसी जगह पे जाना चाहिए जहां पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन, ज्यादा एनर्जी का गैप है। एनर्जी का गैप देखना कहां पे है, ये भैया सत्रह सौ है, ये चौदह हजार है, बहुत बड़ा गैप है। और ये गैप कब आएगा, जब इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आ चुका हो और इनर्ट गैस में से वो इलेक्ट्रॉन निकालना पड़ रहा हो, तभी ये चीज संभव है। ये बात समझ में नहीं आई। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए आपने लिया कैल्शियम, क्या लिया कैल्शियम, तो कैल्शियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप कैसे लिखोगे, ऐसे लिखोगे, नियॉन लिखोगे। नियॉन में आपने कितने निपटा दिए, दस, दो बच गए, तो आप क्या लिखते हो थ्री एस टू, यही लिखते हो ना, यस सर। देखो भाई अगर कैल्शियम है मान लो, तो पहला इलेक्ट्रॉन निकाला एस से निकला, दूसरा निकाला फिर से एस से निकला, यहां तक तो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन नहीं था, लेकिन जब दोनों इलेक्ट्रॉन निकल गए तो तीसरा इलेक्ट्रॉन आपको नियॉन से निकालना होगा, और नियॉन की जो आयनाइजेशन एनर्जी है वो भैया ज्यादा होगी। नियॉन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से इलेक्ट्रॉन बहुत कठिनाई से निकलेंगे, तो वहां पे और ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी। इसका मतलब है कि मेरे भैया ए क्या है, ए जो है ग्रुप नंबर टू का है, ए जो है ग्रुप नंबर टू का है, तभी जो है उसका जो थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी है वो टफ हो पा रहा है ना। देखो पहला दोनों तो आसान है, एस से दोनों निकालना तब भी ठीक ठाक था, आसान था, लेकिन नियॉन से निकालना कठिन पड़ेगा। तो ए कहाँ का है मेरे भाई, ए कहाँ का है, आप बोलेंगे ए जो है ग्रुप नंबर टू का है। सिमिलरली आप बोलेंगे यहां पर देखिए, यहां पर भी आपको जंप होता हुआ दिख रहा है, इसका मतलब क्या है कि बी वाला भी सेकंड पीरियड एलिमेंट का, सॉरी सेकंड ग्रुप का होगा, तभी वहां से एस से तो दोनों इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल रहे हैं कम एनर्जी देने से, लेकिन वो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन गेन कर लेगा, तब वहां से निकालना कठिन होगा। इसका मतलब ये भी ग्रुप नंबर टू का होगा। और अब आपको पता चल चुका है कि दोनों ही ग्रुप नंबर टू के हैं, दोनों ही ग्रुप नंबर टू के हैं, और ए ऊपर की तरफ है, बी नीचे की तरफ है। अब इसमें से आप निकाल ले जाएंगे। बोलो भाई, बोलो भाई मामला ठीक है? अरे कौन कह रहा है कैल्शियम, ये कह रहा है कि सर यहाँ पे आर्गन लिख दो। अरे आर्गन का खुद का अट्ठारह होता है, कैल्शियम का खाली बारह ही होता है।
ठीक है जी, इतनी मामला ठीक है, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो कर ले जाओगे, ठीक है, ओके सर। और एक चीज और देखो, जो आपकी फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी होती है देखो कितना कम है, लेकिन सेकंड वाली हमेशा उससे ज्यादा होगी, थर्ड वाली उससे भी ज्यादा होगी, फोर्थ वाली उससे भी ज्यादा होगी, है ना। तो इस तरीके से जितना ज्यादा आप इलेक्ट्रॉन्स निकालते जाते हो, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज वहां पे और बढ़ता जाता है, इस वजह से वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन है, आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ती जाती है। तो यहां पर कोई दिक्कत नहीं होगी। अगला क्वेश्चन आप करेंगे, देखिए among the elements with following, अच्छा इन्होंने क्या किया, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे करके ये सवाल पूछ लिया कि किसका हाईएस्ट आएगा ionization energy. Highest ionization energy आने का मतलब क्या है कि वो क्या हो, आपके ग्रुप वाइज अगर देखा जाए तो ऊपर हो, ग्रुप वाइज हो तो ऊपर हो, नीचे ना हो। नीचे होगा तो क्या होगा, ऊपर से नीचे जाने पर कम हो जाती है आयोनाइजेशन एनर्जी, तो इसका मतलब वहां पे लोअर आएगी वैल्यू, ठीक है। हाईएस्ट कब आ सकती है, जब वहां पे इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन दिख जाए, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन दिख जाए, या तो हायर कब आ सकती है, जब वो हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड हो, जब वो हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड हो, ठीक है, फुली फिल्ड हो, ठीक है, हाफ फिल्ड या फुली फिल्ड हो। क्लियर है मामला? यस सर। तो चेक कर लेते हैं भाई। यहाँ पे देखो, यहाँ पहले देखो, यहाँ पे, अ, third cell, third cell, third cell, third cell, valence shell third है, ये फोर है, फोर है तो निश्चित रूप से क्या होगा आप बताइए, फोर है तो यहां पर निश्चित रूप से क्या होगा मामला, बता सकते हैं क्या? फोर्थ सेल है तो निश्चित रूप से थोड़ा सा क्या होगा, कम होगा ना थर्ड के रिस्पेक्ट में, तो इसलिए आप बोलेंगे कि भैया देखो ये वाला जो है यहाँ पे हाफ फिल्ड भी आ रहा है, देखो थ्री पी थ्री है ना तो हाफ फिल्ड भी आ रहा है, अगर हाफ फिल्ड आ रहा है तो निश्चित रूप से यहाँ पे ज्यादा होगा। क्लियर है मामला? बोलो भैया क्लियर है मामला कि नहीं है? तो यहाँ पे क्या है, इसका मतलब आप अगर मैं आपसे एलिमेंट पूछूं तो आप क्या बताओगे, सर ये तो फॉस्फोरस है, है ना, ये कौन है भैया, ये कौन है, आर्सेनिक। तो फॉस्फोरस आर्सेनिक में किसका ज्यादा होता है, फॉस्फोरस का, इनका तो कम होगा ही यार, ये पी वन लिखे, ये पी टू लिखा हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। मैं ये हटा रहा हूँ, कौन सा सही है भैया, बी ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है। हाँ बहुत लोगों ने भी बताया हुआ है, वेरी वेरी गुड। ओह अच्छा हाँ हाँ <laughs> अब समझ आया, ओके ऑब्वियसली ऑब्वियसली ओके। हम्म, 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 हम्म। ये लिख लेना यार, क्या ही है, आ गया होगा ये चीज़ समझाने के लिए था, ठीक है। ओके आगे देख लेते हैं, ये भी आपको समझ में आ चुका है। अगला देख लेते हैं मेरे भाई, अगला देख लेते हैं, अगला देख लेते हैं। The first ionization enthalpy of the sodium magnesium, ये क्वेश्चन करिए, ये क्वेश्चन करिए, आपके लिए छोड़ दूं या कमेंट कर दीजिए तुरंत। चलिए चलिए, क्या लिखा है, सोडियम मैग्नीशियम सिलिकॉन का उन्होंने वैल्यू दे रखी है और आगे चल के वो एल्युमिनियम के बारे में पूछेंगे, तो ऑर्डर के हिसाब से निकाल के बता दो। चलो चलो भैया बताओ, सोडियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम और सिलिकॉन। बताइए तुरंत यहाँ पे क्या ऑर्डर देखने को मिलेगा। अरे सर अभी तो आपने पढ़ाया था कि मैग्नीशियम वाले को क्या करना है, इन दोनों के बीच में ले जाके रख देना है। इसका मतलब कि सोडियम का कम होगा, फिर एल्यूमिनियम आएगा, फिर मैग्नीशियम आएगा और फिर सिलिकॉन आएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एल्यूमिनियम में, एल्यूमिनियम की जो आयनाइजेशन एनर्जी होगी, एल्यूमिनियम की जो आयनाइजेशन एनर्जी होगी वो कितनी होगी, बोलो भाई, बोलो मेरे भाई। आयनाइजेशन एनर्जी इन दोनों के, इन दोनों से क्या होगी मेरे भाई, कम, लेकिन इस वाले से ज्यादा होगी। इसमें किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी। तो देख लीजिए यही आएगा ऑर्डर, लिख लीजिए। सोडियम का कितना था, सोडियम का कितना था, फोर नाइंटी, फोर नाइंटी सिक्स से ज्यादा, फोर नाइंटी सिक्स से ज्यादा कहां पे लिखा हुआ है, दो जगह लिखा हुआ है। फोर नाइंटी सिक्स से ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन four three seven, four three seven से कम होनी चाहिए, मतलब बी ऑप्शन सही है। कितना आसान था, बहुत सही, बहुत सही। मिल गया क्या भाई जवाब? अब किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं होनी चाहिए मेरे भाई। अच्छा क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन मेरे भाई आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन करते हैं। अक्सर ना सवाल आयनाइजेशन एनर्जी से आते हैं आपके पेपर में, तो इसलिए मैं अच्छे तरीके से कराने की कोशिश कर रहा हूं। The correct order of decreasing second ionization enthalpy. Second ionization का मतलब क्या है कि दूर आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन निकालना सेकंड वाला। कहां कहां पे, टाइटेनियम, वैनेडियम, क्रोमियम, मैग्नीज। तो ठीक है भैया देख लेते हैं, देख लेते हैं भैया, अब इन्होंने सवाल पूछा है तो देखना पड़ेगा। क्या करना भैया हमें, पहले इलेक्ट्रॉन, पहले वाले आयनाइजेशन एनर्जी पे इन्होंने कोई चर्चा नहीं की है भाई। इन्होंने क्या बताया कि जो चर्चा करनी है वो सेकंड वाले के लिए करनी है। तो देख लेते हैं भैया, यहाँ पे क्या है, प्लस वन, अगला क्या हो जाएगा, वैनेडियम का प्लस वन, क्रोमियम का प्लस वन, एम एन का प्लस वन, एम एन का क्या हो जाएगा, प्लस वन। अगला देख लीजिए, अगला देख लीजिए मेरे भाई। अब इसकी चर्चा करनी है कि कहां पे टफ पड़ेगा इलेक्ट्रॉन निकालना, बताइए कहां पे टफ पड़ेगा इलेक्ट्रॉन निकालना, कहां पे टफ पड़ेगा इलेक्ट्रॉन निकालना। वेरी गुड, बहुत लोगों ने जवाब दे दिया है, है ना। आप बोलेंगे भैया यहां से इलेक्ट्रॉन निकालना बहुत कठिन है, उसका रीजन क्या है, उसका रीजन है भैया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले सबका लिखना। यहां पर मैं लिख के बता देता हूं, यहां पे क्या है, four S one three D five, four S one three D five electronic configuration है, four S one three D five electronic configuration है मेरे भाई, समझ गए क्या? यस सर। सर पहला इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो कहां से निकलेगा, फोर एस से। अरे वैलेंस सेल से निकलता ना मेरे भाई। यस, तो बचा क्या, थ्री डी फाइव, ये बचेगा थ्री डी फाइव। इतनी बात समझ आई क्या? अब थ्री डी फाइव से इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो क्या बोला जाएगा, बोलो। थ्री डी फाइव से इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो ये कठिन होगा भैया इलेक्ट्रॉन निकालना, ये इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन होगा, इसलिए क्रोमियम आएगा।
कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं ना किसी को, एक ही जगह लिखा हुआ है क्रोमियम, बहुत सही ऑप्शन बना के दिया गया। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, ठीक है जी, ओके। चलिए अगला देख लेते हैं, डायगोनल रिलेशनशिप। ये कुछ ऐसा है कि आप मतलब आपके आसपास जो लोग रहे उनके साथ आपका ठीक रिश्ता जम नहीं रहा है, तो आपने क्या किया भैया, पड़ोसी को देखना शुरू कर दिया है, ठीक है जी। तो ये डायगोनल रिलेशनशिप है और ये देखने को कब मिलती है, पीरियड नंबर टू और पीरियड नंबर थ्री में देखने को मिलती है। पीरियड नंबर टू और थ्री में देखने को मिलती है। पीरियड नंबर टू में ये एलिमेंट्स, पीरियड नंबर थ्री के ये एलिमेंट्स। अब देखना भैया, लिथियम का अपने, चलो ठीक है, अब उनकी जो फैमिली है उनके साथ जो रिश्तेदारी है वो तो है, वो तो घर की रिश्तेदारी है उनके, है ना। लेकिन वो क्या सोचते हैं कि भैया ये पड़ोसी पे भी थोड़ा सा निगाह मार लेते हैं, ठीक है जी। तो ये पड़ोसी है हमारा मैग्नीशियम, किसका, इस वाले लिथियम का, तो डायगोनल रिलेशनशिप है, ठीक है जी। ये छत पे जाके इधर देख रहा होता है। कहानी क्लियर है? अच्छा जी, ओके। तो ये देखना था सर, हाँ भैया यही देखना है। तो यहाँ पे क्या बोला जाता है, डायगोनल रिलेशनशिप। पहली बात तो क्रिएट क्या होता है, इसका कहने का मतलब क्या होता है, क्या कहना चाह रहे हैं हम? हम कहना ये चाह रहे हैं कि भैया जी लिथियम और मैग्नीशियम के कुछ बिहेवियर मैच करते हैं। यहां पर बेरिलियम और एल्युमिनियम, इनके भी कुछ बिहेवियर मैच करते हैं। बिहेवियर मतलब केमिकल बिहेवियर, इनके रिएक्शन करने का तरीका, इनका ऑक्सीजन से बातचीत करने का तरीका, रिएक्शन करने का तरीका, ये सब अलग अलग नहीं बल्कि सेम होता है। शायद आप ये सोचें कि ये अलग अलग ग्रुप में हैं तो इनका बिहेवियर अलग होगा, लेकिन इनके आपस में बिहेवियर सेम दिखाई देते हैं और इसी रिलेशनशिप को डायगोनल रिलेशनशिप कहते हैं। अब सवाल आता है ये डायगोनल रिलेशनशिप पैदा ही क्यों होता है भाई, इसका क्या रीजन है? अब भैया देखो, रिलेशन आप ऐसे समझो कि इन दोनों के बीच में रिश्तेदारी इसलिए हो पा रही है क्योंकि इनकी दोनों की साइज करीब करीब सेम है। कैसी बात करते हो भैया, ये वाला ग्रुप नंबर टू का और ये ग्रुप नंबर थ्री का है, साइज सेम होने की बात ही नहीं है। अरे यार ऐसे समझो, लिथियम की जो भी साइज थी नीचे जाने पर बढ़ी लेकिन इधर जाने पर घट गई, तो ओवरऑल क्या हुआ, डायगोनली करीब करीब सेम रही लिथियम और मैग्नीशियम की, इसलिए इन दोनों का केमिकल बिहेवियर भी बहुत हद तक सेम निकल करके आता है। ब्रेक की बात मत करो यार, ब्रेक के लिए ज्यादा मतलब ये चैप्टर इतना बड़ा नहीं है कि ब्रेक दिया जाए, है ना, इतनी हिम्मत तो लगाओ अब। ओके, अब साइज की बात करें तो लिथियम और मैग्नीशियम की साइज क्या होती है, सेम होती है। क्वेश्चन कभी कभी इस पे पूछा गया है, लिथियम प्लस और मैग्नीशियम टू प्लस, इन दोनों में ये बता दीजिए किसकी साइज बड़ी है किसकी छोटी है। तो आप कहेंगे देखो जब वो न्यूट्रल थे तब उनकी साइज सेम थी, अच्छा तो एक पॉजिटिव बनाया, इस पर भी अगर एक पॉजिटिव बनाते तब भी करीब करीब सेम आता, लेकिन इन्होंने टू प्लस बनाया तो इन्होंने दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिए, इसका मतलब क्या हुआ, इस वाले की साइज छोटी आएगी। लिथियम प्लस की साइज बड़ी और मैग्नीशियम टू प्लस की साइज क्या आएगी, छोटी आएगी। ये चीज देख लीजिए, आप यहां पे गलती कर बैठेंगे नहीं तो। मामला क्लियर है? मामला क्लियर है? ओके, मैं आपको एक बहुत ही सत्य बताता हूं, अब तक मैंने वो लाइनें बोली नहीं है, मैं बोल देता हूं। मैंने सोचा शुरुआत में पहले थोड़ा पढ़ा लेते हैं, बीच में लाके मैं आपको कुछ चीजें बोलूंगा। देखो भाई, आपके पास टोटल 35 दिन है, 35 दिन है, और वो आप पे डिपेंड करता है कि 12-12 घंटे, 13-13 घंटे बैठ करके क्या आप पढ़ पा रहे हो। अगर आप पढ़ पा रहे हो तो आप एक, एक स्टेप जरूर अहेड चले जाओगे लोगों से, कंपटीशन में एक स्टेप अहेड हो जाओगे लोगों से, एक सीढ़ी आप ऊपर चढ़ जाओगे अगर आपने इस वक्त सही तरीके से यूज किया है, आपने इस वक्त को सही तरीके से यूज किया है। और अक्सर मैं कहता हूं कि जब जब, जब जब स्टेज परफॉर्मेंस देनी होती है, जब जब आपको क्या करना होता है, पेपर लिखना होता है, पेपर देना होता है, तब भैया तकलीफें आना शुरू होती हैं। और इन्हीं तकलीफों में जो खड़ा होकर लड़ता है ना, एक्चुअली वही जीतता है। सीट आपको भी पता है 10,000 है मेरे भाई, लड़ना आपको पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है भाई, तरीका सिर्फ यही है। जब आपके परफॉर्मेंस का वक्त होता है तब आप लोग ब्रेक चाहिए, ब्रेक चाहिए। अरे टीचर के, आपके साथ टीचर खड़ा है, जितना दुख दर्द आपको है उतना हमें भी है। साथ हम इसलिए खड़े हैं कि दोनों मिलकर के एक अच्छा मुकाम हासिल करेंगे। समझ में बात आ रही है ना? हाँ, तो अपने आप को इतना तो बनाओ यार कि 3 घंटे, 3.5 घंटे बैठ सको एक साथ। वहां 3 घंटे जाके पेपर में बैठना पड़ेगा, वहां पे एंजाइटी होने लग जाएगी, प्रॉब्लम्स होंगी, तो उसकी पहले ही आदत डालनी पड़ेगी। मैं ये कतई नहीं कहता तुम्हें एंजाइटी नहीं होगी, होगी भाई, ह्यूमन नेचर बिहेवियर ये होता है, होता रहेगा, इंसान जब तक होगा तब तक ही ये होता रहेगा, ठीक है। लेकिन तरीका क्या है कि उस एंजाइटीज को फील करो, अपने आप को परेशान करो थोड़ी सी। कैसी बात कर रहे हो भैया, परेशान करूं? यस जनाब यस, क्योंकि ना आपने जो मुकाम सोचा है दिल दिमाग में वो बहुत बड़ी चीज सोची है, और उस बड़ी चीज के लिए यार रगड़ भी ना उसी तरीके की चाहिए, तभी चमक उठेगी आपके अंदर से। तो जय ज्वाला, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कोई ब्रेक की जरूरत नहीं है, इतना बड़ा चैप्टर नहीं है। आप लोग ये बोलो आकर के चैप्टर की लेंथ बढ़वा दोगे, ठीक है। आगे चलते हैं। ओके, मैं अक्सर कहता हूं कि आधी भीड़ है छट चुकी, आधी भीड़ है चट चुकी, कुछ भाग गए मैदान से, आधी भीड़ है छट चुकी, कुछ भाग गए मैदान से, अगर टिका है तू तो जीत के ही जाएगा। यह लिखा है सृष्टि के संविधान से, यह लिखा है सृष्टि के संविधान से। यह निश्चित है, सुनिश्चित है कि अगर आप लगे हो, आप पार अपनी नैया जरूर कर ले जाओगे, ठीक है जी। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। इनर्ट पेयर इफेक्ट, इनमें बच्चे बहुत परेशान होते हैं और उनको ये समझ नहीं आता ये कब जवाब देना है इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो तुम्हें मैं आज याद करा देता हूं और वही याद किया हुआ सीधा पेपर में लेके जाइएगा, भूलने की कोशिश नहीं करेंगे। क्या, क्या लिखा है इनर्ट पेयर इफेक्ट, क्या लिखा, तीन शब्द हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो आप कहेंगे कि ये तीन ग्रुप पर अप्लाई होगा, 3 ग्रुप्स ऑफ पी ब्लॉक पे ये अप्लाई होगा, नोट डाउन करें इस चीज को, आप नोट डाउन करें इसी तरीके से। इनर्ट पेयर इफेक्ट कितने लिखे? इनर्ट पेयर इफेक्ट तीन दिख रहे हैं यहां पे, इसका मतलब है भैया याद करा रहा हूं मैं, ये तीन ग्रुप ऑफ periodic table पर लगेंगे और पी ब्लॉक पर लगेंगे, और वो भी उस तीन ग्रुप के सबसे नीचे वाले एलिमेंट्स पर लगेंगे। कहां पे लगेंगे? सबसे लास्ट वाले एलिमेंट्स पर हम अप्लाई करेंगे। ये कहां पे अप्लाई करेंगे? लास्ट एलिमेंट्स पे अप्लाई करेंगे। पहले नोट डाउन करें, पहले इस चीज को नोट डाउन करें कि लास्ट एलिमेंट्स पर अप्लाई करेंगे। सब लोग लिखेंगे मेरे भाई, ये चीज नोट डाउन करें, भले तुम्हें आता हो, आपने लिख रखा हो, एक पेज निकालो उस पर लिख दो इनर्ट पेयर इफेक्ट। भैया तीन वर्ड दिख रहे हैं, तीन तीन लोग दिख रहे हैं, इसका मतलब है तीन ग्रुप पर हम अप्लाई करेंगे। इतनी बात समझने में कोई दिक्कत नहीं है, लास्ट एलिमेंट पे अप्लाई करेंगे। अच्छा, यहां पे लिखा है इनर्ट पेयर, अरे वो कहना चाह रहा है कि कोई पेयर इनर्ट हो गया। अरे कभी ऐसा हो गया कि दो लोगों ने ऐसी रिश्तेदारी कर ली कि उनको दीन दुनिया से कोई मतलब नहीं है, घर पड़ोसियों से कोई मतलब नहीं है, उन्होंने क्या कर लिया, आपस में गठबंधन कर लिया। और यहां पे क्या है, यहां पे ऐसा ही कुछ पेयर बनने वाला है। तो दो इलेक्ट्रॉन का एक ऐसा पेयर तैयार हो रहा है, कहां पे? पी ब्लॉक के किसी तीन ग्रुप के लास्ट एलिमेंट के पास, जो कि केमिकली इनर्ट है, जो कि रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता। अरे बात समझ आई क्या? क्या जो कि पार्ट नहीं बनना चाहता, तो हमारा पेयर कैसा है? इनर्ट है। और उस दो इलेक्ट्रॉन के, उस दो इलेक्ट्रॉन के इनर्ट बिहेवियर की वजह से कुछ chemistry पर प्रभाव पड़ता है, उस प्रभाव को इनर्ट पेयर इफेक्ट कहते हैं। अरे बुद्धू समझ आया कि नहीं? यस सर समझ आया। और ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ये सिक्स एस टू इलेक्ट्रॉन्स है। कौन से? सिक्स एस टू इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब सिक्स एस से आपको गेस हो गया होगा कि कौन से तीन एलिमेंट की मैं बात कर रहा हूं और कौन से तीन ग्रुप की बात कर रहा हूं। चलिए आपको दिखाता हूं, चलिए आपको दिखाता हूं मेरे भाई। ये नोट डाउन कर लिया होगा, ऐसा मैं भरोसा रख रहा हूं क्योंकि मैंने बोला था नोट डाउन करने को, शायद आपने किया होगा। आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। ये पहला ग्रुप, ये दूसरा ग्रुप, ये तीसरा ग्रुप, सिर्फ इन्हीं तीन लोगों पर अप्लाई होता है इनर्ट पेयर इफेक्ट, बाकी कहीं, अरे बाकी कहीं नहीं होता मेरे भाई। अच्छा जी, यहां पे भी कहां अप्लाई होगा? टीएल पर अप्लाई होगा, पीबी पर अप्लाई होगा और बिस्मथ पर अप्लाई होगा। ठीक है जी, इन्हीं पर अप्लाई होगा। अरे इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लिख सकते हैं क्या? हाँ सर लिख देंगे। यहां पर क्या हो जाएगा? सिक्स एस टू, और आपके ये पी का पहला एलिमेंट है इसलिए सिक्स पी वन। अरे बोलो मामला ठीक है क्या? हाँ सर ठीक है, पहला है तो सिक्स पी वन। आप क्या लिखोगे बीच में? फोर एफ पूरा भरा हुआ, इसके बाद फाइव डी के अंदर दस। अरे बोलो भाई मामला ठीक है क्या? बोलो भाई मामला ठीक है क्या? यस सर एकदम ठीक है। यहां पे भी सेम कहानी लगानी है, लेकिन यहां पे क्या आएगा? सिक्स पी टू। बाकी मामला ठीक है, यहां पे छाप देना सिक्स पी टू, यहां पे क्या बोलोगे? Six P three.
क्या बोलोगे? सिक्स पी थ्री, ठीक है जी, इतनी बात ठीक है। अब देखो होता क्या है, होता कुछ इस तरीके से है कि देखो यार बोरॉन के पास ना तीन इलेक्ट्रॉन आउटर सेल में थे और वो तीनों इलेक्ट्रॉन दे करके नेचर में बोरॉन थ्री प्लस के फॉर्म में रहना पसंद करता है। तो बोला जाता है कि बोरॉन का थ्री प्लस ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल है, बोरॉन का थ्री प्लस जो है वो ज्यादा स्टेबल है। और ऑक्सीडेशन स्टेट के ज्यादा स्टेबल होने का मतलब है कि वहां पे आपके नेचर के अंदर जो मॉलिक्यूल्स, जो भी आपके स्पीसीज मौजूद हैं, वहां पर बोरॉन के हमेशा आपको थ्री प्लस दिखाई देंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा स्टेबल है। प्लस वन कब आता है? जब देखो यार बोरॉन के लिए लिखो, बोरॉन के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सर क्या बात कर रहे हो, यहां पर तो एस टू पी वन ही लिखना पड़ेगा, लेकिन यहां पर क्या होगा two S two two P one. अगर आप सिर्फ पी से इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो बोरॉन पे प्लस वन आएगा, अगर आप तीनों निकाल दोगे तो बोरॉन पे थ्री प्लस आएगा। मामला सही है? यस सर। तो अगर हम दोनों में कंपेयर करते हैं तो थ्री प्लस का ज्यादा आता है, लेकिन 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 ये जो टीएल है ना, उस टीएल में मेरे भाई प्लस वन ज्यादा स्टेबल है with respect to TL plus three के। टीएल प्लस थ्री के क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने भाई, ये देख लो, ज्यादा स्टेबल कौन, अरे बोलो ज्यादा स्टेबल कौन? नहीं सर आपने गलत लिखा है, वेरी गुड, अच्छी बात है। यहां पे आप क्या बोलोगे, TL plus one is more stable. इसका जस्ट उल्टा नीचे देखने को मिलता है। इसका रीजन पता है क्या है? इसका रीजन है कि भैया देखो पी वन से तो इलेक्ट्रॉन आराम से निकल जाता है, पी वन से निकलने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिक्स एस से निकालने में खोपड़ी लाल हो जाएगी भाई। क्यों? क्योंकि भैया ये लोग प्रेजेंट है, चौबीस ऐसे इलेक्ट्रॉन हैं जो कि ऐसी जगह पर प्रेजेंट है जो कि पुअर शील्डिंग करते हैं, तो इस सिक्स एस पर न्यूक्लियस का होल्ड ज्यादा होगा, अगर होल्ड ज्यादा होगा तो वो न्यूक्लियस की तरफ पेनिट्रेट कर जाएगा, अगर पेनिट्रेट कर जाएगा तो उस सिक्स एस से इलेक्ट्रॉन नहीं निकल पाते आराम से। क्या बोला मैंने? अरे इलेक्ट्रॉन यहां से आराम से नहीं निकल पाते, वो कैसा बिहेवियर शो करता? इनर्ट। तो एक पेयर कैसा हो गया? इनर्ट हो गया। और उसके इनर्ट होने की वजह से आप बोलते हो कि टीएल प्लस थ्री ज्यादा दिखता नहीं है। टीएल प्लस थ्री नेचर में ज्यादा दिखता नहीं है, बल्कि ज्यादा दिखता कौन है? टीएल प्लस वन है। तो इसको इसी तरीके से पढ़ना है। समझ आया क्या? अरे बोलो भैया समझ आया क्या मामला? यस सर। सेम कहानी कार्बन के लिए लगानी कि कार्बन प्लस फोर के अंदर बहुत ज्यादा दिखाई देता है with respect to carbon two plus. तो ये स्टेबिलिटी की बात हुई। लेकिन अगर मैं लेड की बात करूं तो लेड जो प्लस फोर है वो लेड स्टेब, अ, कम स्टेबल है with respect to plus two. अरे सर आपने अब की बार प्लस फोर क्यों कर दिया? अरे मेरे भाई ध्यान सुनना, यहां पर आप निकालो कार्बन के अंदर क्या लिखोगे? S two P two, S two P two लिखोगे, अरे two S two two P two, चारों इलेक्ट्रॉन निकाल दो। अगर सिर्फ पी से निकालोगे तो दो आएगा। उसी तरीके से यहां पे देख लो, ठीक है जी, यस सर। तो यहां पर आपको समझ में आ गया। अच्छा एक चीज और भी समझ में आ रही होगी कि हमेशा जो गैप है वो टू का ही आता है, जैसे फोर और टू, फोर टू, यहां पर क्या है थ्री वन, गैप कितने का है टू का। क्यों? क्योंकि ये सिक्स एस इलेक्ट्रॉन जो होता है यहां और इनके केसेस में वो पार्टिसिपेट नहीं करता बॉन्डिंग में, वो निकलता ही नहीं। अरे बात समझ आई क्या? अरे मतलब बात समझ में आई क्या? Yes sir. सिमिलरली जो बिस्मथ थ्री प्लस है वो ज्यादा स्टेबल है with respect to bismuth three five के, प्लस फाइव के, तो ये ज्यादा स्टेबल है मेरे भाई with respect to this one. मतलब नेचर में सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स आपके इसके दिखेंगे, इसके बहुत ही कम दिखने वाले। रीजन कि पी से इलेक्ट्रॉन निकाल तो लिया, अरे एस से नहीं निकाल पाओगे। रीजन हमने समझा दिया कि चौबीस इलेक्ट्रॉन एक ऐसी जगह पर पहुंच गए जहां पे पुअर शील्डिंग चल रही थी और इसी वजह से न्यूक्लियस आउटर सेल के इलेक्ट्रॉन को पकड़ के खींच लिया सिक्स एस को, और वो पेनिट्रेट कर गया टुवर्ड्स न्यूक्लियस। तो भैया जी वहां से इलेक्ट्रॉन निकल नहीं पाते। क्या आपको इतनी बात समझ आई? इतनी ही बात है, सोचो छोटी सी बात है, डर लगा रहता है इनर्ट पेयर इफेक्ट कहां देखेंगे, क्यों देखेंगे, और सिर्फ इन्हीं तीन एलिमेंट पर देखना, बाकी किसी पर देखने की जरूरत नहीं है। जैसे मैं सवाल पूछता हूं आपसे, चलिए जवाब बताइए, चलिए जवाब बताइए मेरे भाई। एस एन मैं अगर ले लूं प्लस फोर और क्या ले लूं मेरे भैया S N plus two, S N plus four and plus two की अगर मैं बात करूं तो बताइए क्या होगा ज्यादा स्टेबल? सर प्लस फोर ही ज्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि यहां पर इनर्ट पेयर इफेक्ट नहीं लगता। इनर्ट पेयर इफेक्ट सिर्फ कहां लगता है? इनर्ट पेयर इफेक्ट सिर्फ इन्हीं तीन जगह पर, T L, P B and bismuth पर लग रहा होता है, सिर्फ तीन जगह पर, तीन ग्रुप में तीन जगह पर लगता है, बाकी कहीं नहीं लगता। तो S N plus four is more stable than S N two plus. कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी किसी को? अरे नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल सुनेंगे। स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है जी, ये बात निपट गई। अगला देखिए, अब एक चीज होती है, देखो भाई ध्यान से सुनना। अब यार जैसे बिस्मथ है ना, हमें पता है निश्चित रूप से थ्री प्लस के सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स आपको दिखेंगे दुनिया में, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। लेकिन जो बिस्मथ फाइव है उसका भी एक प्रेजेंट होता है, उसका भी नेचर में एक मॉलिक्यूल प्रेजेंट होता है। मैंने ये बोला है कि इन दोनों में ज्यादा स्टेबल इस, इसका होगा, इसका मतलब ये होता है इसके ज्यादा मॉलिक्यूल्स, ज्यादा स्पीसीज, इसके बहुत कम या ना के बराबर। तो सिर्फ और सिर्फ एक मॉलिक्यूल ऐसा है जो कि बिस्मथ प्लस फाइव के अंदर है, and that is bismuth F five, B I F five. देख लो भैया, सिर्फ और सिर्फ यही है। और एक बात और बताऊं, जो हायर स्टेट, जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं वो सिर्फ ज्यादा स्टेबल होते हैं या तो ऑक्सीजन के साथ या तो फ्लोरीन के साथ। ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ही हायर ऑक्सीडेशन स्टेट को स्टेबल कर पाते हैं और यहां पे सिर्फ फ्लोरीन कर पाता है। इतनी बात ठीक है? Yes sir. अब देखो, अगर हम मैं टेलुरियम की बात करूं तो उसका प्लस वन के सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स एग्जिस्ट करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। आप निश्चित रूप से यह लिख सकते हैं कि भैया देखो, टी एल एफ एग्जिस्ट करता है, no doubt. T L C L exist करता है, नो डाउट, कोई शक नहीं, कोई समस्या नहीं है। ये लोग ऐसे एग्जिस्ट कर सकते हैं क्योंकि दोनों में प्लस वन प्लस वन ही है। लेकिन इसके साथ साथ देखिए भैया, टेल, यहाँ पे टेलुरियम का प्लस थ्री भी एग्जिस्ट करता है, टेलुरियम के प्लस थ्री का ये देखिए एक एग्जिस्ट करता है। इसी तरीके से एक और है टेलुरियम के related, that is T L two O three, लिख लेना T L two O three, T L two O three मतलब उसका ऑक्साइड, ठीक है जी। अगला देख लेते हैं, यहां पर क्या है, यहां पर आप बोलोगे कि देखो भैया तीन टेलुरियम, सॉरी एक टेलुरियम तीन प्लस के साथ और तीन फ्लोरीन नेगेटिव है, तीन फ्लोरीन नेगेटिव है। मामला क्लियर है? बोलो भाई मामला क्लियर है? प्लीज मामला क्लियर है? यस सर। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं, आयोडीन के साथ ऐसा नहीं। मैंने अभी बताया था कि हायर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होती है सिर्फ और सिर्फ या तो फ्लोरीन के साथ या तो ऑक्सीजन के साथ, वो आयोडीन के साथ नहीं होती। यहां पर आप ये मत कह देना कि यहां पर टी एल प्लस थ्री है और आयोडीन तीन नेगेटिव है, ऐसा एग्जिस्ट नहीं करेगा आयोडीन के साथ, क्योंकि आयोडीन भैया फ्लोरीन नहीं, कोई ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट नहीं है। तो ये कैसे एग्जिस्ट करता है उसके बारे में देख लीजिए, उसके बारे में देख लीजिए मेरे भाई, ये इसके बारे में देखिए ये कैसे एग्जिस्ट करता है। ये करता है कि टेलुरियम पे प्लस वन ही रहेगा और I three पर माइनस वन रहेगा, I three minus one रहेगा, तो ये इस तरीके से एग्जिस्ट करता है, है ना जी। मामला क्लियर है क्या? मामला क्लियर है क्या? समझ में आ रहा है? वैसे भी आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि ये तो कभी बन ही नहीं सकता। अगर आप सोचें कि भैया अगर इसका ये है तो इसका ये क्यों नहीं हुआ, आप बताइए क्यों नहीं हुआ। अरे भैया फ्लोरीन अगर आप इसका बॉन्ड बनाएंगे, आगे आपने पढ़ा होगा, क्या आप इस तरीके से बना पाएंगे? क्या फ्लोरीन कभी इस तरीके से नेगेटिव चार्ज बनाएगा और दो बॉन्ड बनाएगा? नहीं बनाएगा, संभव ही नहीं है। हमेशा फ्लोरीन एक बॉन्ड बना सकता है। इसलिए, इसलिए फ्लोरीन की कहानी में आप ये बोलेंगे कि ये इस तरीके से टूट ही नहीं सकता, लेकिन आयोडीन की कहानी में ये इस तरीके से टूटता है। अरे मेरे भाई बात समझ में आई क्या? नहीं आई तो दोबारा बता देता हूं, किसी को समझ में नहीं आई है। अरे भाई बात ये है ना कि देखो यार, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के साथ फ्लोरीन या ऑक्सीजन चलेगा, आयोडीन नहीं चलेगा। कि आपने लिख दिया कि टेलुरियम पे थ्री प्लस है और तीन आयोडीन नेगेटिव ने उसको घेर रखा है, नहीं, वहां पे आपको लिखना पड़ेगा कि टेलुरियम पे प्लस वन है और I three negative, और I three negative आप पढ़ते हैं कि केमिकल बॉन्डिंग में कि वो एग्जिस्ट करता है। क्लियर है ना? यस सर, ठीक है जी। थैलियम की बात इतनी समझ में आ गई? तो थैलियम के साथ आपको ये कहानी देखने को मिलती है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो थैलियम के साथ ये हो जाता है, और लेड के, लेड के साथ क्या होगा भैया, इसका प्लस टू ज्यादा स्टेबल होगा with respect to plus four. तो इसका मान लो मैं एक कंपाउंड बना दूं, क्या, पी बी ओ टू, यहां पे आप चेक करेंगे लेड पे प्लस फोर आएगा एंड पी बी ओ। बताइए इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन है?
लेड के केस में ज्यादा स्टेबल कौन होता है भैया? आप बोलेंगे lower oxidation state due to inert pair effect. Due to inert pair ये इफेक्ट हमें ये चीज देखने को मिलती है। ये बात समझ में आ गई? तो थैलियम की कहानी समझ में आ गई? यस सर। अब इसके बाद लेड का भी समझ में आ गया। अब एक बार रिएक्शन में देखते हैं, रिएक्शन क्या है ये मैं समझा देता हूं। देखो जैसे मान लो कि मेरे पास P B plus four है और P B plus four ज्यादा स्टेबल होता नहीं, P B plus four ज्यादा स्टेबल होता नहीं, तो स्टेबिलिटी के लिए वो किसमें जाना चाहेगा? अरे भैया लेड टू प्लस में जाना चाहेगा। कितने में? अरे बोलो लेड टू प्लस में जाना चाहेगा, तो P B plus two. तो रिएक्शन के अंदर आप देखते हो अगर कहीं पे प्लस फोर तो उसको आप तुरंत कन्वर्ट करा सकते हो प्लस टू के अंदर। क्या इतना बात समझ में आई? इसी तरीके से अगर मान लो मेरे पास, ध्यान से सुनना, अगर मेरे पास एस एन प्लस टू कहीं है तो उसको आप तुरंत किस में कन्वर्ट करा सकते हैं? एस एन प्लस फोर में, क्योंकि ये अपने आप में ही एक फीजिबल रिएक्शन है। और ये रिएक्शन फीजिबल क्यों हो पाई पता है? इसलिए हो पाई क्योंकि ये ज्यादा स्टेबल है, लास्ट वाला जो बन रहा है वो ज्यादा स्टेबल है। मामला क्लियर है? बोलो भाई मामला क्लियर है? यस सर। ये आपसे आराम से हो जाएगा। अब सुनो, जहां कहीं भी ये रिएक्शन में जाएगा वहां पे ये अपने आप को क्या करा रहा है? बोलेंगे रिडक्शन करा रहा है। दोबारा सुनना, दोबारा सुनना, मैं बता देता हूं जिसको समझ नहीं आया। अरे भैया लेड पे क्या था? प्लस फोर, प्लस फोर ने खुद को क्या किया? रिड्यूस किया। खुद को क्या किया? रिड्यूस किया। जो खुद को रिड्यूस करता है वो क्या होता है मेरे भाई? ये खुद को रिड्यूस कर रहा है तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। लेड प्लस फोर खुद को रिड्यूस करके पीबी प्लस टू बनाता है। क्यों? क्योंकि प्लस टू ही स्टेबल है, प्लस फोर स्टेबल नहीं है, तो वो प्लस फोर प्लस टू में ही जाना चाहेगा। मामला क्लियर है क्या? जाना चाहेगा। और यहां पर देखिए एस एन प्लस टू और एस एन प्लस फोर में ज्यादा स्टेबल कौन है? प्लस फोर ज्यादा स्टेबल है, इसका मतलब प्लस टू प्लस फोर में जाना चाहेगा, अपने आप ही जाना चाहेगा। अगर ऐसा है तो आप ये कहेंगे कि ये अपने आप को ऑक्सीडाइज करा रहा है। अगर आयन अपने आप को ऑक्सीडाइज करा रहा है तो दूसरे को क्या करा रहा होगा भाई? रिड्यूस करा रहा होगा। अगर दूसरे को रिड्यूस करा रहा है तो उसका नाम रिड्यूसिंग एजेंट पड़ेगा। तो आप कहेंगे कि जो ये लेड प्लस फोर जो होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन एस एन टू प्लस क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट है। इसका उल्टा ये नहीं कहना है, पेपर में कहीं भी लिख मत देना, नोट ऐसे मत कर लेना कि भैया ये वाला अगर ऑक्सीडाइजिंग है ना तो ये वाला रिड्यूसिंग होगा, ऐसे नहीं छापना है। केवल आप ऑक्सीडाइजिंग चेक करिए। क्यों? क्योंकि यही रिएक्शन फीजिबल है, उसका उल्टा फीजिबल नहीं है। अरे भाई इतनी बात समझ में आ गई, कहानी समझ में आई, पेपर में ये सब दिखाई दे रहा है मेरे भाई। ठीक है जी, अगला देख लेते हैं। किसी को यहां तक समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। लेड आपको समझ में आ गया, ऑक्साइड समझ में आ गया। अच्छा एक चीज और बता देता हूं, यहीं पे समझा देता हूं। मान लो ऐसा लिखा हो कि P B C L four और लिखा हो P B C L two, सिर्फ ऑक्सीजन पे नहीं, आपको हैलाइड के अंदर भी ऐसा दिखाई देता है। कौन ज्यादा स्टेबल होगा सर? यहां पे जो लेड प्लस टू होगा वो भैया ज्यादा स्टेबल होगा। यस, लेड प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होगा। तो ऐसी चीज़ें आप नोट कर लीजिए। इनर्ट पेयर इफेक्ट पूरी तरह से हमने सीख लिया है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब आ जाइए अगले पर। अगला क्या है? Electron affinity. इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मतलब ही होता है प्यार मोहब्बत, इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार। कोई एक न्यूट्रल एटम है, आइसोलेटेड है, अकेला घूम रहा है, उसके पास इलेक्ट्रॉन अगर आता है तो वो खुद चाहता है कि हाँ भैया मैं इलेक्ट्रॉन ले लूं। और इलेक्ट्रॉन लेगा कैसे भैया? इलेक्ट्रॉन लेगा, उसको अपने वैलेंस सेल में रखेगा और वैलेंस सेल में रखने के बाद अपने न्यूक्लियस के साथ वो एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में रखेगा। और जब वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में रखेगा तो भैया आपको पता है कि सृष्टि में कहीं भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा होता है तो उस सिस्टम से हमेशा एनर्जी निकल रही होती है। इसीलिए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कौन सी एनर्जी है? वो एनर्जी जो रिलीज होती है जब कोई न्यूट्रल एटम एक इलेक्ट्रॉन को रिसीव करता है। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? यस। अब अगला देख लीजिए, ये हमारे पास एक एटम है, उस एटम को हमने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन बाहर से लाके देने की कोशिश करी। इलेक्ट्रॉन आया, यहां वैलेंस सेल में बैठा, वैलेंस सेल में बैठने के बाद देखिए मान लीजिए इलेक्ट्रॉन यहां आ गया, बैठा तो आपने क्या देखा, न्यूक्लियस उसको अपने फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से खींच रहा है, और अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है कहीं पे तो निश्चित रूप से वहां पे एनर्जी निकलेगी। क्या होगी? एनर्जी निकलेगी। तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या बोली जाएगी यहां पर? पॉजिटिव। दोबारा सुनना, मैं समझाऊंगा। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो शब्द होता है वो सिर्फ ये बताने के लिए यूज किया जाता है कि वो इलेक्ट्रॉन को चाहता है या नहीं चाहता है। अगर वो एटम इलेक्ट्रॉन को खुद चाहता है तो पॉजिटिव है, मतलब उसके लिए प्यार पॉजिटिव है। लेकिन अगर वो इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता कि वो नहीं चाहता यार मैं इलेक्ट्रॉन लूं, तो उसके लिए लिखा जाएगा कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नेगेटिव है। लेकिन इस प्रोसेस में, प्रोसेस में जो एनर्जी का चेंज हो रहा है उसको हम एंथैल्पी कहते हैं, और उसको हम क्या बोलते हैं भैया, इस प्रोसेस में चल क्या रहा है? अरे इस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन का गेन चल रहा है, गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है तो उसको लिखा जाता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। इस प्रोसेस में इलेक्ट्रॉन गेन किया जा रहा है, इसलिए यहां पर इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी लिखा जाएगा, डेल्टा एच इलेक्ट्रॉन गेन। यहां पर हुआ क्या, इलेक्ट्रॉन गेन करने पर प्रोसेस के अंदर एनर्जी बाहर निकली, मतलब कि एक्सोथर्मिक है। अगर एक्सोथर्मिक है तो साइन में ये नेगेटिव होगा। दोनों क्वांटिटी वाइज सेम होते हैं लेकिन साइन वाइज नेगेटिव होते हैं, है ना। Electron affinity and electron gain enthalpy, इतनी बात तो समझ में आई होगी। यस सर। और एक चीज देखिए, मान लो कि यह न्यूट्रल एटम कोई ए था, इसका नाम रख देते हैं एक न्यूट्रल एटम ए, तो इलेक्ट्रॉन पाकर के ये अपने आप को ए नेगेटिव एनायन बना लेता है, एनायन बना लेता है। अब जो एनायन है देखिएगा, अब वो एनायन, अगर मैं इस एनायन को एक इलेक्ट्रॉन और दूं, क्या ये लेना चाहेगा? क्या ये इलेक्ट्रॉन लेना चाहेगा? अरे नहीं लेना चाहेगा। अरे जिसकी खोपड़ी पे नेगेटिव चार्ज पहले से है, एक इलेक्ट्रॉन और आएगा तो दोनों नेगेटिव चार्ज आपस में रिपेल करेंगे, तो इस रिपल्सन की वजह से अपने आप वो नहीं लेना चाहेगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा? जबरदस्ती। और जबरदस्ती करने का तरीका क्या है?
क्या है भैया? एनर्जी देना। तो आपको क्या करना होगा? आपको क्या करना होगा? एनर्जी देना पड़ेगा। तो भैया जी देख रहे हो क्या करना पड़ गया, आपको एनर्जी भी देनी पड़ेगी और इलेक्ट्रॉन भी देना पड़ेगा। इस कंडीशन में एनर्जी भी दो, इलेक्ट्रॉन भी। क्यों? क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन को कम करना है, इसलिए एनर्जी लगेगी। अब बताइए इस कंडीशन में क्या बन जाएगा? ए पर टू नेगेटिव बन जाएगा, ए पर टू नेगेटिव बन जाएगा। ठीक है जी। अच्छा, तो आप एक बात बताइए, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पॉजिटिव है या नेगेटिव इस प्रोसेस के लिए? क्या ये इलेक्ट्रॉन चाहता है? अरे नहीं चाहता भाई, इसका मतलब क्या, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी नेगेटिव है। और इस प्रोसेस की बात करो, इस प्रोसेस में हुआ क्या? अरे आपने बाहर से एनर्जी दी, इलेक्ट्रॉन भी दिया, तो भैया जी ये एंडोथर्मिक है। यहां पे एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा, इसका मतलब ये पॉजिटिव है। आपने बाहर से एनर्जी दी है इसलिए क्या होगा? एंडोथर्मिक होगा। इतनी बात क्लियर है क्या? देख लीजिए, इसमें कोई समस्या तो नहीं है। तो इसको क्या बोलते हैं? फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। ये फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन है, ये सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है, क्योंकि सेकंड इलेक्ट्रॉन आ रहा है ना, तो ये क्या है? Second electron gain enthalpy. Second gain electron, second electron gain enthalpy हमेशा आपको पॉजिटिव ही दिखाई देगा, क्योंकि पहले वाले में उसने अपनी खोपड़ी पे नेगेटिव चार्ज ले लिया होगा, तो नेगेटिव चार्ज लेने के बाद अब वो अगला इलेक्ट्रॉन जब लेगा तो सामने से एनर्जी भी लेगा, तो हमेशा सेकंड इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी हम हमेशा पॉजिटिव होती है, इसका कोई शक नहीं, कोई संदेह नहीं है। चलिए अगला देखते हैं। स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के समय भी आपको क्या दिखेगा? अगर आप मान लो कोई पहले से स्टेबल है, जैसे हीलियम, नियॉन, ये क्या इलेक्ट्रॉन चाहेंगे? नहीं चाहेंगे। इसका मतलब आपको जो लोग इलेक्ट्रॉन नहीं चाहते उनको जबरदस्ती देने का तरीका है कि उनको इलेक्ट्रॉन भी दो और उनको एनर्जी भी दो। तो इस कंडीशन के लिए आप क्या लिखोगे? स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए डेल्टा एच हमेशा पॉजिटिव नजर आएगा। स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए हमें पॉजिटिव नजर आएगा, क्योंकि मान लो कोई एटम है और वो स्टेबल है, कोई एटम है और वो स्टेबल है, तो आपको क्या करना होगा? इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा, तो भैया एनर्जी भी देनी पड़ेगी। इलेक्ट्रॉन भी दोगे तो एनर्जी भी दोगे, इसका मतलब ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे आपको देखना है कि स्टेबल कहाँ कहाँ पे होता है। स्टेबल यहाँ पे है, स्टेबल यहाँ पे है हाफ फिल्ड, और स्टेबल यहाँ पे है फुली फिल्ड। स्टेबल यहाँ पे है फुली फिल्ड। निश्चित रूप से आप इसको अभी के लिए घेर लीजिए, बाद में आपको समझाता हूं मैं यहाँ पे भी, ठीक है। बाकी के जितने लोग दिख रहे हैं, एक चीज समझना ध्यान से, आप क्या बोलेंगे? आप ये बोलेंगे कि बेरिलियम के लिए डेल्टा एच क्या होगा? डेल्टा एच पॉजिटिव होगा। मतलब समझते हो क्या होगा? बेरिलियम खुद में स्टेबल था तो उसने क्या करा भैया, बाहर से एनर्जी भी ली और इलेक्ट्रॉन भी लिया। ये कहानी यहां पर भी है, ये कहानी यहां पर भी है मेरे भाई, ये कहानी इन दोनों ही केसेस में है, क्योंकि यहां पर क्या है, डेल्टा एच पॉजिटिव। क्यों है पॉजिटिव? क्यों है पॉजिटिव मेरे भाई? क्योंकि दोनों ही इनर्ट हैं, दोनों ही इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन रखते हैं। यही कहानी मैग्नीशियम के केस में है। लेकिन, लेकिन जो गलती आप करते हैं वो ये होता कि यहाँ पर डेल्टा एच आप पॉजिटिव लिखते हैं, मैं आपको बताऊं ये डेल्टा एच नेगेटिव रखता है, भले ये हाफ फिल्ड है लेकिन इसके लिए डेल्टा एच नेगेटिव है। फॉस्फोरस के नीचे जितने भी लोग होते हैं वो सब के सब क्या करते हैं उस ग्रुप वाले सबके सब एनर्जी लेकर के, सॉरी इलेक्ट्रॉन लेकर के एनर्जी दे रहे होते हैं। तो सिर्फ यही ख्याल रखना है, बाकी को तो आप समझते हैं, है ना। इतनी बात क्लियर हो गई है। और बीच में जो ये लोग लिखे गए हैं इनके लिए तो गारंटी है कि वो इलेक्ट्रॉन लेकर के एनर्जी देते ही हैं, एनर्जी देते ही हैं, इसमें कोई समस्या तो नहीं है। यहां तक की बात समझ में आ गई है? यस सर, ओके। अगला देख लेते हैं, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में वेरिएशन इन द ग्रुप। बताइए वेरिएशन इन द ग्रुप, अगर आप ग्रुप में जाएंगे, ग्रुप का मतलब क्या है, टॉप से बॉटम की तरफ। अगर आप टॉप से बॉटम की तरफ गए तो भैया की क्या बोला जाएगा, साइज बढ़ जाएगा। अगर साइज बढ़ेगा तो वहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी बढ़ जाएगी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। वेरिएशन इन द पीरियड की अगर मैं बात करूं, पीरियड में क्या होगा, आप लेफ्ट से राइट जाओगे, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा। इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, बढ़ेगा। दोबारा सुन लें, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, बढ़ जाएगा। अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी बढ़ जाएगी। ऑब्वियस बात है यार, है ना। अगर मान लो आप लेफ्ट से राइट जा रहे हो तो हो क्या रहा है, साइज छोटी होती जा रही है और आपके न्यूक्लियस पावरफुल होते जा रहे हैं। तो आप जब इलेक्ट्रॉन लेकर के आओगे तो न्यूक्लियस और आपके इलेक्ट्रॉन के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी निकलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा मोहब्बत होगी, इसलिए यहाँ पर ये ज़्यादा होगी। क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई है? क्या आपको इतनी बात समझ में आ गई है कि जब आप लेफ्ट से राइट जाते हो साइज छोटी होती है तो न्यूक्लियस और बाहर से आने वाले इलेक्ट्रॉन के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन अच्छा होता है, इसी वजह से वहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अच्छी होती है। लेकिन ग्रुप में ऊपर से नीचे जाते हैं, साइज बढ़ती जाती है। साइज बढ़ने का मतलब है जो आने वाला इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस से अब दूर आएगा, इसका मतलब फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम है तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी भी कम हो जाएगी। ये जनरल टेंडेंसी है। लेकिन अब सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट पे आते हैं, एक है फ्लोरीन एंड क्लोरीन का कंपेरिजन, फ्लोरीन वर्सेस क्लोरीन। इन पर बेस्ड बहुत सारे सवाल आए हैं, इन फ्यूचर भी ये आते रहेंगे। ठीक है जी। फ्लोरीन के पास क्या होगा बताइए, आप लिखेंगे टू एस टू, लास्ट में होगा two P five, two S two two P five. अगर हम इसकी बात करें तो क्या हो जाएगा, three S two three P five, three S two three P five. मामला क्लियर है, three S two three P five. यहां पे तो कोई दिक्कत नहीं है, बोलो भाई कोई दिक्कत तो नहीं है, बोलो भाई कोई दिक्कत तो नहीं है। अरे भाई भावनाएं समझो यार, भावनाएं समझो। साइज बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगा, नीचे जाने पर कम। ठीक है जी, ओके। बताओ भाई यहां पे बताइए, यहां पे इनमें बताइए, यहां पे इलेक्ट्रॉन डालना आपके हिसाब से क्या लग रहा है, इलेक्ट्रॉन जाना कहां पे आसान होगा? ये इलेक्ट्रॉन आसानी से यहां पे जा पाएगा या ये इलेक्ट्रॉन आसानी से यहां जा पाएगा, है ना। सोचने के हिसाब से आपको क्या लगेगा, सोचने के हिसाब से लगेगा कि भैया एटॉमिक साइज क्या हो रही है, बड़ी हो रही है, तो इसके लिए इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी यहाँ पे कम होनी चाहिए, ये हम जरूर सोच सकते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे ये चीज नहीं लगानी है, कैसे लगानी है वो सुनिएगा। फ्लोरीन साइज में छोटा है क्योंकि उसके पास सेकंड सेल है, क्लोरीन साइज में बड़ा है क्योंकि उसके पास थर्ड सेल है। तो क्लोरीन जो होगा उसमें देखो क्या है, बड़ा सा घर है उसका, उसका बड़ा सा घर है, और बाहर से जो कोई इलेक्ट्रॉन तुम लेकर के आ रहे हो उस बड़े घर में लेकर के आ रहे हो, और उस बड़े घर में पहले से ही सात इलेक्ट्रॉन रह रहे हैं। सात कौन से, एस और पी वाले मिला के सात इलेक्ट्रॉन पहले से रह रहे हैं। तो जब इलेक्ट्रॉन आएगा तो ये दिल्ली का घर है, कोई दिक्कत नहीं है, घर बड़ा है, आपने क्या किया, अपने रिश्तेदार को यहाँ पे टिका लिया, है ना। तो यहाँ पर प्यार मोहब्बत बना हुआ है रिश्तेदारों के बीच में और क्या बताएँ, आ, इस न्यूक्लियस के बीच में। लेकिन यहाँ फ्लोरीन के केस में यार थोड़ी परेशानी है, मुंबई का घर है, घर है छोटा यार, ऐसा नहीं मुंबई वालों का दिल छोटा, ये भी चाहते हैं उनके रिश्तेदार आए और उनके साथ रहें, चाहते ये भी हैं, नो डाउट प्यार इनमें भी है, लेकिन समस्या यह है कि घर छोटा है और सात लोग उनके वैलेंस सेल में रह रहे थे, तो एक इलेक्ट्रॉन आएगा तो उसको ज्यादा रिपल्सन मिलेगा। वो रिपल्सन क्यों? क्योंकि उसके घर में जगह कम थी, रहने वाले लोग हो गए ज्यादा, मतलब कि यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, मतलब कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है वैलेंस सेल में, वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा है, तो जो इलेक्ट्रॉन आएगा ना उसको हल्का सा रिपल्सन फील होगा, उतनी इज्जत नहीं मिलेगी जितनी फ्लोरीन के केस में मिले, सो जी, सॉरी जितना क्लोरीन के केस में मिलेगी साइज के बड़े होने की वजह से। इसलिए बोला जाता है कि जब क्लोरीन इलेक्ट्रॉन रिसीव करके क्लोराइड बनाता है तो वहां पे अगर मान लो कि डेल्टा एच क्या है, माइनस वाई है, तो भैया वाई की वैल्यू ज्यादा आएगी विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जहां पर एक्स क्या है, जहां पे फ्लोरीन से जब फ्लोरीन नेगेटिव बन रहा था तो जो डेल्टा एच था वो minus x kilo joule per mole था, माइनस एक्स किलो जूल पर मोल था। तो आप कहेंगे क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा होता है, ये इलेक्ट्रॉन को लेकर के खुश और प्रसन्न है, तो भैया ज्यादा से ज्यादा एनर्जी निकाल के वो आपको दे रहा है। मेरी समझ से बात समझ में आ गई होगी, कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होनी चाहिए। अब यहां पे देख लें, जिस तरीके से आपने फ्लोरीन एंड क्लोरीन में लगाया वही आपको यहां पे भी लगाना है, वही चीज आपको यहां भी लगाना है, वही चीज आपको यहां भी, भी लगाना है। देख लीजिए पी ब्लॉक में वही चीज आप लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। जो रीजन आपने इन दोनों के लिए चिपकाया वही रीजन यहां, यहां, यहां और यहां चिपकाएंगे। क्लियर है बात? अरे बोलो भाई क्लियर है क्या? अरे नहीं पॉजिटिव नहीं होगा मेरे भाई। आ, किसने बोला है? राकेश साहब ये गलत हो जाएगा अगर आपने पॉजिटिव बोला। मैंने क्या बोला? अरे ये फ्लोरीन चाहता है इलेक्ट्रॉन लेना, अंदर से खुश है, प्रसन्न, लेना चाहता है, लेगा, वो आएगा भी। मैंने बोला हल्का सा रिपल्सन फील होगा, लेकिन उसका फ्लोरीन का न्यूक्लियस अपने रिश्तेदार को अपने घर ही बुलाएगा ना यार, है ना। प्यार होगा, मोहब्बत होगी तो क्या होगा, एनर्जी तो निकलेगा। समझ गए बात? यहां तक की बात समझ में आ गई? हाँ भाई प्रैक्टिस शीट मिल जाएगी आपको, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं। आगे देख लेते हैं।
अब भैया पूरे periodic table का आप एक बार अच्छे तरीके से क्या कर लीजिए, पोस्टमार्टम इन इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है। आपने क्या पढ़ा, जब आप लेफ्ट से राइट जाते हो तो क्या मिलता है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा मिलती है, लेकिन इनके केस में तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कुछ खास मिलने वाली नहीं है, है ना। ये लोग तो इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार रखते ही नहीं है। आप इनके लिए क्या बोलते हो, इनके लिए डेल्टा एच क्या होगा, तो पॉजिटिव। ये है एंडोथर्मिक, ये इलेक्ट्रॉन को प्यार मोहब्बत नहीं देते तो इनको नेग्लेक्ट करके रखो। बचा और कौन, ये बचा। ये जो फैमिली है ये ऐसी फैमिली है जो इलेक्ट्रॉन को पाकर के भैया एकदम ही प्रसन्न हो जाती है, एकदम ही प्रसन्न हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहां पर पहले से क्या रहता है, N S two N P five, और एक इलेक्ट्रॉन पा करके ये हो जाता है N S two N P six, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन पा करके वो ये बन जाता है। तो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन आराम से उसको गेन हो जाता है। इस वजह से इलेक्ट्रॉन, ये जो फैमिली है ये सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी रखने वाली फैमिली है, ठीक है। अब बताइए, ऊपर से नीचे आएंगे, ध्यान दीजिएगा, ऊपर से नीचे आएंगे तो क्या होगा, कम होगा। ऊपर से, से नीचे आएंगे तो क्या होगा, कम होता जाएगा। तो यहाँ पे आप बना लीजिएगा, यहाँ पे मैं बताता हूँ। देखो फ्लोरीन एंड क्लोरीन में क्या है, क्लोरीन का ज़्यादा, तो पहले गलती ना हो इसलिए आप इनको बना लीजिए। गलती ना करें तो पहले आप क्या करिए, फ्लोरीन क्लोरीन के एग्जाम्पल से बाकियों में बनाइए। लेकिन बाकी में नॉर्मल टेंडेंसी है, नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है, घटती है। नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटती है, नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटती है, नीचे जाने पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होती है मेरे भाई, घटती है। इतनी बात समझ में आ गई है क्या? यस सर। अगर मैं इस फैमिली की बात करूं, इस फैमिली की बात करूं, इसका ऑर्डर बनाइए तो आप क्या बोलेंगे, क्लोरीन सबसे आगे होगा, फिर फ्लोरीन आ जाएगा, फ्लोरीन के बाद फिर कौन आएगा, ब्रोमीन आ जाएगा, फिर आयोडीन आएगा। ठीक है जी। तो ये बात तो आपके दिमाग में चली गई होगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। क्लियर है मामला? खत्म होने वाला है क्लास, कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा अब। ठीक है जी, ओके। अब एक चीज बताता हूं यहाँ पे, oxygen has minimum electron gain enthalpy in the family. Oxygen ना ये अपने फैमिली में सबसे कम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी रखता है। देखो भाई, सल्फर से तो कम है ही है, बल्कि ना ये सबसे कम रखता है, तो आप इसको सबसे नीचे रख सकते हो ऑर्डर में। ऑर्डर में ऑक्सीजन सबसे नीचे आ जाता है। अगर मैं लिखना चाहूँ यहाँ पे ऑर्डर, तो मैं क्या लिखूंगा कि सल्फर का सबसे ज़्यादा है, यहाँ ऑक्सीजन नहीं आएगा, बस सेलेनियम आएगा, फिर टेलुरियम आएगा, है ना। मान लो पोलोनियम को हम थोड़ी देर के लिए रिजेक्ट करते हैं कि मान लो हमारे पास पोलोनियम नहीं है, तो हम डायरेक्ट यहाँ पे क्या छापेंगे, ऑक्सीजन। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ ऑक्सीजन को आप यहाँ पे लगा देंगे। क्लियर है मामला? यस। अगली चीज क्या है, हैलोजन फैमिली के अंदर भैया पूरी फैमिली ही मैक्सिमम रखती है electron gain enthalpy in the periodic table. अगली चीज देखो, any element from group 17 has higher electron gain enthalpy with respect to other element. समझा देता हूं। देखो इस फैमिली में सबसे कम किसका है, पूरी फैमिली में सबसे कम किसका है, इसका है।
किसका कम है भैया? आयोडीन का। लेकिन देखा यह जाता है कि जो सबसे कम वाला है ना, वो बाकियों के सबसे ज्यादा से भी ज्यादा होता है। क्या बात कर रहे भैया, क्या बात कर रहे भैया, ये है देखने में क्या बोला जा रहा है कि ये देखने को मिलता है सल्फर आयोडीन में आयोडीन का ही ज्यादा होता है। ठीक है जी। Any element from group 17 has higher electron gain enthalpy with respect to other element in the periodic table. शानदार चीज लगी ना आपको? यस सर। अब आते हैं कुछ क्वेश्चंस करते हैं। ये क्वेश्चन आप पढ़िए पहले, टाइम लगेगा, क्वेश्चन पढ़िए, टाइम लगाइए, क्वेश्चन को पढ़िए। यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है। यहाँ पे आपको बताया क्या जा रहा है, आपको बताया जा रहा है कि formation of oxide to O two negative, मतलब ऑक्सीजन से आप ओ टू नेगेटिव बना रहे हो। जब आपने पहला इलेक्ट्रॉन दिया तो इसने इलेक्ट्रॉन लेकर के अपने अंदर से एनर्जी निकाला, तो ये क्या हो गया? एंडोथर्मिक। ये क्या हो जाएगा, सॉरी ये क्या होगा, एक्सोथर्मिक, क्योंकि इलेक्ट्रॉन को पा करके वो क्या कर रहा है, अपने अंदर से निकाल रहा है, तो इसलिए एक्सोथर्मिक। लेकिन जब उसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया और उसके एनायन बन गए, एनायन बनने के बाद वो इलेक्ट्रॉन रिसीव अब नहीं करना चाहता, तो बाहर से आपको एनर्जी देनी पड़ेगी, तो ये होगा एंडोथर्मिक। ऊपर वाला एक्सोथर्मिक, नीचे वाला एंडोथर्मिक। लेकिन क्या लिखा गया, thus process of formation of O two negative in gas phase is unfavourable even though O two negative is isoelectronic with neon. ये क्या कहना चाहते हैं मैं आपको समझाता हूं। ये कुछ ऐसा सवाल बना रहे हैं कि देखो यार, ऑक्सीजन था, आपने ओ टू नेगेटिव बनाया, यहां पे तो नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं था, लेकिन जो आपने यहां बनाया वो तो नियॉन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन गेन कर रहा है, ये ओ माइनस से, ठीक है, ओ माइनस, ये वाले की बात कर रहा हूं मैं। यहां पर तो क्या है, इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, लेकिन आपने यहां इलेक्ट्रॉन दिया तो ये इनर्ट गैस बन गया, तो इनर्ट गैस तो स्टेबल होना चाहिए। अगर ये स्टेबल है तो यार यहां एनर्जी तो निकलनी चाहिए थी ना, क्योंकि लास्ट में जो चीज बन रही है वो तो स्टेबल है। लेकिन आप क्या बता रहे हो कि यार एनर्जी देनी पड़ रही है, तो उसका क्या रीजन बताएंगे? उसका रीजन ये है कि उसकी खोपड़ी पर जो आपका एनायन बना है उसकी खोपड़ी पहले से नेगेटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन देने की वजह से वहां रिपल्सन होता है। ये मैं अलग से एक फैक्ट समझा रहा हूं, क्वेश्चन पे आ रहा हूं, इतनी बात समझ में आ गई? यस सर। आप पढ़िए, यहां पे लिखा है electron repulsion over with the stability gained by the achieving noble gas configuration. वो कह रहे हैं भले वो उन्होंने नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन गेन कर लिया हो, लेकिन रिपल्सन बहुत तगड़ा था, इसलिए हमें बाहर से एनर्जी लगानी पड़ी है। तो ये चीज समझ में आई क्या? बोलो भाई, ये चीज समझ में आई क्या? शायद आ गई होगी, पूरा आनंद लीजिए। आगे देखिए, ये आप खुद करेंगे, इनमें आप खुद करेंगे, मैं आपको हिंट दे दूं, हिंट दे दूंगा भैया। देखो मैंने क्या बताया, ये ग्रुप 17 के लोग हैं और ये ग्रुप 16 के। ग्रुप 17 और 16 में हमेशा ज्यादा कौन? ग्रुप 17। 17 16 में ज्यादा कौन? बोलो भैया, ये कहां से हैं? ग्रुप 16। ये कहां से हैं? ग्रुप 17। भले ये आयोडीन है लेकिन इसका ज्यादा ही होगा।
देख लीजिए। और आपको मैंने क्या बताया था, सल्फर से ऑक्सीजन के लिए बोले तो सल्फर से सेलेनियम, सेलेनियम के बाद ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन का क्या होता है अपनी फैमिली में सबसे कम होता है। अब मैंने ये भी जवाब बता ही दिया है। इन दोनों की बात करें तो ये हो जाएगा, इन दोनों की बात करें तो ये हो जाएगा, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन कर लेते हैं, शायद आप यहाँ पे गलती कर बैठेंगे लिथियम और बोरॉन के केस में। तो मैं आपको बता देता हूँ कि लिथियम के केस में ज़्यादा देखने को मिलता है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ठीक है जी। अब आपको यहाँ पे लिख के बता देता हूँ, जो आपका लिथियम है वहां पर क्या है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एस वन आता है, यहाँ पे एस टू पी वन आता है। बोलो आता है कि नहीं आता है? एस टू पी वन आता है। तो देखो भैया, जो बाहर से इलेक्ट्रॉन आप लेके आओगे लिथियम को देने, वो तो एस ऑर्बिटल में जाएगा, लेकिन जब बोरॉन को देने आओगे तो वो तो पी ऑर्बिटल में जाएगा। तो आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ जाना ज्यादा पसंद करता है? एस ऑर्बिटल में, क्योंकि वो न्यूक्लियस के बगल में रहता है। अगर वहां जाना पसंद करेगा तो मतलब अंदर से वो एनर्जी निकालेगा, इसलिए लिथियम की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा आती है with respect to, with respect to boron. इतनी बात ठीक है? Yes sir. अब अगला एक सवाल आप खुद करेंगे, क्या लिखा है चलिए बता ही देता हूं, क्योंकि आपको जब तक ये कहूंगा ना आप खुद करोगे, अगला कोई आए सर आप ही बता दो। देखो least stable ion, least stable ion का मतलब समझा देता हूं। जैसे मान लो कोई एक एटम है, कोई एक एटम है और वो क्या कर रहा है, यहां पर देखना सब पे नेगेटिव चार्ज बना हुआ है, सब पे नेगेटिव चार्ज बना हुआ है, मतलब कि ए नेगेटिव बन रहा है। तो ये बना कैसे होगा, इन्होंने इलेक्ट्रॉन रिसीव करके ये चीज बनाई होगी, यही होगा। न्यूट्रल एटम था, इलेक्ट्रॉन को इन्होंने रिसीव किया, एनायन बना दिया, यही यहां पे प्रोसेस चल रहा होगा। अब सवाल आता है कि ये जो एटम है जिसको आप इलेक्ट्रॉन दे रहे हो, ये कब स्टेबल होगा, कब भैया स्टेबल नहीं होगा। इसकी लाइन कैसे पता की जाती है कि आप ये चेक करते हो कि जो लास्ट वाला है क्या उसके पास, ध्यान सुनना, क्या उसने अपने आप को बनाने के लिए बाहर से एनर्जी ली है। अगर, अगर ध्यान से सुनना, इलेक्ट्रॉन लेते वक्त आपने बाहर से एनर्जी भी दी है, दोबारा बोलना, दोबारा बोलना भैया, क्या बोला मैंने? अरे जो ए है उसने इलेक्ट्रॉन लिया और इलेक्ट्रॉन को लेते वक्त आपने एनर्जी भी रिसीव करी, तो एनर्जी ज्यादा हो जाएगी ना भाई, क्योंकि आपने बाहर से एनर्जी ली है, इसका मतलब इसकी एनर्जी ज्यादा होगी। एनर्जी ज्यादा होगी तो इसका मतलब क्या हुआ, इसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसी कंडीशन ढूंढो जहां पे, जहां पे लीस्ट स्टेबिलिटी है, मतलब वहां पे एनर्जी ज्यादा है। और एनर्जी ज्यादा कहां पे होगी, जहां पे पहले से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होगा, तभी आपको बाहर से एनर्जी भी देनी पड़ी और इलेक्ट्रॉन भी देना पड़ा। I hope आपको जवाब मिल गया होगा। कौन सा भैया, कौन सा जवाब होगा बताओ? बेरिलियम पर, बेरिलियम पर नेगेटिव, क्योंकि बेरिलियम स्टेबल था तो इसको इलेक्ट्रॉन भी देना पड़ा और एनर्जी भी देनी पड़ी, इसलिए भैया तब जाके बेरिलियम नेगेटिव बना। तो बेरिलियम नेगेटिव क्या होगा, लीस्ट स्टेबल होगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगला देखते हैं, मेटालिक करेक्टर का मतलब क्या है। मेटल्स उनको बोला जाता है जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकाल करके खुद को पॉजिटिव चार्ज बनाने की क्षमता रखते हैं। और मेटालिक करेक्टर आप कह सकते हो कि जहां कहीं पे आयनाइजेशन एनर्जी जिसकी कम होगी वो अच्छा मेटल बोला जाएगा, तभी तो वो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा जल्दी निकाल पाएगा।
तभी तो वो इलेक्ट्रॉन ज्यादा जल्दी निकाल पाएगा। यस सर। अगला है non metal character. Non metal character का मतलब कोई है जो इलेक्ट्रॉन आराम से रिसीव कर ले और अपने आप को एनायन बना दे। ये कब संभव है? जब उस एम का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अच्छी हो, है ना, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या हो, अच्छी हो। तो और आप बताइए, आप जनरल टेंडेंसी लेनी है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं लगाना इन दोनों केस में, सिंपल है, जनरल टेंडेंसी से सवाल होता है यहाँ पे, है ना, एक्स्ट्रा कुछ नहीं लगाएंगे। जब आप लेफ्ट से राइट जाते हो तो आपको क्या दिखता है? आपको दिखता है कि आयनाइजेशन एनर्जी यहां से वहां जाने पर बढ़ती है। अगर इधर से इधर जाने पर आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है मतलब कि मेटालिक करेक्टर घट जाएगा। लेकिन इधर से इधर जाने पर आप देखते हो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है, इसका मतलब नॉन मेटालिक करेक्टर। तो नॉन मेटल्स इधर होते हैं, मेटल्स मेरे भैया इधर होते हैं। और मैं अच्छे मेटल्स की बात करूं, अच्छे मेटल्स कहां मिलेंगे? जहां पे लोअर आयनाइजेशन एनर्जी होगी। तो अगर मैं बोलूं कि मेटालिक करेक्टर, ध्यान से सुनना, अगर मैं मेटालिक करेक्टर की बात करूं तो अच्छा मेटालिक करेक्टर कहां देखने को मिलेगा? नीचे की तरफ। मैं मेटालिक करेक्टर बना रहा हूं ये ऑर्डर, ठीक है जी, क्यों? क्योंकि जिसकी आयनाइजेशन एनर्जी कम होगी वो एक अच्छा मेटल बोला जाएगा। अरे बोलो भाई, इतनी बात क्लियर है, समझ में भी आ रही है? अच्छा, इसी को बोलते हैं मेटालिक करेक्टर के अच्छे होने का मतलब भी, भी होता है कि reactivity of metal, reactivity of metal, reactivity of metal, ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा? नीचे वाला, एक्टिव रिएक्टिव, ऐसे कोई शब्द आए तो आपको क्या देखना है? मेटालिक करेक्टर देखना है। तो आप क्या देखते हो? आप यही देखते हो कि देखो भैया इधर की तरफ क्या होते हैं नॉन मेटल्स, और इधर की तरफ क्या होते हैं मेरे भैया, बोलो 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 क्या होते हैं? मेटल्स। तो देखो भैया मैं आपको बताता हूं मेटल्स कहां से कहां तक है। देखो इसके इधर, इसके इधर जितने भी लोग देख रहे हो सब के सब मेटल्स हैं। इसके इधर जितने भी लोग देख रहे हो ये मेटल्स हैं। इतनी बात समझ में आ गई सर? लग तो रहा है कुछ समझ में आया है, देखते हैं। बाकी ये देखना भैया, ये अब यहाँ पे कुछ लोगों ने शायद अब तक गलत पढ़ा होगा तो उनके लिए थोड़ा दिक्कत हो सकती है। ये जो बीच में लोग हैं ना, ये मेटलॉइड हैं। मेटल और नॉन मेटल दोनों का करेक्टर, भैया इधर नॉन मेटल इधर मेटल, दोनों के बीच में कौन? मेटलॉइड। तो दोनों का करेक्टर जो रखेगा वो मेटलॉइड। याद कैसे रखेंगे? आज सबसे तेजी, आज सबसे तेजी, आज सबसे तेजी से पढ़ाया जा रहा है। आज सबसे तेजी मेटलॉइड्स होते हैं। आज मतलब ये आज सबसे तेजी, आज सबसे तेजी मेटलॉइड्स होते हैं। आप शायद ये कहें कि भैया सिलिकॉन भी लिखा हुआ है, नहीं, ये सबको छोड़िए, बाकी ये पांच लोग आपके जेई के हिसाब से आप ये पांच लोग याद रखेंगे हमेशा। पांच लोग क्या होते हैं? ये मेटलॉइड्स होते हैं। ना तो बोरॉन मेटलॉइड, बोरॉन एक नॉन मेटल है और सिलिकॉन भी एक नॉन मेटल ही है, सिलिकॉन भी एक नॉन मेटल ही है। इतनी कहानी समझ में आई? तो ये ऊपर के लोग अब जो बचे वो क्या है? यहां से देखो, यहां के लोग नॉन मेटल्स, मेटलॉइड, नीचे मेटल्स। शायद कहानी क्लियर हो गई होगी। आगे आ जाते हैं, that is electronegativity. Electronegativity क्या होती है इसको यहां पे समझ लेंगे।
Tendency of an atom to attract shared pair of electrons from an covalent bond. जैसे मान लीजिए हमारे पास कोवेलेंट बॉन्ड है, अभी समझा रहा हूं, इस फैक्ट पे आऊंगा, लेकिन यहाँ पे समझिए। जैसे मान लो ए और बी है, अगर मैं कहना चाह रहा हूं, मान लो मेरे अंदर इच्छा हुई, बिना समझे ही मैं ये कहना चाहता हूं, electronegativity of A is greater than B, तो इसका मतलब क्या है? अगर ए ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसका मतलब होता है कि उसको इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचने पड़ेंगे इस बॉन्ड पेयर में जो है। अगर इलेक्ट्रॉन इनकी तरफ आएंगे, जैसे दो, दो इलेक्ट्रॉन थे ना भाई, अब मान लो दोनों इलेक्ट्रॉन खिसक करके कहाँ गए, ए की तरफ। अगर इलेक्ट्रॉन ए की तरफ आएंगे तो इलेक्ट्रॉन पर कौन सी चार्ज है, नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी ए के ऊपर इकट्ठा हो रही होगी, तो इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा। दूसरे पर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। ठीक है, तो आप क्या बोलोगे, एक ऐसा एटम जो अपने ऊपर नेगेटिव चार्ज बनवाना चाहता है इलेक्ट्रॉन्स को खींच करके, उसको इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कहते हैं। और ये जो कार्यक्रम चल रहा है टेंडेंसी, उसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं। दैट्स इट, इतनी बात होती है। अब कंपैरिजन पे आ जाते हैं। मान लो मेरे पास, ध्यान सुनना, दो लोग थे, दो लोगों में मैंने ये कहा कि देखो यार Z effective of A, Z effective of A मान लो कि ज्यादा है, जेड इफेक्टिव ऑफ ए ज्यादा है विद रिस्पेक्ट टू बी, तो मैंने ये ए बनाया है और मैंने ये बी बनाया, ये ए बनाया और बी। जेड इफेक्टिव का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियर पावरफुल है। अगर न्यूक्लियस पावरफुल है तो जो दोनों इलेक्ट्रॉन यहां पे रखे गए थे, शेयर करके जो दोनों के बीच में इलेक्ट्रॉन रखे गए थे, उसको अपनी तरफ आसानी से कौन खींच पाएगा, तो आप कहेंगे ए खींच पाएगा। ए क्यों खींच पाएगा, क्योंकि उसका इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज अच्छा है, तो इलेक्ट्रॉन मूव करके कहां जाएगा, टुवर्ड्स ए न्यू, ए के न्यूक्लियस, है ना, तो इधर की तरफ मूव करेगा। अगर इलेक्ट्रॉन इधर मूव करेगा तो उस पर कौन सा चार्ज आएगा, थोड़ा सा चार्ज आएगा, पार्शियल नेगेटिव चार्ज उस पर आ जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई? अरे बोलो भाई, इतनी बात समझ में आ गई है क्या? सिंपल सी बात है, रटना नहीं है, यहां से आपने लॉजिक लगाया। दूसरा देखें, अगर मैं कहूं, अगला फैक्ट देखेंगे। अच्छा बताओ, जेड इफेक्टिव के बढ़ने से क्या होता है? आपने क्या पढ़ा, जेड इफेक्टिव जिसका ज्यादा था उसी की, बच्चों अब स्टेबल हो गया क्या? एक बार बताना, अब स्टेबल हो गया क्या? ओके ओके, शायद स्टेबल हो चुका है। ओके ओके भाई, ओके। एक बार मैं दोबारा बता देता हूं ना, जो आपने बोला है उस चीज़ को मैं, है ना, एक बार मैं बता देता हूँ, डोंट वरी डोंट वरी। यहाँ की बात चल रही थी, हम यहीं पे पहुंचे थे सेकंड पे, आपका लैग वाला कार्यक्रम यहीं शुरू हुआ था। मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, चिंता की कोई बात नहीं है, कुछ नहीं छोड़ा है आपका, ठीक है जी। यहाँ पे देखें, अगर मैं बोलूँ कि साइज ऑफ ए कम है with respect to size of B, size of A is less than size of B, तो हम कैसे बनाएंगे भैया? बोलेंगे साइज ऑफ ए छोटा है with respect to size of B, तो आप क्या बोलेंगे ए और बी के बीच में, अरे जो गठबंधन के समय बना था इलेक्ट्रॉन कहाँ गया सर, यहां आया।
अरे इन दोनों इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ कौन खींच पा रहा है? सर ये खींच पाएगा ए। कौन खींच पाएगा? अरे ए खींच पाएगा, क्योंकि साइज में छोटा है, उसका न्यूक्लियस के पास पड़ेगा। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां मूव करेगी? टुवर्ड्स ए। अगर इलेक्ट्रॉन ए की तरफ आएंगे तो ए क्या बोला जाएगा? इलेक्ट्रोनेगेटिव। क्यों? क्योंकि उसका पावरफुल था क्या भैया? न्यूक्लियस। इस समय पावरफुल क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि करीब में मिल गया है। मामला क्लियर है? यस। तो यहां पर एक फैक्ट देखें, अगर आपने साइज बढ़ा दिया, बताइए साइज बढ़ा दिया तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो गई? कम हो गई, साइज ऑफ बी के हिसाब से, है ना, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो गई? कम हो गई। अब एक बात बताओ, ये फैक्टर आप कब लगाते हो? ये फैक्टर आप लगाते हो जब आप लेफ्ट टू राइट चलते हो। जब आप लेफ्ट टू राइट चलते हो मतलब कि पीरियड में चलते हो, तब ये कहानी लगानी है। लेकिन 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 ये कहानी कब लगानी है? जब आप ऊपर से नीचे चलें, किसी ग्रुप के अंदर चलें, किसी ग्रुप के अंदर चलें तो आपको ये कहानी लगानी है। ओके सर, समझ में आ गया। अगला देख लेते हैं। अगला है मुलिकन स्केल। सिर्फ कुछ चीजें हैं जाननी है, वो देख लेते हैं। अगला देख लें भैया, आगे देखते हैं। इट इज, जो मुलिकन स्केल है वो बेस्ड है एक एम्पेरिकल रिलेशन पे, जो कि energy of the bond and electronegativity पर डिफाइंड है। एम्पेरिकल का मतलब होता है जुगाड़, है ना। यहाँ पर इसका कोई डेरिवेशन नहीं दिया गया है, लेकिन एक्सपेरिमेंट्स के फैक्ट्स को, डेटा को देख करके एक फॉर्मूला क्रिएट किया जाए जब कभी भी, तो वहां पे लिखा जाता है कि ये एम्पेरिकल फॉर्मूला है। क्या है वो? वो एम्पेरिकल फॉर्मूला है। इतनी बात समझ में आ गई है क्या? इसमें कोई दिक्कत नहीं है? अभी भी लैग आ रहा है, एक बार देख लें अगर लैग नहीं है तो। ओह, एक बार आप चेक करें तब तक, एक मिनट, ये स्विच कर गया है यार। ओ ओके, यहाँ पे कुछ चेंज करना पड़ेगा। एक्चुअली ये पॉलिंग था, वो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया। ठीक है जी, पॉलिंग स्केल, पॉलिंग स्केल का ये रूल था। ठीक है जी, ये फॉर्मूला आपको याद हो तो ठीक है, नहीं याद है कोई बात नहीं है, कुछ चीज़ें जाननी होती है। देखो ये क्या लिखा है, मान लो ए और बी हमने शुरू में ही बताया था, उनके बीच में बॉन्ड था। ये क्या लिखा है, chi A minus chi B. Chi क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ ए, और अगला क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ बी है। ठीक है जी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ बी है, तो वो लिखा है zero point two zero eight under root delta. Delta क्या है वो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। डेल्टा क्या है, एनर्जी, ये क्या है, bond energy, bond energy of A B, ये क्या bond energy of A A, bond energy of A, B B. मतलब ऐसे समझो कि आपको ना एक्चुअली निकालना है इसका, लेकिन इसको निकालने का एक तरीका, इनडायरेक्ट तरीका लगाया गया है कि ए और ए का ठीक है, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि आपको ए और बी के जो बीच में जो बॉन्ड है, ए और बी के बीच में जो बॉन्ड है, उस बॉन्ड से रिलेटेड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कंपेयर करनी है ए और बी का, ठीक है, और इसके बॉन्ड एनर्जी के साथ करनी है। तो हम क्या करते हैं, तीन बॉन्ड एनर्जी यहाँ पे कंसीडर करते हैं, उसको इस तरीके से बोलते हैं कि हमने इसका एक, आप समझ लीजिए कि एक इसका क्या ले लिया है, मीन ले लिया, फिर इसमें से घटा दिया, तो जो वैल्यू आई है उसको हमने यहाँ पुट कर दिया। उतनी कहानी नहीं जाननी, पॉलिंग स्केल की दो चार चीज़ें मैं बता दूंगा, बशर्ते ये लाइन आपको पता होनी चाहिए कि बॉन्ड एनर्जी और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बीच में रिलेशन होता है इन पॉलिंग स्केल। लेकिन मुलिकन स्केल में, ये मुलिकन स्केल है, ये मुलिकन स्केल है, है ना। मुलिकन स्केल में क्या होता है, आपको किसी एटम का आयनाइजेशन एनर्जी लेना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम में, और इलेक्ट-, इसके बाद लेना है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, वो भी लेना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम में। दोनों को लिख करके डिवाइड कर दोगे तो उस एलिमेंट का क्या आ जाएगा, काई मतलब कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आ जाएगा। मुलिकन स्केल और पॉलिंग स्केल के बीच में जो रिलेशन है वो ये है कि Mulliken scale is equal to ये देखा जाता है, पॉलिंग स्केल में जब आप 2.8 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपको मुलिकन स्केल मिल जाता है। ठीक है, खत्म होने वाला है, ज़्यादा टाइम नहीं बचा है भाई, कम टाइम में ही अब काम निपटने वाला है आपका। यहाँ पे क्या लेफ्ट से राइट जाएंगे तो ज़्यादा होगा, ऊपर से नीचे जाएंगे तो कम होगा। तो आप बताइए सबसे ज़्यादा किसका है, फ्लोरीन का। फ्लोरीन यहाँ पे मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, इसको अब देख लेते हैं। फ्लोरीन क्या होगा, मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए, सिंपली आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए यार। ठीक है, फ्लोरीन का आप देखो पॉलिंग स्केल के हिसाब से 4.0 है, क्लोरीन पे आप देखोगे ये 3.0 आ जाता है, नाइट्रोजन पे भी आपको 3.0 मिलेगा। आपको याद करा देता हूँ ये कैसे करना है, इससे 0.5 कम ले आओ, 0.5 कम होगा तो ये 3.5, 3.5 से 0.5 फिर कम लेके आओ, फिर से लेकर के आओ, ठीक है, तो इस तरीके से लेकर के आओगे तो यहाँ पे हो जाएगा 1, ये 1.5, ये हो जाएगा 2। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आप उधर से याद करना चाहें उधर से याद कर लीजिए। ठीक है, तो इनका क्या है 1, ये आपने पॉलिंग स्केल के हिसाब से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लिख दिया है, कोई दिक्कत तो नहीं है सर? कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हो जाएगा 2.8 और इसका हो जाता है 2.5, ये कम होता इस तरीके से जाता है। ठीक है, क्लोरीन से यहाँ आएंगे तो पहले आपको यही घटाना है, तो ये 3 से 2.5 हो जाएगा, 0.5 घटाना है पहले वाले में, फिर आपको 0.4 घटाना है, 0.4, तो इसका हो जाता है 2.1, इसका हो जाता है 2.1। और एक चीज़ और बताता हूँ, 4 से 1 घटा के 3 बना, यहाँ पे क्या है 1 में से 0.1 घटाओगे तो 0.9 बनेगा, 0.9। अब यहाँ से कैसे जाओगे 0.3, यहाँ से 0.3 करने पर कितना हो गया 1.2, इसका कितना हो जाएगा 1.5, यहाँ से 1.5, यहाँ पे क्या हो जाएगा 1.8, यहाँ पे क्या 0.3 की कहानी है, 0.3 की कहानी है, ठीक है जी, यहाँ पे भी 0.3 की कहानी है। तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। उल्टा करना चाहें तो कैसे बोलेंगे, यहां से पहला चले तो 0.5, दूसरा है तो 0.4, और 0.4 के बाद सब में 0.3, 0.3 कम करते जाएंगे तो सबका आपको याद हो जाएगा। यूजुअली इसी की जरूरत है, इससे ज्यादा जरूरत नहीं होती। कहानी खत्म करते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन करिए, electronegativity of aluminium is similar to, वैसे तो आपको याद करा दिया है, आप चाहो तो वहां से कर सकते हो, है ना, नहीं तो आप किसके साथ देख सकते हो, बोलो भैया, लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, बोरॉन के नीचे एल्युमिनियम, यहाँ पे मैग्नीशियम। आप क्या देखते हो कि इन दोनों के बीच में आपस में कुछ रिश्ते थे जिसको डायगोनल रिलेशनशिप करके कुछ बोला जाता था, इनके आपस में रिश्ते थे, तो डायगोनल रिलेशनशिप की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या आ रही है, सेम आ रही है। तो पीछे हमने कहानी भी आपको समझाई है, ठीक है, ओके। अगला देख लेते हैं oxide, last but not the least, यहाँ से क्वेश्चन आता है और इसको मैंने पहले भी पढ़ा रखा आपके चैनल पे। इसको इसी तरीके से ना एक पेज पे ही लिखना, कहीं पे लिख लो, नोट डाउन करो। ऑक्साइड्स के बारे में बात करते हैं, पहले ना आपको एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स याद करने हैं। ये क्लास खत्म होने वाली है अगले 10 मिनट के अंदर, सिर्फ और सिर्फ आप ध्यान दे करके इसको यहीं पर याद करने की कोशिश करें तो बहुत अच्छा है, ज्यादा टाइम ना लगाएं अब, ठीक है। एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कौन कौन से होंगे, देखो भैया, पहले ये आयंस याद करने पड़ेंगे। क्या लिखा है, आज फिर सब कार वेंटो तेरा, नोट डाउन करें, क्या बोला मैंने, आज, ए डबल ए एस, आज फिर, आज फिर सब, आप बोलिए कि इसमें चैट में आप लिखिए, आप चैट में कृपया लिखें ये चीज, वेंटो तेरा, आज फिर सब कार वेंटो तेरा, देख लीजिए, आज फिर सब कार वेंटो तेरा। तो देखना आज में कितने वर्ड्स दिख रहे हैं, यहाँ पे कितने अल्फाबेट्स दिख रहे हैं, 1 2 3, 3 है तो यहाँ पर लिखिए 3 प्लस, यहाँ पे कितना है एफ ई आर में 1 2 3, तो यहाँ पे भी है 3 प्लस, सब में 3 तो 3 प्लस, कार में 3 प्लस, 3 है ना, वेंटो में 1 2, वेंटो एक गाड़ी का नाम है जी, 1 2 3 4 5, तो ये हो जाएगा 5 प्लस। ये क्या 13 में हो जाएगा, अ, 13 हो जाएगा तो plus four, plus four, T E R A, ठीक है। इतना, इतना आपने लिख दिया, लिखिए सब लोग लिखो यार कि आज, आज की स्पेलिंग ए ए एस है, आज फिर सबकार वेंटो तेरा, तो आपके सामने ये आयंस आएंगे। अब मैं जो लाइन बोलूंगा वो संभालिएगा, वो लाइन ये है कि इन आयंस के अगर ऑक्साइड्स दिख जाएं, ऑक्साइड क्या होते हैं, अरे एलिमेंट होगा ऑक्सीजन, तो इनके साथ अगर ऑक्सीजन का कॉम्बिनेशन हो और वहां पर ये ऑक्सीडेशन स्टेट नजर आए तो आप ये दावे के साथ बोलिए कि ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं। ये क्या है मेरे साथ बोलिए, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं। मामला क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को नहीं होनी चाहिए। अगली चीज देखिए, अगला क्या है, जान सुनो बे आलिया, जान सुनो बे, नोट डाउन करें, जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने। दिमाग खराब था आलिया का, क्या करें, वो कहां गई, पब गई हुई है कैडबरी लेने, ठीक है जी। तो जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने, नोट डाउन करें कृपया, जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने। यहां पे भी जो इनके ऑक्साइड्स होंगे वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स होंगे। अरे ऊपर वालों का तो ऑक्सीडेशन स्टेट याद करना है, नीचे वालों का याद नहीं करना है। नीचे वाले किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में नजर आ जाएं, आप ये गारंटी के साथ खुली चुनौती दीजिए कि ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं, कोई शक और कोई समस्या यहां पे नहीं होने वाली है। इतनी बात ठीक है क्या? इतनी बात ठीक है क्या? मामला एकदम क्लियर है? यस सर क्लियर है। चलिए आगे देख के बता देता हूं आपको। देखिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है, याद करिए जान सुनो बे, अभी आपने चैट में लिखा नहीं, लिखिए जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने, ठीक है जी, नोट डाउन हो गया? यस सर, नोट डाउन हो गया। अब देखिएगा आज, आज फिर सब कार वेंटो तेरा, ये क्या है भैया? एम्फोटेरिक, और इनका ऑक्सीडेशन स्टेट आप चेक कर लीजिए, ऊपर वाला ही मिल रहा होगा। अगला देख लीजिए, अगला क्या है? जान, अगला क्या भैया? जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने में, जान सुनो बे आलिया पब गई कैडबरी लेने, ठीक है जी। अरे ये ऊपर वाला यहां तक था, देखो सुनो तक आ गया। अगला क्या है? लेड से लेकर के आगे देखो, यहां पर लेड के आपको यहां पे चार ऑक्साइड्स दिख रहे होंगे, तो यहां पेपर में जाके शक मत करना, कोई भी दिख जाए उससे फर्क नहीं पड़ता, अपना फॉर्मूला कहीं फेल नहीं होगा, अपने फॉर्मूले का कोई एक्सेप्शन नहीं है, अपने फॉर्मूले का कोई एक्सेप्शन नहीं है भाई। लेड के चार ऑक्साइड्स होते हैं और ये चार के चारों क्या होंगे? बोलो भाई क्या होंगे? एम्फोटेरिक। क्या बताया मैंने कि जो नीचे लिखी हुई लाइन है उसमें भैया कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट ले लो, जैसे लेड का यहाँ पे प्लस टू है और यहाँ पे प्लस फोर है, प्लस टू प्लस फोर दिखे कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये एम्फोटेरिक ही बोले जाएंगे, ठीक है। तो ये सब के सब एम्फोटेरिक हो गए। कैडबरी लेने, है ना, कैडबरी की एक बार बात बता देता हूँ, जो कैडमियम ऑक्साइड है ना, इस देखो यार जो एम्फोटेरिक होते हैं उनके अंदर बेस का भी नेचर होता है, एसिड का भी नेचर होता है, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा मतलब ऐसा समझो कि 63% बेसिक करेक्टर है इसके अंदर, है ना। इसके बावजूद ये क्या बोला जाता है? एम्फोटेरिक। अब ऐसा नहीं होता कि 50-50% करेक्टर होता है, नहीं, है ना, ओके, बस थोड़ा सा इसमें ज़्यादा है बेसिक करेक्टर, लेकिन वो कंसिडर कहाँ किया जाता है? एम्फोटेरिक में। तो पहले पेपर में कुछ भी देखो, सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है, पहले आपके दिमाग में एम्फोटेरिक आएगा, एम्फोटेरिक खत्म हो जाए, आपने देखा चलो एम्फोटेरिक तो नजर नहीं आ रहा है, तब आप जाकर के न्यूट्रल देखेंगे, सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। न्यूट्रल ऑक्साइड्स देखेंगे, न्यूट्रल ऑक्साइड्स तीन याद, याद करने हैं, सी ओ, एन ओ और एन टू ओ, ये तीन ऐसे ऑक्साइड्स हैं जो कि क्या है भैया? न्यूट्रल हैं, है ना, ना तो एसिड ना तो बेस, क्या है ये? न्यूट्रल हैं। तो ये तीन याद होने चाहिए। इसके बाद याद होने चाहिए बेसिक ऑक्साइड्स, तो पहले ये, फिर ये, फिर ये, सीक्वेंस में याद करना है और पेपर में इसी सीक्वेंस में अप्लाई करना है। अच्छा जी, बेसिक ऑक्साइड अक्सर नहीं सुनते कि हमारे जो मेटल्स होते हैं वो तो, आ, बेसिक इन नेचर होते हैं, नहीं भैया, इस, इस चीज का मैं धज्जियां उड़ा दूंगा भाई, कोई शक नहीं, जो समझा दिया है सर, बट टू प्लस सबसे ज्यादा एम्फोटेरिक होगा प्लस से, अरे वो अलग बात है, बट एम्फोटेरिक होगा ना, कंसीडर करेगा। पेपर में यह पूछा जाएगा कौन एम्फोटेरिक है कौन नहीं है, तो उस तरीके से जवाब देना होगा कि भैया चाहे लेड प्लस टू में हो चाहे प्लस फोर में, वहां पे आप क्या बोलते हो कि सबके सब एम्फोटेरिक हैं, सबके सब क्या है, एम्फोटेरिक हैं। ओके, अभी मैं बाकी आप जो बोलना चाह रहे हैं मैं वो समझ चुका हूं, यहां पे अब मैं बताऊंगा। मेटल्स हैं, देखिए मेटल्स अगर प्लस वन के अंदर हैं, प्लस टू के अंदर हैं या प्लस थ्री के अंदर है, मेटल्स अगर plus one plus two plus three oxidation state के अंदर हैं तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे भैया वो मेटल्स क्या होते हैं, बेसिक होते हैं। लेकिन oxidation state plus one plus two plus three हो तभी, हमेशा नहीं। लेकिन अगर metal plus four oxidation state के अंदर आ गए, मेटल्स अगर प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर आ गए तब आप बोलोगे कि वो एम्फोटेरिक है। लेकिन अगर मेटल प्लस फाइव प्लस सिक्स और प्लस सेवन के अंदर है तो वो एसिडिक होता। क्या बात कर रहे हो भैया, मेटल के ऑक्साइड एसिडिक भी हैं? यस जनाब, लेकिन वहां पर मेटल की खोपड़ी पे plus five plus six plus seven oxidation state होने जरूरी है। मामला क्लियर है क्या? यस सर। आप एक चीज देख रहे होंगे, जैसे जैसे ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ रहा है एसिडिक नेचर बढ़ रहा है। तो आप क्या कहोगे, जब ऑक्सीडेशन स्टेट कम होता है तो उसके अंदर बेसिक नेचर होता है, लेकिन ऑक्सीडेशन स्टेट के ज्यादा होने से एसिडिक करेक्टर ज्यादा होता है। बोलो भाई मामला ठीक है, यहां तक की बात में कोई दिक्कत तो नहीं है? अच्छा जी, आगे देख लेते हैं। यहां देखिए, यहां पे जो आपके मेटल्स हैं उन मेटल्स पे प्लस वन या प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है, बेसिक ऑक्साइड। एम्फोटेरिक की बात करें तो यहां पर आपको हर जगह प्लस फोर दिखेगा, Z R O two, T I O two, M N O two. अगला देखिए F E C O three, sorry, F E O three, C R O three, M N two O seven, ये सब एसिडिक ऑक्साइड्स हैं। तो छांटने में कोई दिक्कत अब से नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आप कहोगे भैया एक बात बताओ, एल्युमिनियम जो प्लस थ्री है, एल्युमिनियम तो एक मेटल है, एल्युमिनियम एक मेटल है, तो आपको यहां कंसीडर करना है या यहां? मैंने क्या बताया था, पहले आपको एम्फोटेरिक देखना है, फिर आपको न्यूट्रल, तब जाके यहां। अगर आपको पता है कि एल्युमिनियम जो है एम्फोटेरिक के अंदर है तो आप यहां क्यों दिमाग लगा रहे हैं, मत लगाइए, ठीक है जी। एच टू ओ नहीं होता यार, एच टू ओ नहीं होता, एच टू ओ को न्यूट्रल ऑक्साइड्स की तरह नहीं ट्रीट किया जाता। कभी पढ़ाऊंगा उसको क्यों नहीं बोला जाता, और मैं इसीलिए जानबूझ के नहीं पढ़ाता, ऐसा नहीं मुझे पता नहीं है कि लोग पढ़ाते हैं, लोग वाटर यहाँ पढ़ाते हैं बट नहीं पढ़ाना चाहिए, उसका कुछ रीज़न है, कभी देखेंगे उसको। अभी फिलहाल यहाँ पे देखते हैं एसिडिक ऑक्साइड्स। एसिडिक ऑक्साइड्स में दो तरीके से हो सकते हैं। जो देखो यार, अक्सर हम बोलते हैं ना, अक्सर हम नहीं कहते कि मेटल्स के कैसे होते हैं बेसिक, लेकिन जब अक्सर कह रहे होते हैं तो उस समय plus one plus two plus three अपने दिमाग में रख लेना, ठीक है जी। यहाँ पे तो जैसे हम ये कह देते हैं कि हमारे जो मेटल्स हैं उनके ऑक्साइड्स बेसिक होते हैं, उसी तरीके से हम एक कहानी कहते हैं भैया कि नॉन मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो एसिडिक होते हैं, और एक्चुअली नॉन मेटल के ऑक्साइड क्या होते हैं, एसिडिक होते हैं, इसमें कोई शक संदेह नहीं है। तो देख लीजिए नॉन मेटल के ऑक्साइड बोरॉन का, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस, इसके बाद क्लोरीन, ये जो ऑक्साइड्स लिखे गए हैं ये सब के सब क्या हैं, एसिडिक नेचर के हैं। क्यों हैं? क्योंकि ये नॉन मेटल के ऑक्साइड है। क्यों है ये? क्योंकि ये नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हैं, देख लीजिए, ठीक है। और एसिडिक ऑक्साइड और कहां मिलेंगे सर? ये रहे एसिडिक ऑक्साइड, ये रहे एसिडिक ऑक्साइड, ये रहे। सर एम्फोटेरिक क्या इतने ही होते हैं? नहीं, ये लोग भी हैं, ये लोग भी हैं जब मेटल पे क्या हो, प्लस फोर हो। समझ में आया क्या? यस सर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला है मेटलॉइड ऑक्साइड। अक्सर आप पढ़ते हैं मेटलॉइड के जो ऑक्साइड होते हैं वो एम्फोटेरिक होते हैं। तो देखो जो आप अक्सर पढ़ते हो ना उसमें से आपको कुछ चीजें मिल जाएंगी, जैसे ए एस मिल जाएगा, एस बी मिल जाएगा, है ना। ए एस और एस बी के ऑक्साइड्स क्या है, एम्फोटेरिक हैं, इसमें हमने देखा था।
इतनी बात समझ में आ गई? लेकिन लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट। अब यहां पे मैं समझाता हूं, पहले मेटलॉइड्स याद होने जरूरी हैं। ये पांच मेटलॉइड्स हैं। आज सबसे तेजी, क्या आज सबसे तेजी, आज सबसे तेजी मेटलॉइड्स होते हैं, तो इनके मैंने ऑक्साइड्स बना लिए। दे, देखना ध्यान से, देखो टीई यहां पे भी है, लेकिन यहां टीई प्लस फोर में है और यहां पे देखो टीई प्लस सिक्स में है, TE O three, TE O three. यहां पे देखो A S plus three, plus three है तो A S two O three, लेकिन यहां पर A S two O five. समझ में आया? इसलिए मैंने ऑक्सीडेशन स्टेट याद कराए। तो जिस तरीके से मैंने पढ़ाया अगर आप उसी को फॉलो करेंगे कभी गलती नहीं होगी। चलिए कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाने हैं, बच्चे बोल रहे हैं भैया बताओ मोस्ट बेसिक ऑक्साइड कौन सा है, मोस्ट बेसिक कौन सा है? सेलेनियम वाला क्या होगा भाई, देख लेना, एल्यूमिनियम वाला क्या होगा, बेसिक लगा दूं, लगा दूं क्या भैया? यस, बिस्मथ क्या है, मेटल है, बिस्मथ मेटल है, तो मेटल और वो भी मेटल किसमें है, प्लस थ्री में। मेटल तो है, मामला मेटल तक नहीं है, प्लस थ्री है तब जाके बेसिक है, ठीक है। बाकी के जवाब आप खुद दे दें। आगे देख लेते हैं, ये क्वेश्चन करिए, ये कर ले जाएंगे यार, मजाक है आपके लिए। सीओ क्या है, न्यूट्रल। बीएओ क्या है, बेसिक। Al two O three क्या होती है, एम्फोटेरिक, ये होता है एसिडिक। मजाक किया है किसी ने आपके साथ, ठीक है ना। ओके थैंक यू। ओके जी, सब कुछ हमने पढ़ा दिया है। कोशिश आपको क्या करनी है मैं एक बार यहाँ पे लिख के बताता हूँ। देखिए आपने मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट किए होंगे, ऐसा मैं मान के चल रहा हूँ। अभी आपको जब ये नोट्स दिया जाए ना, तो एक बार कृपया इस पूरे नोट्स को अपने फ़ोन में ही रिवाइज करते जाएंगे। फ़ोन खोलना है, इस तरीके से हमने पढ़ लिया है कि उसी सीक्वेंस में अगर आपने सेट कर लिया दिमाग में, आपसे एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा periodic table से। सब कुछ पढ़ा दिया गया है, सब तरीके का क्वेश्चन आपको करा दिया गया है। कोई दिक्कत कोई परेशानी होगी तो निश्चित रूप से कांटेक्ट करिए, हम आप तक जवाब लेकर के आएंगे। फिलहाल क्या करना है, फ़ोन से आपको हर पीपीटी पर एक बार ध्यान देना है और एक बार क्या करना है, अगले मतलब आपको 40 मिनट लेने हैं एक्स्ट्रा और, और एक बार अगर कुछ छूटा हुआ है तो उसका नोट्स बनाइए, अदरवाइज एक बार पीपीटी से दिमाग में सेट कर लीजिए और ऐसा पढ़ लीजिए कि भैया पेपर तक डायरेक्ट ये ऐसा चैप्टर जाए। ठीक है, मिलते हैं हम आपको अगले चैप्टर में, तब तक के लिए खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। नो डाउट पंकज सर आपको ऑर्गेनिक chemistry पढ़ाने आ रहे हैं। Okay, bye bye, take care.